Hello friends, welcome to my channel. My name is Harsh और आज इस वीडियो से हम लोग स्टार्ट करेंगे हमारा न्यू प्रोजेक्ट। और हमारे इस न्यू प्रोजेक्ट के अंदर हम लोग क्रिएट करेंगे image uploading with React JS, Node JS, Express JS और MongoDB database के साथ। तो हम लोग यहाँ पर सब कुछ देखेंगे कि हम लोग कैसे Frontend के थ्रू इमेज को अपलोड करेंगे और उसे Nodejs और ExpressJs के साथ हमारे MongoDB database के अंदर कैसे उसे स्टोर करवाएंगे। तो आज इस वीडियो के अंदर ये सब कुछ हम लोग देखेंगे। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर हमारे इस प्रोजेक्ट का क्या करेंगे, demo देख लेंगे और demo देखने के बाद हम लोग हमारा ये प्रोजेक्ट क्रिएट करना स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले चलिए देख लेते हैं हमारा इस प्रोजेक्ट का demo. तो इस प्रोजेक्ट के अंदर यहाँ पर हम लोग सबसे पहले क्रिएट करेंगे एक बेसिक सा यूआई, जिसमें यहाँ पर एक हेडर होगी और यहाँ पर लिखा होगा ये mern image upload प्रोजेक्ट। और यहाँ पर हम लोगों ने बूटस्ट्रैप के कार्ड का यहाँ पर यूज़ किया है, बूटस्ट्रैप के कार्ड कंपोनेंट का। तो सबसे पहले यहाँ पर आप लोगों को ये जो दिख रहा है ऐड यूज़र वाला बटन, तो इस बटन के ऊपर हम लोग क्या करेंगे, करेंगे क्लिक। तो जैसे ही हम लोगों ने उस ऐड यूज़र बटन के ऊपर क्लिक किया तो हम लोग यहाँ पर एक न्यू पेज पर रीडायरेक्ट हो चुके हैं और यहाँ पर हमारा यूआरएल भी चेंज हो चुका है फॉरवर्ड स्लैश रजिस्टर। तो यहाँ पर हम लोग इस रजिस्टर वाले कंपोनेंट के ऊपर रीडायरेक्ट हो गए। तो हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, तो यहाँ पर लिखा है अपलोड your image here. तो सबसे पहले तो यहाँ पर हम लोग यूज़र का नेम लिखेंगे। तो यहाँ पर हम लोग एक यूज़र का नेम लिखेंगे और उस यूज़र का नेम यहाँ पर होगा ये हार्दिक। और यहाँ पर हम लोगों को लिखा है सिलेक्ट your image, तो यहाँ से इसके ऊपर मैं करूँगा क्लिक और यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, कोई भी एक इमेज को सिलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं ये वाली इमेज को करूँगा सिलेक्ट और यहाँ पर हम लोगों ने क्या कर दिया, यूज़र का नेम रख लिया और इमेज को भी यहाँ से सिलेक्ट कर लिया। और जैसे ही यहाँ पर इस सबमिट बटन के ऊपर मैं करूँगा क्लिक, तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हम लोग हमारे होम पेज पर रीडायरेक्ट हो चुके हैं और हम लोगों ने जो यूज़र ऐड किया और जो इमेज ऐड करी वो आप लोग यहाँ पर राइट साइड पर देख सकते हैं कि यहाँ पर यूज़र नेम ये हार्दिक लिखा आ चुका है। और यहाँ पर भी हम लोगों को ये डेट एडेड, जो हमारी जो डेट थी वो भी यहाँ पर लिखी आ चुकी है। तो हम लोगों ने यहाँ पर क्या किया, सिर्फ यहाँ पर इस ऐड यूज़र के ऊपर क्लिक किया और हमारे इस रजिस्टर वाले पेज पर रीडायरेक्ट हो चुके हैं। और जैसे ही हम लोगों ने यहाँ पर रजिस्टर किया तो हमारा जो यूज़र जो है वो यहाँ पर एकदम अच्छे से ऐड हो चुका है। मतलब कि हमारे इस यूज़र का नेम और डेट और इमेज यहाँ पर एकदम अच्छे से ऐड हो चुका है। तो हम लोग यहाँ पर ये सब कुछ क्रिएट करेंगे हमारे आज के इस वीडियो के अंदर। और आप लोगों को यहाँ पर मैं दिखा दूँ कि ये जो यूज़र हम लोगों ने यहाँ पर ऐड किया उसे हम लोग स्टोर करेंगे हमारे MongoDB database के अंदर। तो यहाँ पर हम लोग जाएंगे और यहाँ पर इसे करेंगे रिफ्रेश। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर हम लोगों को ये फाइव लिखा आ चुका है। तो यहाँ पर जैसे ही मैं नीचे जाऊँगा तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं लास्ट में जो हम लोगों ने जो यूज़र ऐड किया उस यूज़र का नेम और यहाँ पर ये डेट और यहाँ पर ये इमेज पाथ भी एकदम अच्छे से लिखा आ चुका है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो हम लोगों ने जो इमेज जो यहाँ पर ऐड किया वो हमारे Database में भी एकदम अच्छे से स्टोर हो चुका है। तो ये सब कुछ हम लोग देखेंगे हमारे इस वीडियो के अंदर। और यहाँ पर हम लोगों ने एक डिलीट बटन को भी यहाँ पर ऐड किया हुआ है कि अगर हम लोग इस डिलीट बटन के ऊपर करेंगे क्लिक तो हमारा जो यूज़र जो है वो यहाँ से डिलीट हो जाएगा। तो यहाँ पर हम लोग इस डिलीट बटन के ऊपर करेंगे क्लिक तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हम लोगों को यहाँ पर एक अलर्ट शो हो चुका है यूज़र डिलीट, और नीचे से हमारा जो यूज़र जो हम लोगों ने ऐड किया था वो भी यहाँ से क्या हो गया, डिलीट हो चुका है। तो यहाँ पर इसके ऊपर मैं करूँगा क्लिक तो वो अलर्ट यहाँ से जा चुका है। और फिर से अगर हम लोग यहाँ पर जाएंगे और हमारे इस पेज को करेंगे रिफ्रेश तो आप लोग यहाँ पर नीचे देख सकते हैं कि यहाँ पर अभी जो फाइव लिखा था यहाँ पर अब लिखा गया फोर, और जो हमारा लास्ट जो यूज़र जो था वो भी यहाँ से क्या हो चुका है, डिलीट हो चुका है। तो यहाँ पर हम लोग सब कुछ देखेंगे कि कैसे यहाँ पर ये इमेज को अपलोड करेंगे और डेट एडेड और यूज़र नेम कैसे यहाँ पर हम लोग सब कुछ ऐड करेंगे और यूज़र को डिलीट करेंगे। ये सब कुछ फंक्शनैलिटी हम लोग क्रिएट करेंगे आज इस वीडियो के अंदर। तो अगर आप लोगों को आज का हमारा ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, सबसे पहले एक फोल्डर क्रिएट करेंगे और यहाँ पर इस फोल्डर का नेम होगा यूज़र इमेज प्रोजेक्ट। और हम लोगों ने यहाँ पर ये प्रोजेक्ट फोल्डर एक क्रिएट कर लिया। तो हम लोग इसके अंदर जाएंगे और यहाँ पर करेंगे हम लोग ओपन विद कोड। तो यहाँ पर हम लोगों ने हमारा वी एस कोड यहाँ पर ओपन कर लिया है। तो हम लोग अब यहाँ पर करेंगे क्या, तो सबसे पहले हम लोग हमारी React ऐप को इंस्टॉल कर लेंगे और फिर उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, हमारा सर्वर वाला पार्ट भी देखेंगे। तो सबसे पहले हम लोग हमारी React ऐप को इंस्टॉल कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं करूँगा अपना टर्मिनल ओपन और यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, कमांड लिखेंगे हमारी React ऐप को इंस्टॉल करने के लिए। लेकिन उससे पहले यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूँ कि हम लोगों ने ऑलरेडी हमारे इस चैनल पर लास्ट वीक के अंदर एक प्रोजेक्ट कंप्लीट कर लिया था। यहाँ पर ये था MERN Stack Authentication. तो आप लोगों ने अभी तक ये वाला वीडियो नहीं देखा तो जाके उसे ज़रूर चेकआउट कीजिए। मैं इस वीडियो की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दूंगा। और उससे पहले भी हम लोगों ने यहाँ पर ये क्रड एप्लीकेशन देखा था MySQL database के साथ, और फिर यहाँ पर हम लोगों ने देखा था Redux To Do app और फिर ReactJs sign up sign in. तो इन सारे वीडियो के लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दूंगा। तो चलिए हम लोग हमारी ऐप को इंस्टॉल कर लेते हैं। तो यहाँ पर जाएंगे और यहाँ पर हम लोग लिखेंगे npx create react app और हमारी ऐप का यहाँ पर नेम होगा ये क्लाइंट। तो हम लोगों ने यहाँ पर एक कमांड लिख दी npx create react app client और इसे यहाँ पर मैं कर लूँगा इंस्टॉल। तो हमारी ऐप यहाँ पर इंस्टॉल होना स्टार्ट हो चुकी है। तो तब तक हम लोग एक काम करेंगे, आप लोग लेफ्ट साइड पर देख सकते हैं कि एक क्लाइंट फोल्डर यहाँ पर क्रिएट हो चुका है। तो हम लोग एक काम करेंगे, यहाँ पर आप लोगों को ये जो दिख रहा है तो इसके ऊपर करेंगे क्लिक और हम लोगों ने क्या किया, हमारा जो टर्मिनल जो था उसे यहाँ पर हम लोगों ने स्प्लिट कर दिया। और टर्मिनल हम लोगों ने स्प्लिट क्यों किया, तो यहाँ पर अब हम लोग क्या करेंगे, लेफ्ट साइड पर क्रिएट करेंगे एक और फोल्डर और उस फोल्डर का नेम होगा यहाँ पर ये सर्वर। और फिर सर्वर फोल्डर के अंदर यहाँ पर एक फ़ाइल क्रिएट करेंगे और उस फाइल का नेम होगा यहाँ पर ये ऐप डॉट जे एस। तो हम लोगों ने क्या किया, लेफ्ट साइड पर हमारी React ऐप को इंस्टॉल करने के लिए रख दिया और राइट साइड पर हम लोग अब करेंगे क्या, तो यहाँ पर हम लोगों ने जो सर्वर यहाँ पर ये जो फोल्डर क्रिएट किया तो उसके अंदर हम लोग क्या करेंगे, हमारे पैकेज डॉट जेसन फाइल को क्या करेंगे, इनिशियलाइज कर देंगे। और पैकेज डॉट जेसन फाइल हम लोगों को यहाँ पर इसलिए चाहिए क्योंकि हमारी जितनी भी डिपेंडेंसी होगी हमारे ExpressJs Nodejs की, वो सारी उस फाइल के अंदर स्टोर रहेगी। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, जाएंगे सबसे पहले तो सी डी सर्वर फोल्डर के अंदर और सर्वर फोल्डर के अंदर जाने के बाद यहाँ पर हम लोग लिखेंगे npm init, यहाँ पर होगा ये npm init hyphen y और करूँगा यहाँ पर इसे मैं एंटर। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि नीचे यहाँ पर ये नेम, वर्जन और ये सब कुछ यहाँ पर क्रिएट हो चुका है। और अगर हम लोग यहाँ पर इस सर्वर फोल्डर के अंदर चेक करें तो यहाँ पर लेफ्ट साइड पर एक पैकेट डॉट जेसन फाइल भी यहाँ पर बन के रेडी है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो हम लोगों ने यहाँ पर क्या किया, हमारे सर्वर के अंदर जो पैकेट डॉट जेसन जो फाइल हम लोगों को चाहिए वो यहाँ पर हम लोगों ने क्या कर लिया, उसे इनिशियलाइज कर दिया। और अब हम लोग क्या करेंगे, हमारी React ऐप तो अभी भी इंस्टॉल हो रही है, तो साथ में हम लोग क्या करेंगे, राइट साइड पर हम लोगों को Backend के अंदर जितने भी यहाँ पर हम लोगों को पैकेजेस चाहिए उसे इंस्टॉल कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ एन पी एम आई, हम लोगों को यहाँ पर चाहिए ExpressJs, तो यहाँ पर होगा N P M I express. फिर उसके बाद यहाँ पर होगा ये कोर्स मॉड्यूल, यहाँ पर होगा N P M I express, फिर उसके बाद होगा यहाँ पर ये कोर्स, और फिर एक और यहाँ पर पैकेज होगा और वो होगा यहाँ पर ये डॉट ई एन वी, और इसे यहाँ पर मैं करूँगा इंस्टॉल। तो हम लोगों ने यहाँ पर ExpressJs कोर्स मॉड्यूल और डॉट ई एन वी को क्या कर लिया, इंस्टॉल कर लिया। और लेफ्ट साइड पर भी आप लोग देख सकते हैं कि हमारी जो React ऐप जो है वो यहाँ पर बन के रेडी है, तो हम लोग उसे बाद में स्टार्ट करेंगे। तो हम लोग अब करेंगे क्या, तो राइट साइड पर हमारा जो पैकेजेस जो हम लोगों ने एक्सप्रेस कोर्स डॉट ई एन वी लिखा वो तो इंस्टॉल हो चुका है।
और लेफ्ट साइड पर भी आप लोग चेक कर सकते हैं सर्वर के अंदर कि अब तक यहाँ पर कोई फाइल्स नहीं थी, लेकिन यहाँ पर अब ये नोड मॉड्यूल्स की फाइल यहाँ पर क्रिएट हो चुकी है। तो एक काम करेंगे हम लोग, यहाँ पर हमारे इस टर्मिनल को अभी थोड़ी देर के लिए करेंगे क्लोज और जाएंगे हम लोग हमारे ऐप डॉट जे एस के अंदर। और फिर यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, तो सबसे पहले हम लोग हमारे सर्वर को स्टार्ट कर लेंगे। तो उसके लिए हम लोगों को क्या करना होगा, तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे कॉन्स्ट, यहाँ पर होगा ये एक्सप्रेस, यहाँ पर होगा ये रिक्वायर, कॉन्स्ट एक्सप्रेस रिक्वायर, और यहाँ पर होगा ये एक्सप्रेस। फिर यहाँ पर हम लोग क्रिएट करेंगे हमारी ऐप। तो यहाँ पर मैं लिखूंगा const app is equal to, यहाँ पर होगा ये एक्सप्रेस। तो यहाँ पर हम लोगों ने हमारी एक्सप्रेस ऐप को क्या कर लिया, क्रिएट कर लिया। और हम लोगों को यहाँ पर एक पोर्ट नंबर भी प्रोवाइड करना होगा कि हम लोग हमारा सर्वर का जो पार्ट जो है वो हम लोग कौन से पोर्ट पर रन करवाएंगे। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे कॉन्स्ट, यहाँ पर होगा ये पोर्ट और हमारा पोर्ट होगा यहाँ पर ये 8005। आप लोग ये पोर्ट नंबर कोई भी रख सकते हैं, तो यहाँ पर मैंने लिया है 8005। तो हम लोग यहाँ पर हमारी ऐप को कर देंगे स्टार्ट। तो यहाँ पर मैं नीचे लिखूँगा ऐप डॉट, यहाँ पर होगा ये लिसन, ऐप डॉट लिसन, और यहाँ पर हम लोग लिखेंगे ये पोर्ट। फिर उसके बाद यहाँ पर होगा ये फैट एरो फंक्शन, और यहाँ पर हम लोग लिखेंगे कंसोल डॉट लॉग, और यहाँ पर हम लोग लिखेंगे server start at port number. और फिर यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, हमारा जो पोर्ट नंबर जो हम लोगों ने यहाँ पर जो डिफाइन किया उसे यहाँ से कर लेंगे यहाँ पर पेस्ट। हम लोगों ने यहाँ पर क्या किया, हम लोगों ने यहाँ पर पोर्ट नंबर 8005 को यहाँ पर डिफाइन कर दिया और हमारे ऐप को यहाँ पर हम लोगों ने लिसन कर दिया और हम लोगों ने यहाँ पर कंसोल करवा दिया server start at port number 8005। तो एक बार हम लोग क्या करेंगे, हमारे Backend के पार्ट को स्टार्ट करके चेक करेंगे। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे सबसे पहले तो यहाँ पर होगा ये नोडमोन, यहाँ पर होगा ये नोडमोन ऐप डॉट जे एस। और अगर आप लोगों ने नोडमोन अभी तक इंस्टॉल नहीं किया तो आप लोग जाके नोडमोन को इंस्टॉल कर लीजिए। और नोडमोन जैसे इंस्टॉल हो जाए फिर उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर ये कमांड रन करनी होगी नोडमोन ऐप डॉट जे एस, और यहाँ पर इसे करना होगा एंटर। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हम लोगों को नीचे कंसोल में एक आउटपुट मिल चुका है, server start at port number 8005। तो यहाँ पर हम लोगों ने हमारा जो ऐप लिसन करने का जो काम जो था वो कंप्लीट कर लिया। तो एक बार हम लोग चेक कर लेंगे कि क्या हम लोगों को कोई आउटपुट मिलता है या नहीं। तो अगर हम लोग यहाँ पर जाएं और यहाँ पर अगर हम लोग लिखेंगे लोकल होस्ट, यहाँ पर होगा ये 8005 और करूँगा यहाँ पर इसे मैं एंटर। तो यहाँ पर ये हम लोगों को बोलेगा can not get, क्योंकि हम लोगों ने कुछ सेट ही नहीं किया। तो यहाँ पर हम लोग जाएंगे और यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, लिखेंगे ऐप डॉट गेट और यहाँ पर ये होगा हमारा पाथ।
फिर यहाँ पर होगा ये रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स और यहाँ पर हम लोग लिख लेंगे रिस्पॉन्स डॉट, यहाँ पर होगा ये रिस्पॉन्स डॉट सेंड और लिखेंगे सर्वर स्टार्ट और करूँगा यहाँ पर इसे मैं सेव। और हम लोगों ने यहाँ पर नोडमोन ऐप डॉट जे एस लिखा, इसलिए हम लोगों को बार बार हमारे टर्मिनल पर जाकर उसे फिर से रिस्टार्ट करना नहीं पड़ेगा। तो हम लोग यहाँ पर जाएंगे और इसे करेंगे रिफ्रेश। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हम लोगों को ये मैसेज आ चुका है सर्वर स्टार्ट। तो हमारा जो Backend का जो काम जो था सर्वर स्टार्ट करने का, तो वो एकदम अच्छे से हम लोगों ने यहाँ पर कंप्लीट कर लिया है। हम लोगों ने यहाँ पर कुछ नहीं किया, सिर्फ एक्सप्रेस ऐप को यहाँ पर रिक्वायर किया, फिर ऐप क्रिएट करी, फिर पोर्ट नंबर दिया और चेक करने के लिए यहाँ पर हम लोगों ने एक पाथ दिया ऐप डॉट गेट, फिर उसे रिस्पॉन्स डॉट सेंड कर दिया और हमारी ऐप को यहाँ पर हम लोगों ने लिसन कर दिया पोर्ट नंबर 8005 पर। तो हमारा Backend का जो काम जो है वो यहाँ पर एकदम अच्छे से कंप्लीट हो चुका है। और हम लोग अब करेंगे क्या, तो सबसे पहले हम लोग हमारा Frontend का जो काम जो है उसे देख लेंगे। जो भी हमारा जो यूआई जो होगा वो हम लोग सबसे पहले तो क्रिएट कर लेंगे और फिर उसके बाद हम लोग Backend में जाकर Database कनेक्टिविटी वो सब कुछ देखेंगे। तो यहाँ से इस ऐप डॉट जे एस को यहाँ पर मैं करूँगा क्लोज और हमारे सर्वर वाले पार्ट को भी यहाँ पर करूँगा क्लोज। और यहाँ पर मैं जाऊँगा लेफ्ट साइड पर और हम लोगों को अब जाना होगा हमारे क्लाइंट फोल्डर के अंदर। तो यहाँ पर मैं लिखूँगा सी डी, यहाँ पर होगा ये क्लाइंट और यहाँ पर हम लोग हमारी ऐप को करेंगे स्टार्ट। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे एन पी एम स्टार्ट और यहाँ पर इसे करूँगा मैं एंटर। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारी React ऐप एकदम अच्छे से यहाँ पर स्टार्ट हो चुकी है। तो हम लोग अब करेंगे क्या, तो यहाँ पर हम लोग जाकर चेक करेंगे। तो हम लोग ये वाला हमारा ये जो यूआई जो यहाँ पर आप लोगों को जो दिख रहा है इसे क्रिएट करेंगे सबसे पहले। तो जाएंगे हम लोग हमारे उस फोल्डर के अंदर। तो यहाँ पर इसे हम टर्मिनल को कर देंगे क्लोज और जाएंगे सबसे पहले क्लाइंट के अंदर, सोर्स के अंदर, और यहाँ पर ये जो ऐप डॉट जे एस के अंदर जो भी लिखा है उसे यहाँ से कर देंगे रिमूव। तो यहाँ से इसे हम लोगों ने रिमूव कर दिया और अभी के लिए हम लोग सिर्फ लिख लेंगे ये हेलो वर्ल्ड और इसे यहाँ पर मैं करूँगा सेव। तो यहाँ पर ये हेलो वर्ल्ड लिखा आ चुका है। तो हम लोगों ने यहाँ पर क्या किया, ऐप डॉट जे एस के अंदर से जो कुछ भी लिखा था उसे रिमूव कर दिया। तो अब हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, तो इस सोर्स के अंदर यहाँ पर हम लोग क्रिएट करेंगे एक न्यू फोल्डर और इस फोल्डर का नेम होगा यहाँ पर ये कंपोनेंट्स। और हम लोग यहाँ पर जितने भी कंपोनेंट्स यूज़ करेंगे वो सारे इस कंपोनेंट फोल्डर के अंदर हम लोग क्या करेंगे, डिफाइन करेंगे। तो हम लोग यहाँ पर सबसे पहले उसे डिफाइन कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारा जो सबसे पहला कंपोनेंट होगा वो होगा यहाँ पर ये हेडर डॉट जे एस। तो फिर उसके बाद यहाँ पर हम लोग लेंगे एक और कंपोनेंट और उसका नेम होगा यहाँ पर ये होम डॉट जे एस।
और एक और कंपोनेंट यहाँ पर होगा तो उसका नेम होगा यहाँ पर ये रजिस्टर डॉट जे एस। तो हम लोगों ने क्या किया, सोर्स के अंदर एक कंपोनेंट्स फोल्डर क्रिएट किया और फिर उसके अंदर तीन और यहाँ पर फाइल क्रिएट कर ली, हेडर, होम और रजिस्टर के लिए। तो हम लोग क्या करेंगे, इस तीनों फाइल के अंदर यहाँ पर हम लोग क्रिएट कर लेंगे फंक्शन हमारा। तो सबसे पहले यहाँ पर हम लोग इस हेडर डॉट जे एस के अंदर क्रिएट कर लेंगे हमारा फंक्शन। तो यहाँ पर मैं लिखूंगा आर ए एफ सी ई। यहाँ पर मैंने लिखा आर ए एफ सी ई और यहाँ पर एक फंक्शन बन के रेडी है। और वो इसलिए क्योंकि यहाँ पर मैंने एक पैकेज को इंस्टॉल किया हुआ है। तो अगर आप लोगों को ये पैकेज को इंस्टॉल करना है तो आप लोगों को जाना होगा यहाँ पर इस सर्च के अंदर और यहाँ पर आप लोगों को एक पैकेज मिल जाएगा E S seven React Redux. तो ये वाला जो पैकेज जो है आप लोग इंस्टॉल कर ले। और फिर यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, तो हेडर के लिए हम लोगों ने ये क्रिएट कर लिया। तो हम लोग अब होम के लिए और रजिस्टर के लिए भी क्रिएट कर लेंगे ये फंक्शन। तो यहाँ पर होगा ये होम डॉट जे एस, ठीक उसी तरह यहाँ पर होगा ये रजिस्टर डॉट जे एस। तो हम लोगों ने होम पेज, रजिस्टर और हेडर तीनों के अंदर यहाँ पर ये हम लोगों ने फंक्शन को क्रिएट कर लिया। तो अब हम लोग जाएंगे ऐप डॉट जे एस के अंदर और यहाँ से इस लोगों को हटाऊंगा मैं। और ऐप डॉट जे एस के अंदर हम लोग क्या करेंगे, तो यहाँ पर हम लोग इंपोर्ट कर लेंगे सबसे पहले हेडर को। तो यहाँ पर होगा ये इंपोर्ट हेडर और फिर यहाँ पर, और हेडर के बाद यहाँ पर होगा हमारा होम पेज। तो यहाँ पर होगा इंपोर्ट और यहाँ पर होगा ये होम डॉट जे एस और फिर होम के बाद हमारा होगा लास्ट रजिस्टर। तो यहाँ पर लिखेंगे ये रजिस्टर डॉट जे एस। तो हम लोगों ने हमारी ऐप डॉट जे एस के अंदर हेडर, होम और रजिस्टर को क्या कर लिया, इंपोर्ट कर लिया। तो हम लोग यहाँ पर अब क्या करेंगे, दो कंपोनेंट का यूज़ करेंगे। सबसे पहले होगा हमारा हेडर, फिर उसके बाद होगा होम। तो इस हेलो वर्ल्ड को यहाँ से मैं रिमूव करूँगा और इस हेडर को यहाँ से मैं करूँगा कॉपी और यहाँ पर करूँगा मैं पेस्ट और ठीक उसके नीचे यहाँ पर इस होम को करूँगा कॉपी और यहाँ पर कर दूंगा मैं पेस्ट। और एक बार हम लोग चेक कर लेंगे कि क्या आउटपुट हम लोगों को मिल रहा है। तो अगर हम लोग यहाँ पर चेक करें तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हम लोगों को ये हेडर और होम दोनों यहाँ पर एकदम अच्छे से लिखा आ चुका। तो हम लोगों ने यहाँ पर कुछ नहीं किया, क्लाइंट के अंदर सोर्स के अंदर सिर्फ एक कंपोनेंट फोल्डर क्रिएट किया और तीन फाइल हम लोगों ने क्रिएट करी जो हम लोग हमारे प्रोजेक्ट के अंदर यूज़ करने वाले हैं, जिसमें थी हेडर, होम और रजिस्टर। और तीनों के अंदर हम लोगों ने क्या किया, सिर्फ एक एक डिव ले लिया और फिर हम लोगों ने उन तीनों फाइल को हमारी ऐप डॉट जे एस के पेज पर क्या कर लिया, इंपोर्ट कर लिया, जिसमें से हम लोगों ने हेडर और होम को क्या कर दिया, यहाँ पर रिटर्न करवा दिया।
जिससे कि हम लोगों को यहाँ पर ये आउटपुट मिल रहा है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, तो सबसे पहले यहाँ पर ये जो आप लोगों को जो हेडर जो दिख रही है ये वाला काम हम लोग कंप्लीट करेंगे। तो हम लोगों को अब करना होगा इंस्टॉल React Bootstrap को। तो हम लोग यहाँ पर जाएंगे और यहाँ से हम लोग इस React Bootstrap को कर लेंगे इंस्टॉल। तो यहाँ से हम लोग इसे करेंगे कॉपी और जाएंगे हमारे टर्मिनल पर और इस टर्मिनल को करेंगे अभी के लिए क्लोज और यहाँ पर इसे कर दूंगा मैं पेस्ट। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि React Bootstrap एकदम अच्छे से यहाँ पर इंस्टॉल हो चुका है। तो हम लोग यहाँ पर इसे करेंगे क्लीन। हम लोग हमारी ऐप को कर देंगे फिर से रिस्टार्ट। तो यहाँ पर मैं लिखूंगा npm start। तो हमारी ऐप यहाँ पर एकदम अच्छे से स्टार्ट हो चुके हैं। तो इसे यहाँ से करेंगे हम लोग क्लोज और जाएंगे फिर से React Bootstrap के पेज पर और यहाँ से एक CSS file को भी क्या कर लेंगे, इंपोर्ट कर लेंगे। तो इस CSS file को यहाँ से करूँगा मैं कॉपी और इस टर्मिनल को क्लोज करूँगा और यहाँ पर कर दूंगा नीचे में पेस्ट CSS file को। और फिर हम लोगों को अब करना क्या है, तो सबसे पहले हम लोगों को ये हेडर यहाँ पर चाहिए नैव बार। तो जाएंगे यहाँ पर कंपोनेंट्स के अंदर और कंपोनेंट्स के अंदर होगा यहाँ पर एक नैव बार। तो ये रहा नैव बार। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, तो यहाँ पर आप लोगों को ये जो नैव बार जो दिख रहा है उसे ही करेंगे कॉपी। तो यहाँ से सबसे पहले तो इन तीनों को कर लेंगे कॉपी और जाएंगे header.js के पेज पर और यहाँ पर करेंगे इसे पेस्ट। और फिर सबसे पहले यहाँ पर ये वाला जो दिख रहा है आपको नैव बार, तो इसे करेंगे कॉपी और यहाँ पर इस डिव को रिमूव करेंगे और यहाँ पर इसके अंदर कर लेंगे हम लोग पेस्ट और यहाँ पर इसे करूँगा मैं सेव। और एक बार चेक कर लेंगे कि हम लोगों को क्या आउटपुट मिल रहा है। तो अगर यहाँ पर हम लोग जाकर चेक करें तो हाँ, ये एकदम अच्छे से यहाँ पर आ चुका है। अगर आप लोग यहाँ पर चेक करें तो ये बिल्कुल एकदम अच्छे से यहाँ पर हम लोगों को ये दिख रहा है। सिर्फ यहाँ पर ये होम फीचर्स प्राइसिंग, ये जो एक्स्ट्रा फील्ड यहाँ पर हम लोगों को जो दिख रहे हैं उसे हम लोग क्या करेंगे, रिमूव कर देंगे। तो यहाँ से इन दोनों को कर देंगे रिमूव और यहाँ पर होम की जगह पर हम लोग लिख लेंगे रजिस्टर। तो यहाँ पर इसे मैं करूँगा सेव। तो हाँ, ये बिल्कुल एकदम अच्छे से यहाँ पर आ चुका है। अगर हम लोग यहाँ पर चेक करें तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे हेडर जो हैं वो एकदम अच्छे से यहाँ पर आ चुकी है। तो और यहाँ पर हमारे हेडर की जो हाइट जो है वो थोड़ी यहाँ पर कम है, तो उसे ठीक करेंगे। तो यहाँ पर हम लोग देंगे उसे एक स्टाइल।
और स्टाइल के अंदर देंगे उसे हाइट, और उसकी हाइट होगी यहाँ पर ये 16 पिक्सल की, और यहाँ पर इसे करूँगा मैं सेव। तो अब अगर आप लोग यहाँ पर चेक करें तो ये हाइट एकदम अच्छे से यहाँ पर आ चुकी है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो हमारे हेडर को इंपोर्ट करने का जो काम जो था वो एकदम अच्छे से यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। और अब हम लोग बात करेंगे हमारे होम पेज की। तो होम पेज के अंदर ये यहाँ पर आप लोगों को ये जो कार्ड दिख रहा है इन सबको भी हम लोग ऐड करेंगे, और यहाँ पर एक बटन यहाँ पर ये जो ऐड यूज़र लिखा उसे भी हम लोग ऐड करेंगे। तो जाएंगे हम लोग हमारे होम डॉट जे एस के पेज पर। तो यहाँ पर ये हेडर वाला काम एकदम अच्छे से हम लोगों ने देख लिया, कुछ नहीं था, हम लोगों ने सिर्फ बूटस्ट्रैप की नए बार को यहाँ पर क्या कर लिया, इंपोर्ट कर लिया। और अब हम लोग जाएंगे होम डॉट जे एस के पेज पर और यहाँ से भी इस डिव को रिमूव करेंगे और यहाँ पर क्रिएट करेंगे ये React का सिंटैक्टिक शुगर फॉर्म। और उसके अंदर अब हम लोग क्या करेंगे, तो उसके अंदर सबसे पहले यहाँ पर मैं लूँगा एक डिव। इस डिव को हम लोग यहाँ पर क्लास नेम देंगे और उसका क्लास नेम होगा यहाँ पर ये कंटेनर, और उसे देंगे हम लोग मार्जिन टॉप से 2, और यहाँ पर इसे करूँगा मैं सेव। और सबसे पहले यहाँ पर ये लिखा था ये mern image upload प्रोजेक्ट, तो इसे यहाँ से मैं कर लूँगा कॉपी और यहाँ पर लिखूँगा एच वन के अंदर उसे मैं कर दूँगा पेस्ट। और अगर यहाँ पर मैं चेक करूँ तो हाँ, ये मर्न इमेज एकदम अच्छे से यहाँ पर आ चुका है। और उसे हम लोग क्या करेंगे, सेंटर में ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर होगा ये क्लास नेम और उसे हम लोग देंगे यहाँ पर क्लास टेक्स्ट सेंटर, और उसे भी देंगे थोड़ा मार्जिन टॉप से, यहाँ पर होगा ये 2, और इसे हम लोग चेक करेंगे एक बार। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि ये एकदम अच्छे से यहाँ पर ये mern image upload प्रोजेक्ट लिखा आ चुका है और यहाँ पर भी बिल्कुल एकदम अच्छी तरह से हम लोगों ने इसे यहाँ से कॉपी कर लिया था। और अब हम लोग क्रिएट करेंगे ये वाला बटन। तो उसके लिए यहाँ पर क्या करेंगे, एच वन के नीचे हम लोग लेंगे एक डिव और इस डिव को हम लोग क्या करेंगे, एक क्लास नेम देंगे यहाँ पर, और ये क्लास नेम होगा यहाँ पर ये टेक्स्ट एंड। और यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, एक बटन को ऐड कर देंगे। और बटन को ऐड करने के लिए हम लोग यहाँ पर जाएंगे और यहाँ से इस बटन के ऊपर करेंगे क्लिक। और यहाँ पर ये हम लोगों को डिफरेंट वेरिएंट के ये जो बटन जो दिख रहे हैं उसे हम लोग क्या कर लेंगे, कॉपी करेंगे। तो यहाँ से इसे मैं कर लूँगा कॉपी और यहाँ पर इसे कर दूंगा मैं पेस्ट। और फिर यहाँ पर ये जो फर्स्ट वाला जो लिखा उसे करेंगे कॉपी और यहाँ पर इस डिव के अंदर कर दूंगा मैं पेस्ट और करूँगा यहाँ पर इसे मैं सेव। और एक बार हम लोग चेक करें तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि ये बटन भी एकदम अच्छे से यहाँ पर आ चुका है। और इसके अंदर का जो टेक्स्ट जो लिखा है प्राइमरी उसे हम लोग चेंज कर देंगे और वो हम लोग करेंगे यहाँ पर ऐड यूज़र। तो यहाँ पर हम लोग प्राइमरी की जगह पर लिखेंगे ऐड यूज़र, और इसे यहाँ पर मैं करूँगा सेव। तो एक बार यहाँ पर चेक करें तो हाँ, ये यहाँ पर हम लोगों ने ये जो बटन जो है वो भी एकदम अच्छे से यहाँ पर हम लोगों ने क्या कर लिया, ऐड कर लिया। तो हम लोगों ने यहाँ पर एच वन के अंदर ये टेक्स्ट ऐड कर दिया और फिर यहाँ पर ये बटन भी ऐड कर दिया। तो अब हम लोग यहाँ पर ऐड करेंगे हमारा ये वाला जो आप लोगों को जो दिख रहा है कार्ड कंपोनेंट, तो उसे हम लोग ऐड करेंगे। तो उसके लिए क्या करेंगे हम लोग, सबसे पहले तो इस डिव के नीचे हम लोग जाएंगे और यहाँ पर एक और डिव क्रिएट करेंगे और इस डिव को यहाँ पर हम लोग क्लास नेम देंगे। तो सबसे पहले उसको क्लास नेम देंगे यहाँ पर रो, फिर उसके बाद यहाँ पर हम लोग उसे देंगे डिस्प्ले फ्लेक्स, फिर यहाँ पर होगा ये जस्टिफाई कंटेंट और जस्टिफाई कंटेंट यहाँ पर होगा ये बिटवीन, और फिर उसके बाद यहाँ पर होगा ये अलाइन आइटम्स, यहाँ पर होगा ये अलाइन आइटम्स सेंटर, और फिर उसे देंगे हम लोग मार्जिन टॉप से फाइव। तो हम लोगों ने यहाँ पर क्या किया, एक डिव क्रिएट कर लिया और उस डिव को यहाँ पर हम लोगों ने डिस्प्ले फ्लेक्स दे दिया, जस्टिफाई कंटेंट बिटवीन, और ये सब कुछ इसलिए दिया क्योंकि हम लोगों ने यहाँ पर डिस्प्ले फ्लेक्स दिया, इसलिए ये जो इमेज आप लोगों को जो दिख रहा है वो लाइन बाय लाइन यहाँ पर हम लोगों को यहाँ पर ये मिल जाएंगे। तो इसलिए हम लोगों ने यहाँ पर डिस्प्ले फ्लेक्स लिख लिया और फिर हम लोगों ने लिखा जस्टिफाई कंटेंट बिटवीन, जिससे कि क्या होगा कि ये जो तीनों इमेज के बीच में आप लोगों को यहाँ पर ये जो स्पेस दिख रही है वो यहाँ पर ऐड हो जाएगी। तो ये काम हम लोगों ने यहाँ पर कर लिया। तो अब हम लोग जाएंगे React Bootstrap के अंदर और इंपोर्ट करेंगे हमारा कार्ड कंपोनेंट। तो यहाँ से इस कार्ड्स को मैं कर लूँगा कॉपी और आप लोगों को यहाँ पर ये जो फर्स्ट कार्ड जो दिख रहा है उसे ही हम लोग क्या करेंगे, करेंगे कॉपी। तो सबसे पहले तो यहाँ से इस कार्ड को मैं कर लेता हूँ कॉपी और यहाँ पर करूँगा मैं पेस्ट, और फिर यहाँ पर ये जो कार्ड लिखा उसे कर लेंगे यहाँ से कॉपी और यहाँ पर इस डिव के अंदर कर दूंगा मैं पेस्ट और इसे हम लोग ठीक कर लेंगे। और यहाँ पर ये जो विड्थ लिखा है 18 रैम, तो उसकी जगह पर यहाँ पर हम लोग कर देंगे इसे 22 रैम और उसे हम लोग यहाँ पर थोड़ी हाइट भी देंगे और हाइट होगी यहाँ पर 18 रैम की। तो यहाँ पर हम लोगों ने उसे विड्थ दे दी और हाइट भी दे दी। और यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, उसे देंगे मार्जिन बॉटम से थ्री। तो यहाँ पर मैं लिखूंगा क्लास नेम और यहाँ पर होगा ये मार्जिन बॉटम से थ्री और इसे करूँगा मैं सेव और एक बार हम लोग चेक कर लेंगे। तो यहाँ पर अगर हम लोग चेक करें तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर अभी इमेज तो शो नहीं कर रहा, लेकिन ये कार्ड कंपोनेंट जो हम लोगों ने क्रिएट किया वो एकदम अच्छे से यहाँ पर हम लोगों को मिल चुका है। तो यहाँ पर हम लोग अब करेंगे क्या, तो यहाँ पर ये जो कार्ड IMG लिखा है उसे भी थोड़ी बहुत स्टाइलिंग देंगे। तो ऊपर से स्टाइल को कर लेंगे यहाँ से हम लोग कॉपी और यहाँ पर करेंगे पेस्ट और उसके विड्थ को हम लोग यहाँ पर चेंज कर देंगे। तो विड्थ होगी यहाँ पर 100 पिक्सल और फिर उसे हम लोग देंगे यहाँ पर text align centre, text align और टेक्स्ट अलाइन होगा यहाँ पर ये सेंटर, टेक्स्ट अलाइन यहाँ पर होगा ये सेंटर। और हम लोगों को यहाँ पर ये एरर आ गई, ओके, इसलिए यहाँ पर होगा ये डबल कोट्स। तो हम लोगों ने यहाँ पर क्या किया, कार्ड इमेज के लिए यहाँ पर हम लोगों ने स्टाइल ऐड कर दी, उसे विड्थ दे दी 100 पिक्सल की। फिर यहाँ पर हम लोगों ने उसे टेक्स्ट अलाइन दे दिया सेंटर और फिर उसके बाद यहाँ पर हम लोग देंगे उसे मार्जिन, यहाँ पर होगा ये मार्जिन ऑटो और इसे यहाँ पर हम लोग करेंगे सेव। और एक बार हम लोग चेक करेंगे तो यहाँ पर अभी तो आप लोगों को कुछ नहीं दिखेगा क्योंकि यहाँ पर अभी कोई इमेज ही नहीं है। तो एक काम करेंगे हम लोग, एक इमेज को ऐड करके देखेंगे। तो क्या करेंगे हम लोग यहाँ पर उस इमेज का जो सोर्स जो था यहाँ से इसे रिमूव करेंगे और यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, इमेज का एक सोर्स ऐड कर देते हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, जाएंगे यहाँ पर पब्लिक फोल्डर के अंदर और यहाँ पर मैंने ऑलरेडी एक इमेज को ऐड करके रखा है, तो उसका सोर्स यहाँ पर मैं उसे ऐड कर दूंगा। तो यहाँ पर मैं दूंगा इस सोर्स के अंदर, यहाँ पर होगा ये मैन डॉट पी एन जी, यहाँ पर होगा ये मैन डॉट पी एन जी और इसे करूँगा मैं सेव और एक बार मैं चेक कर लूँगा। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने एक इमेज का पाथ ऐड कर दिया और हम लोगों को यहाँ पर ये आउटपुट में मिल चुका है ये इमेज। और यहाँ पर ये इमेज एकदम अच्छे से सेंटर में आ चुकी है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। लेकिन ये इमेज यहाँ पर ऊपर से एकदम चिपकी हुई है, तो उसे हम लोग क्या करेंगे, उसे देंगे मार्जिन टॉप। तो यहाँ पर हम लोग उसे क्लास नेम देंगे, यहाँ पर होगा ये मार्जिन टॉप से 2, इसे यहाँ पर मैं करूँगा सेव। तो हाँ, ये एकदम अच्छे से यहाँ पर आ चुका है। अगर हम लोग यहाँ पर चेक करें तो हाँ, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि ये इमेज एकदम अच्छे से यहाँ पर आ चुकी है। तो अब हम लोगों को क्या करना है, यहाँ पर ये सब कुछ जो लिखा है, ये सब कुछ कार्ड टाइटल और ये सब, तो इसे यहाँ से हम लोगों को रिमूव करना होगा। तो हम लोग अब जाएंगे यहाँ पर इसके अंदर और यहाँ पर ये जो लिखा है कार्ड टेक्स्ट, तो इसे यहाँ से कर देंगे रिमूव और यहाँ पर लिख लेंगे डेट, यहाँ पर होगा ये डेट एडेड और फिर अभी के लिए कोई भी डेट यहाँ पर हम लोग ऐड कर देंगे कुछ भी। और यहाँ पर हम लोगों ने एक ऐड कर दिया डेट को। और फिर यहाँ पर ये जो कार्ड टाइटल लिखा है वहाँ पर हम लोग लिखेंगे, यहाँ पर होगा ये यूज़र नेम, और फिर यूज़र नेम के सामने हम लोग यहाँ पर एक यूज़र का नेम ऐड कर देंगे। और यहाँ पर ये जो कार्ड बॉडी लिखा है उसे हम लोग क्या देंगे, एक क्लास नेम, और उसका क्लास नेम होगा यहाँ पर ये टेक्स्ट सेंटर, और इसे यहाँ पर मैं करूँगा सेव और एक बार चेक करेंगे तो हाँ, ये एकदम अच्छे से यहाँ पर आ चुका है यूज़र नेम, और यहाँ पर डेट एडिट भी लिखा आ चुका है एकदम अच्छे से। और यहाँ पर ये जो बटन के अंदर जो लिखा है गो समवेयर, तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, तो इसे करेंगे रिमूव और यहाँ पर हम लोग लिखेंगे डिलीट, और यहाँ पर ये प्राइमरी की जगह पर हम लोगों को चेंज करना होगा तो वो यहाँ से चेक कर लेंगे। तो जाएंगे फिर से हम लोग हमारे उस बटन के अंदर और यहाँ पर ये लिखा है डेंजर, तो इसे कर लेंगे कॉपी और यहाँ पर इसे करेंगे पेस्ट और एक बार हम लोग चेक कर लेंगे। और यहाँ पर अगर हम लोग चेक करें तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा जो बटन जो है वो भी यहाँ पर एकदम अच्छे से आ चुका है। और हमारा ये जो बटन जो है उसकी यहाँ पर विड्थ थोड़ी कम है तो उसे हम लोग ठीक कर लेते हैं। तो यहाँ पर उसे देंगे हम लोग क्लास नेम हमारे इस बटन को, और उसको क्लास नेम देंगे कॉल, यहाँ पर होगा ये एल जी सिक्स, और उसे देंगे यहाँ पर हम लोग टेक्स्ट सेंटर और करूँगा इसे मैं सेव। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो हमारा जो बटन जो था डिलीट का वो एकदम अच्छे से यहाँ पर आ चुका है। और अगर हम लोग यहाँ पर जाकर चेक करें तो हाँ, ये बिल्कुल एकदम अच्छे से यहाँ पर हम लोगों को ये दिख रहा है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो हम लोगों ने हमारा जो यूआई का जो काम जो था वो एकदम अच्छे से कंप्लीट कर लिया। कुछ नहीं था यहाँ पर, हम लोगों ने यहाँ पर सिर्फ एक डिव क्रिएट किया, फिर एच वन के अंदर हम लोगों ने वो हेडिंग को ऐड कर दिया, फिर ऐड यूज़र वाला बटन क्रिएट किया, और फिर यहाँ पर हम लोगों ने एक कार्ड कंपोनेंट का यूज़ किया बूटस्ट्रैप के, और उसे हम लोगों ने क्या किया, यहाँ पर ये हाइट और विड्थ को सेट कर दिया, और फिर यहाँ पर इमेज का पाथ सेट कर दिया। फिर यहाँ पर हम लोगों ने यूज़र नेम और डेट एडेड अभी के लिए कुछ भी एंटर कर लिया। तो यहाँ पर मैं एक काम कर लेता हूँ, इस कार्ड को दो और बार यहाँ से कर लूँगा मैं कॉपी, और अब यहाँ पर इसे मैं करूँगा सेव। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि ये एकदम अच्छे से हमारा जो कार्ड जो है वो एकदम अच्छे से दिख रहा है। और हम लोग अब इसे करेंगे क्रिएट डायनेमिकली। जब हम लोग Backend के अंदर हमारा जो भी डेटा ऐड हो जाएगा तो वो डायनेमिकली हम लोगों को यहाँ पर शो करेगा, तो वो हम लोग सब कुछ देखेंगे। लेकिन हमारा ये जो यूआई का जो काम जो था होम पेज पर वो एकदम अच्छे से कंप्लीट हो चुका है। और अब हम लोगों को डिज़ाइन करना होगा हमारा रजिस्टर का पेज। और रजिस्टर के पेज पर यहाँ पर हम लोगों ने क्या किया था, तो यहाँ पर भी कुछ नहीं था, यहाँ पर हम लोगों ने सिर्फ दो इनपुट फील्ड को यहाँ पर क्या किया, ऐड कर लिया, और एक बटन यहाँ पर हम लोगों ने ऐड किया, और इस बटन के क्लिक पर हम लोग हमारा डेटा Database के अंदर स्टोर करवाएंगे। तो यहाँ पर हम लोग अब क्या करेंगे, क्रिएट कर लेंगे हमारा रजिस्टर वाला पेज।
और हम लोग यहाँ पर रजिस्टर का पेज डिज़ाइन करें उससे पहले हमें यहाँ पर राउटिंग भी करनी होगी। और राउटिंग करने के लिए हमें यहाँ पर यूज़ करना होगा React राउटर डोम का। तो सबसे पहले हम लोग React राउटर डोम को ही क्या करेंगे, इंस्टॉल कर लेंगे। तो यहाँ पर हम लोग जाएंगे और लिखेंगे npm i, यहाँ पर होगा ये React राउटर डोम। तो यहाँ पर आप लोगों को ये जो लिंक दिख रहा है इसके ऊपर हम लोग करेंगे क्लिक और यहाँ से इसे कर लेंगे कॉपी। तो यहाँ पर इसके ऊपर मैं करूँगा क्लिक और यहाँ से ये कॉपी हो चुका है। और जाएंगे हम लोग हमारे यहाँ पर टर्मिनल पर और हमारे ऐप को करेंगे क्लोज और यहाँ पर इसे कर देंगे पेस्ट और इसे कर लेंगे रिस्टार्ट। और यहाँ पर मैंने लिखा है npm i react router dom और इसे हम लोग कर लेंगे इंस्टॉल। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि हमारा React राउटर डोम इंस्टॉल हो चुका है। तो यहाँ से हम लोग इसे कर देंगे हमारी ऐप को फिर से रिस्टार्ट। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारी ऐप यहाँ पर फिर से रिस्टार्ट हो चुके हैं। तो इसे यहाँ से करेंगे क्लोज। और React राउटर डोम का हम लोग यूज़ क्यों करेंगे, तो अगर आप लोगों को यहाँ पर मैं दिखाऊं तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि अगर हम लोग यहाँ पर होम पेज पर जाएं तो यहाँ पर लिखा हुआ है लोकल होस्ट 3000, लेकिन हम लोग यहाँ पर इस रजिस्टर के ऊपर करेंगे क्लिक तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हम लोग हमारे रजिस्टर के पेज पर रीडायरेक्ट हो चुके हैं। और यहाँ पर ये जो यूआरएल जो था वो भी यहाँ पर चेंज होकर लोकल होस्ट के बाद यहाँ पर हो गया है फॉरवर्ड स्लैश रजिस्टर। तो यहाँ पर ये जो राउटिंग वाला जो काम जो हम लोग क्रिएट करेंगे वो होगा हमारे React राउटर डोम से। तो इसलिए हम लोगों ने वो पैकेज को इंस्टॉल किया। तो हम लोग उसे देख लेते हैं एक बार। तो यहाँ पर इसे हम लोग करेंगे हमारे टर्मिनल को क्लोज। तो सबसे पहले हम लोग जाएंगे हमारे इंडेक्स डॉट जे एस के पेज पर। तो जाएंगे यहाँ पर और यहाँ पर ये सब कुछ लिखा है, इसे सबसे पहले रिमूव करेंगे और यहाँ पर भी। तो सबसे पहले यहाँ पर हम लोगों को इंपोर्ट करना होगा पेरेंट कंपोनेंट, और वो पेरेंट कंपोनेंट होगा यहाँ पर ये ब्राउज़र राउटर डोम। तो यहाँ पर मैं लिखूंगा ब्राउज़र राउटर और ये ब्राउज़र राउटर होगा फ्रॉम React राउटर डोम से, और ये होगा हमारा पेरेंट कंपोनेंट। तो इसे यहाँ से हम लोग करेंगे कॉपी और यहाँ पर ये जो स्ट्रिक्ट मोड लिखा है उसकी जगह पर यहाँ पर किसे कर देंगे पेस्ट और यहाँ पर भी इसे कर देंगे पेस्ट। तो यहाँ पर हम लोगों ने कुछ नहीं किया। React राउटर डोम को इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पर इंडेक्स डॉट जे एस फाइल पर आए और यहाँ पर ये पेरेंट कंपोनेंट जो होगा हमारे राउटिंग करने के लिए ब्राउज़र राउटर डोम, तो उसे इंपोर्ट किया React राउटर डोम से और यहाँ पर सेट कर दिया। तो अब हम लोग जाएंगे हमारी ऐप डॉट जे एस के पेज पर और यहाँ पर हम लोग इंपोर्ट करेंगे। सबसे पहले तो यहाँ पर होगा इंपोर्ट, यहाँ पर हम लोग लिखेंगे ये रूट्स कॉमा, यहाँ पर होगा ये रूट। आप लोग यहाँ पर कंफ्यूज मत होना, सबसे पहले मैंने लिखा रूट्स और फिर यहाँ पर लिखा ये रूट और ये होगा फ्रॉम React router DOM से। और यहाँ पर ये रूट्स और रूट का हम लोग यूज़ क्यों करेंगे, तो यहाँ से इस रूट्स को करेंगे कॉपी और इस हेडर के नीचे यहाँ पर कर दूंगा इसे मैं पेस्ट। और हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से इस होम को करेंगे कट और सबसे पहले तो यहाँ पर लिखेंगे अंदर एक ये हमारा रूट, और रूट के अंदर यहाँ पर हम लोग लिखेंगे एक पाथ। तो वो पाथ होगा हमारा सबसे पहले तो होम पेज का, तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे ये फॉरवर्ड स्लैश और यहाँ पर हम लोग लिखेंगे एलिमेंट, और एलिमेंट के अंदर होगा हमारा ये होम जेएस। और ये मैंने क्या किया, तो यहाँ पर मैंने लिखा ये रूट्स और फिर उसके अंदर था ये रूट, मतलब कि हमारा जो होम पेज का जो पाथ होगा, मतलब कि लोकल होस्ट 3000 वाला, वहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट हम लोग क्या करवाएंगे, हमारा जो होम कंपोनेंट जो हम लोगों ने क्रिएट किया था उसे हम लोग क्या करवाएंगे, सेट करवाएंगे। और यहाँ से इसे मैं दोबारा कर लूँगा कॉपी और यहाँ पर अब करूँगा क्या, तो यहाँ पर इस फॉरवर्ड स्लैश के बाजू में मैं लिखूँगा रजिस्टर। और जब हम लोग हमारे लोकल होस्ट 3000 के बाद लिखेंगे फॉरवर्ड स्लैश रजिस्टर, तो हम लोग रीडायरेक्ट हो जाएंगे हमारे रजिस्टर के पेज पर। तो यहाँ से इस रजिस्टर को करूँगा मैं कॉपी और यहाँ पर इसे करूँगा मैं पेस्ट। तो हम लोगों ने क्या किया, रूट्स के अंदर ये दो रूट सेट कर दिए, जिसमें सबसे पहला था पाथ और पाथ के अंदर दे दिया फॉरवर्ड स्लैश, it means कि हम लोग हमारे होम पेज पर होंगे। और अगर कोई यूज़र फॉरवर्ड स्लैश के बाद रजिस्टर लिखेगा तो वो रीडायरेक्ट हो जाएगा हमारे रजिस्टर के पेज पर। और यहाँ पर हम लोगों ने हेडर को ये रूट्स के अंदर क्यों नहीं लिखा, क्योंकि हमारा होम पेज और रजिस्टर पेज इवन कोई भी पेज होगा तो वहाँ पर हम लोग क्या करवाएंगे, हेडर को बार बार डिफाइन नहीं करेंगे, सिर्फ एक ही बार रख देंगे। तो इसलिए हम लोगों ने यहाँ पर हेडर को इट्स रूट्स के अंदर नहीं लिखा। तो यहाँ पर इसे मैं करूँगा सेव और एक बार मैं इसे आप लोगों को आउटपुट शो करवाऊंगा कि हम लोगों को आउटपुट में क्या मिलेगा। तो यहाँ पर अगर हम लोग जाएंगे तो यहाँ पर होगा ये हमारा लोकल होस्ट। तो अगर हम लोग यहाँ पर लिखेंगे लोकल होस्ट के बाद यहाँ पर होगा ये रजिस्टर और इसे यहाँ पर मैं करूँगा एंटर, तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हम लोग यहाँ पर एक रजिस्टर के पेज पर रीडायरेक्ट हो चुके हैं। और ये जो रजिस्टर जो था ये हम लोगों ने यहाँ पर हम लोगों ने जो क्रिएट किया था हमारा रजिस्टर वाला जो फंक्शन, उसके अंदर यहाँ पर हम लोगों ने एक डिव के अंदर लिखा था रजिस्टर। तो हमारा यहाँ पर ये जो राउटिंग वाला जो काम जो था वो यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। तो एक और बार मैं आप लोगों को एक्सप्लेन कर देता हूँ कि ये कैसे वर्क करेगा। तो यहाँ पर हम लोगों को राउटिंग करनी थी और राउटिंग करने के लिए React के अंदर हम लोग यहाँ पर एक पैकेज को इंस्टॉल करेंगे और वो पैकेज होगा यहाँ पर हमारा React router DOM। तो हम लोगों ने यहाँ पर ये React router DOM को इंस्टॉल कर लिया और ये React router DOM का वर्जन 6.3 है। और इससे पहले वाला जो वर्जन जो था और वो वर्जन था हमारा वर्जन 5। तो उस टाइम पे क्या होता था, यहाँ पर ये जो लिखा है रूट्स, तो रूट्स की जगह पर वहाँ पर होता था स्विच और यहाँ पर ये जो एलिमेंट और ये सब कुछ लिखा है वहाँ पर वो होता था कंपोनेंट, और यहाँ पर हम लोगों को एग्जैक्ट वगैरह वो सब कुछ भी लिखना पड़ता था। लेकिन यहाँ पर ये जो वर्जन सिक्स आ चुका है हमारे React राउटर डोम का, तो उसके अंदर यहाँ पर उन्होंने स्विच को रिप्लेस कर दिया है रूट्स से, और यहाँ पर हम लोगों को कंपोनेंट की जगह पर लिखना होगा एलिमेंट, और यहाँ पर ये एग्जैक्ट वगैरह ऐसा कुछ भी नहीं हम लोगों को लिखना पड़ेगा। तो ये काफ़ी सिंपल हो चुका है यहाँ पर। तो इंस्टॉल करने के बाद हम लोगों ने क्या किया, इंडेक्स डॉट जे एस के पेज पर गए और यहाँ पर ये जो पेरेंट कंपोनेंट जो था ब्राउज़र राउटर डोम, इसे यहाँ पर इंपोर्ट कर लिया और इसे यहाँ पर ऐड कर लिया। फिर ऐप डॉट जे एस के पेज पर यहाँ पर ये रूट्स और रूट को डिफाइन कर दिया। फिर हेडर को हम लोगों ने यहाँ पर हमारे रूट्स के बाहर रखा और फिर यहाँ पर हम लोगों ने होम पेज और रजिस्टर वाला पेज का जो पाथ जो था तो एकदम अच्छे से सेट कर लिया। तो हम लोग अब क्या करेंगे, जाएंगे रजिस्टर डॉट जे एस के पेज पर और यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, हमारा जो दो इनपुट फील्ड और जो बटन जो था उसे क्या कर लेंगे, ऐड कर लेंगे। तो हम लोग यहाँ पर इस डिव को रिमूव करेंगे और यहाँ पर होगा ये फ्रेगमेंट, और यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, एक और डिव क्रिएट करेंगे और उसको यहाँ पर एक क्लास नेम देंगे यहाँ पर कंटेनर, और एक और क्लास नेम देंगे उससे हम लोग यहाँ पर ये मार्जिन टॉप से यहाँ पर होगा ये थ्री। और सबसे पहले हम लोगों को यहाँ पर क्या करना होगा, वो जो हेडिंग लिखा था उसे हम लोग यहाँ पर ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैं लिखूंगा एच वन, और एच वन के अंदर यहाँ पर अगर हम लोग जाएं तो यहाँ से इसे कर लेंगे कॉपी, यहाँ पर इसे कर देंगे पेस्ट, और फिर यहाँ पर एक बार हम लोग चेक करेंगे तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो हेडिंग जो है अपलोड योर इमेज हियर वो एकदम अच्छे से यहाँ पर आ चुका है। तो यहाँ पर अब हम लोग ऐड करेंगे React Bootstrap का फॉर्म कंपोनेंट। तो हम लोग जाएंगे यहाँ पर और यहाँ पर जाएंगे इस फॉर्म के अंदर, और यहाँ पर ये जो फॉर्म यहाँ पर ये जो इन्होंने दिया हुआ है उसे यहाँ से कर लेंगे कॉपी। तो सबसे पहले यहाँ से ये बटन और फॉर्म को करेंगे कॉपी और यहाँ पर कर देंगे इसे इंपोर्ट। फिर यहाँ पर ये जो फॉर्म दिया हुआ है पूरा उसे यहाँ से कर लेंगे कॉपी और यहाँ पर ये जो एच वन लिखा उसके नीचे कर देंगे पेस्ट, और यहाँ पर इसे हम लोग करेंगे सेव और एक बार चेक करेंगे तो हाँ ये एकदम अच्छे से यहाँ पर आ चुका है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर हम लोगों को चाहिए एक इनपुट फील्ड और दूसरी फील्ड यहाँ पर होगी वो होगी हमारी फाइल सिलेक्ट करने के लिए। तो यहाँ से इस पासवर्ड को हम लोग रिमूव करेंगे। तो सबसे पहले क्या करेंगे, तो सबसे पहले तो ये वाला टेक्स्ट जो यहाँ पर लिखा है उसे यहाँ से रिमूव करेंगे और यहाँ पर ईमेल एड्रेस की जगह पर यहाँ पर होगा यूज़र नेम। तो यहाँ पर मैं लिखूँगा यूज़र नेम, यहाँ पर टाइप होगा ये टेक्स्ट और यहाँ पर एंटर ईमेल की जगह पर हम लोगों को यहाँ पर ये प्लेस होल्डर में कुछ नहीं देना, तो इसे यहाँ से हम लोग कर देंगे एम्प्टी। और फिर यहाँ पर नीचे ये जो पासवर्ड लिखा है वहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, सिलेक्ट your image, और फिर यहाँ पर ये पासवर्ड की जगह पर इसका टाइप हम लोग देंगे यहाँ पर फाइल, और इसे यहाँ पर मैं करूँगा सेव, और इस प्लेस होल्डर को भी यहाँ से रिमूव करूँगा। और ये जो लास्ट में ये जो चेक बॉक्स लिखा है उसे भी यहाँ से हम लोग रिमूव करेंगे और यहाँ पर इसे करेंगे सेव और एक बार चेक कर लेंगे। तो हाँ, ये बिल्कुल अच्छे से यहाँ पर एकदम आ चुका है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पर जाकर चेक करें तो ये बिल्कुल अच्छे से यहाँ पर आ चुका है। तो यहाँ पर हम लोग इसे थोड़ी बहुत मार्जिन देंगे टॉप से। तो यहाँ पर ये फॉर्म को देंगे हम लोग यहाँ पर एक क्लास नेम, और ये क्लास नेम होगा यहाँ पर मार्जिन टॉप से थ्री, और इसे यहाँ पर मैं करूँगा सेव। और एक बार अगर हम लोग चेक करें तो यहाँ पर और यहाँ पर हम लोगों को एकदम अच्छे से ये फॉर्म जो है हम लोगों ने यहाँ पर क्रिएट कर लिया है। कुछ नहीं था, हम लोगों ने यहाँ पर कुछ नहीं किया, सिंपल एक डिव क्रिएट किया जिसे क्लास नेम दे दिया कंटेनर, और फिर ऊपर से मार्जिन दे दी और एच वन भी यहाँ पर ऐड कर दिया। और ये हम लोगों ने बूटस्ट्रैप का फॉर्म यहाँ पर यूज़ किया है, जिसमें हम लोगों ने दो इनपुट फील्ड सिलेक्ट करी, जिसमें से सबसे पहले इनपुट फील्ड का टाइप होगा टेक्स्ट और दूसरी जो इनपुट फील्ड होगी उसका टाइप होगा यहाँ पर फाइल, क्योंकि हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, इमेज को अपलोड करने वाले हैं। तो एक बार हम लोग चेक कर लेंगे कि क्या हम लोगों ने ये जो टाइप दिया है फाइल ये अच्छे से वर्क कर रहा है या नहीं। तो अगर हम लोग यहाँ पर जाएं और इसके ऊपर करेंगे क्लिक, तो हाँ, ये एकदम अच्छे से यहाँ पर वर्क कर रहा है। और कोई भी इमेज यहाँ पर अगर मैं सेट करता हूँ तो वो इमेज भी यहाँ पर एकदम अच्छे से सेट हो चुकी है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं उस इमेज का यहाँ पर नेम भी आ चुका है। तो यहाँ पर इसे मैं कर दूंगा रिफ्रेश। तो अब हम लोग क्या करेंगे, हम लोगों ने यहाँ पर ये रजिस्टर वाला पेज क्रिएट कर लिया और यहाँ पर अगर हम लोग जाएंगे फिर से हम लोग हमारे होम पेज पर, तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हम लोगों ने यहाँ पर एक बटन भी यहाँ पर दिया हुआ था। तो हम लोगों को क्या करना है पता है, जैसे ही हम लोग इस बटन के ऊपर क्लिक करें तो हम लोग हमारे रजिस्टर के पेज पर रीडायरेक्ट हो जाए। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, तो हम लोग जाएंगे हमारे होम पेज पर और यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, इंपोर्ट करेंगे नेव लिंक को React राउटर डोम से। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे इंपोर्ट, यहाँ पर होगा ये नेव लिंक फ्रॉम, और ये नेव लिंक होगी React राउटर डोम से। तो इस नेव लिंक को यहाँ से करेंगे कॉपी और इस बटन के अंदर यहाँ पर इसे कर देंगे पेस्ट इस नेव लिंक को, और ये जो ऐड यूज़र लिखा उसे यहाँ से करेंगे कट और यहाँ पर करेंगे पेस्ट, और उसे यहाँ पर हम लोग एक पाथ देंगे। और नेव लिंक के अंदर अगर हम लोगों को पाथ सेट करना हो तो हमें यहाँ पर लिखना पड़ेगा टू एट्रीब्यूट। तो यहाँ पर होगा ये टू और उसके अंदर पाथ होगा हमारा रजिस्टर का, और यहाँ पर इसे मैं करूँगा सेव और एक बार चेक कर लूँगा। तो यहाँ पर हम लोगों को ये जो ऐड यूज़र जो हम लोगों ने लिखा वो यहाँ पर ये शो नहीं कर रहा क्योंकि हम लोगों ने उसे ऐड किया हुआ है नेव लिंक के अंदर। तो उसे हम लोग एक बार चेक कर लेंगे, लेकिन यहाँ पर अगर इसके ऊपर मैं करूँगा क्लिक तो हाँ हम लोग हमारे रजिस्टर के पेज पर रीडायरेक्ट हो चुके हैं। तो यहाँ पर अगर मैं फिर से वापस जाऊँ तो एक काम करेंगे, यहाँ पर हम लोग इस नेव लिंक को देंगे क्लास नेम और इसका क्लास नेम होगा यहाँ पर ये टेक्स्ट डेकोरेशन, यहाँ पर इसे कर देंगे नन और टेक्स्ट डेकोरेशन नन करने के बाद यहाँ पर हम लोग देंगे उसे टेक्स्ट, यहाँ पर देंगे उसे टेक्स्ट ब्लैक और करेंगे सेव। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो ऐड यूज़र लिखा था उसका टेक्स्ट यहाँ पर ब्लैक हो चुका है। तो अगर हम लोग यहाँ पर चेक करें तो यहाँ पर ये था ऐड यूज़र का जो कलर जो था यहाँ पर ये वाइट था, तो उससे यहाँ पर हम लोग कर देंगे टेक्स्ट लाइट। तो यहाँ पर ये टेक्स्ट ब्लैक की जगह पर हम लोग इसे कर देंगे टेक्स्ट लाइट और करेंगे सेव। और अगर यहाँ पर चेक करें तो हाँ ये एकदम अच्छे से यहाँ पर आ चुका है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा जो ऐड यूज़र वाला जो बटन जो था वो हम लोगों ने एकदम अच्छे से क्रिएट कर लिया। और बटन के अंदर हम लोगों ने क्या किया, React राउटर डोम से एक नेव लिंक को इंपोर्ट किया और उस नेव लिंक को यहाँ पर सेट करके उसे एक पाथ दे दिया रजिस्टर। तो अगर हम लोग यहाँ पर अब इसके ऊपर करेंगे क्लिक तो हम लोग हमारे रजिस्टर के पेज पर क्या हो गए, रीडायरेक्ट हो चुके हैं। और अब हम लोग क्या करेंगे, तो हम लोग अगर यहाँ पर कुछ भी एंटर करते हैं यूज़र का नेम और यहाँ पर हम लोग जो भी फाइल सिलेक्ट करेंगे तो उस फाइल की हम लोग क्या करेंगे, वैल्यू को गेट करेंगे। तो वैल्यू गेट करने के लिए हम लोगों को क्या करना होगा तो वो हम लोग देख लेते हैं। तो जाएंगे हम लोग यहाँ पर, तो हम लोग यहाँ पर अब करेंगे क्या, तो यहाँ पर नीचे सबसे पहले तो क्या करूँगा मैं, यहाँ पर दो स्टेट डिफाइन कर लूँगा। और दो स्टेट यहाँ पर मैं क्यों डिफाइन करूँगा, तो सबसे पहला स्टेट होगा वो हमारे यूज़र का नेम गेट करने के लिए, और जो दूसरा स्टेट होगा वो होगा हमारा इमेज का जो भी फाइल्स होगी उससे हम लोग क्या करेंगे, गेट करेंगे। तो यहाँ पर मैं लिखूँगा कॉन्स्ट, सबसे पहले होगा ये एफ नेम, फिर यहाँ पर होगा ये सेट एफ नेम, और यहाँ पर होगा ये यू स्टेट. तो यू स्टेट को हम लोग क्या कर लेंगे, इंपोर्ट कर लेंगे यहाँ पर React से। तो यहाँ पर मैंने लिखा const F name set F name, और यू स्टेट के अंदर अभी तो यहाँ पर उसकी इनिशियल वैल्यू जो होगी वो होगी यहाँ पर एम्प्टी स्ट्रिंग। और ठीक उसी तरह यहाँ पर मैं क्रिएट कर लूँगा हमारी फाइल्स के लिए। तो यहाँ पर होगा ये कॉन्स्ट फाइल, यहाँ पर होगा ये सेट फाइल, और यहाँ पर भी होगा ये यू स्टेट.
और यू स्टेट के अंदर यहाँ पर भी होगा ये एम्प्टी स्ट्रिंग। तो हम लोग क्या करेंगे, ये जो हमारा एफ नेम लिखा वहाँ पर हमारे यूज़र नेम की वैल्यू को गेट करवाएंगे और ठीक उसी तरह यहाँ पर हम लोगों ने जो फाइल लिखा वहाँ पर हम लोग हमारे इमेज की फाइल को क्या करवाएंगे, गेट करवाएंगे। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, तो हमारी जो दो फील्ड थी इनपुट वाली उसे हम लोग क्या करवाएंगे, नेम प्रोवाइड करेंगे। और I think हम लोगों ने यहाँ पर थोड़ी गड़बड़ कर दी। ये जो हम लोगों ने स्टेट डिफाइन किया, ये स्टेट हम लोगों को डिफाइन करना होगा रजिस्टर के पेज पर। तो कोई बात नहीं, यहाँ से इसे कर दूंगा मैं कट और जाऊंगा रजिस्टर डॉट जे एस के पेज पर और यहाँ पर इसे हम लोग कर देंगे पेस्ट। तो यहाँ पर मैंने कुछ नहीं किया, सिर्फ रजिस्टर डॉट जे एस के पेज पर यहाँ पर दो स्टेट को यहाँ पर क्या कर लिया मैंने, डिफाइन कर लिया। और हम लोगों को क्या करना होगा, यू स्टेट को भी यहाँ पर इंपोर्ट करना होगा। तो यहाँ से इसे करूँगा कॉपी और यहाँ पर इसे कर दूंगा मैं पेस्ट। और अब हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, तो यहाँ पर हम लोग नेम प्रोवाइड करेंगे दोनों हमारे इनपुट टैग को। तो यहाँ पर ये जो टाइप टेक्स्ट लिखा उसके बाजू में यहाँ पर मैं लिख दूंगा नेम और नेम की वैल्यू होगी यहाँ पर ये एफ नेम। और ठीक उसी तरह यहाँ पर ये जो टाइप लिखा है फाइल, तो उसके बाजू में यहाँ पर होगा ये नेम और नेम की यहाँ पर वैल्यू होगी ये फ़ोटो और इसे यहाँ पर मैं करूँगा सेव। और अब करेंगे क्या, तो यहाँ पर अगर हम लोगों को वैल्यू गेट करनी होगी तो हम लोगों को यहाँ पर यूज़ करना पड़ेगा ऑन चेंज इवेंट का। तो उसका यूज़ हम लोग कैसे करेंगे, तो सबसे पहले यहाँ पर ये जो एफ नेम लिखा यहाँ पर मैं लिखूँगा ऑन चेंज और ऑन चेंज के अंदर हम लोग यहाँ पर एक फंक्शन को क्या करवाएंगे, डिफाइन करेंगे। यहाँ पर होगा ये सेट डेटा और इस सेट डेटा को यहाँ से मैं करूँगा कॉपी और यहाँ पर मैं लिखूँगा कॉन्स्ट ये सेट डेटा और यहाँ पर होगा ये हमारा फैट एरो फंक्शन और उसके अंदर यहाँ पर एक पैरामीटर होगा ई। आप लोग कुछ भी लिख सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैंने लिखा है ई। तो इससे होगा क्या कि जब भी यूज़र यहाँ पर हम लोगों को एक एरर आ गई set data is not define, तो इसे यहाँ पर हम लोग करेंगे रिफ्रेश। ओके, तो हम लोगों ने यहाँ पर इसे सेव ही नहीं किया, तो इसे यहाँ पर मैं करूँगा सेव। तो यहाँ से वो एरर जा चुकी है। तो हम लोगों को क्या करना है कि जब भी यूज़र यहाँ पर कुछ एंटर करेगा तो ये जो वैल्यू यहाँ पर यूज़र ने ऐड करी वो वैल्यू क्या होगी, यहाँ पर इस ई के अंदर यहाँ पर हम लोगों को मिल जाएगी। और उस ई के अंदर से हम लोगों को कैसे गेट करना है, तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे कॉन्स्ट और यहाँ पर हम लोग करेंगे ऑब्जेक्ट डिस्ट्रक्चरिंग और यहाँ पर मैंने लिखा ये वैल्यू, यहाँ पर होगा ई डॉट टारगेट और ये मैंने क्या किया, ये आप लोगों को मैं एक्सप्लेन करता हूँ। तो अगर यहाँ पर ये मैंने जो लिखा उससे अगर मैं कमेंट कर दूँ और यहाँ पर अगर मैं करवाऊँ कंसोल डॉट लॉग और यहाँ पर मैं लिखता हूँ E dot target dot value और इसे यहाँ पर मैं करूँगा सेव, तो उससे होगा क्या कि जब भी यूज़र उस फील्ड के अंदर कुछ एंटर करेगा तब ये हमारा ऑन चेंज वाला फंक्शन कॉल हो जाएगा सेट डेटा, और यूज़र ने जो भी लिखा वो वैल्यू यहाँ पर हम लोगों को ये आउटपुट में मिलेगी E dot target dot value. It means कि यूज़र ने यहाँ पर जो भी लिखा वो वैल्यू को हम लोग क्या करवाएंगे, गेट करवाएंगे। तो यहाँ पर कंसोल को यहाँ से इस पेज को मैं करूँगा रिफ्रेश, और जैसे यहाँ पर मैं कुछ एंटर करता हूँ तो राइट साइड पर आप लोग देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर ये लिखा हर्ष, और यहाँ पर हम लोगों को आउटपुट में मिल चुका है ये हर्ष। तो हम लोगों को यही वैल्यू चाहिए थी, तो इसलिए यहाँ पर मैंने क्या किया, ऑब्जेक्ट रिस्ट्रक्चरिंग किया। यहाँ पर लिख लिया मैंने कॉन्स्ट वैल्यू, और यहाँ से हम लोग क्या करवाएंगे, इस कंसोल को रिमूव करवाएंगे, और इसका जो मीनिंग जो है const value is equal to E dot target वो सेम ही होगा। और यहाँ पर अब हम लोग करेंगे क्या, तो इस सेट एफ नेम को यहाँ से मैं करूँगा कॉपी और यहाँ पर इसे कर दूंगा मैं पेस्ट, और उसके अंदर सेट कर दूंगा ये वैल्यू जो कि हम लोगों ने यहाँ पर अभी इसके अंदर गेट करी E dot target dot value. तो यहाँ पर हम लोगों ने यूज़र का जो नेम जो है उसे गेट करवा लिया, और यूज़र का नेम हम लोगों ने यहाँ पर इस एफ नेम के अंदर क्या करवा दिया, गेट करवा दिया। तो उसे भी एक बार यहाँ पर हम लोग कंसोल करवा कर चेक करेंगे। तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ कंसोल डॉट लॉग और यहाँ पर होगा ये एफ नेम, और इसे करूँगा मैं सेव। और जैसे ही यहाँ पर मैं कुछ एंटर करता हूँ तो आप लोग राइट साइड पर देख सकते हैं कि हम लोगों को ये आउटपुट मिल चुका है। और वो आउटपुट कैसे मिला, तो जैसे ही यूज़र ने कुछ एंटर किया तो वो यहाँ पर ये लाइन नंबर थर्टीन पर ये हम लोगों को वैल्यू मिल गई, और उस वैल्यू को हम लोगों ने क्या सेट करवा दिया, एफ नेम के अंदर सेट करवा दिया यहाँ पर, और हम लोगों को आउटपुट में मिल चुका है यहाँ पर ये एफ नेम यूज़र का नेम। तो ये काम हम लोगों ने यहाँ पर देख लिया। और ठीक उसी तरह हम लोग क्या करवाएंगे, हमारा ये जो इमेज यहाँ पर सिलेक्ट करने के लिए ये हम लोगों को बोल रहा है, तो यहाँ पर भी हम लोग वही काम करेंगे। तो यहाँ पर इसे हम लोग ठीक कर लेंगे इस फंक्शन को, और नीचे यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, एक और फंक्शन यहाँ पर डिफाइन करेंगे हमारी इमेज को सेट करने के लिए। तो यहाँ पर मैं लिखूँगा कॉन्स्ट सेट img file, और यहाँ पर भी होगा ये ई, और ये होगा फैट एरो फंक्शन। और इस सेट img file को यहाँ से मैं करूँगा कॉपी, और यहाँ पर इसे कर दूंगा मैं ऑन चेंज के अंदर पेस्ट। यहाँ पर होगा ये ऑन चेंज और उसके अंदर कर दूंगा मैं पेस्ट। तो जो काम हम लोगों ने हमारे एफ नेम के लिए किया, तो वहाँ पर हम लोगों ने जैसे ऑन चेंज पर सेट डेटा फंक्शन को कॉल करवाया, ठीक उसी तरह यहाँ पर भी अगर हम लोग कोई इमेज सिलेक्ट करेंगे तो उस टाइम पर ये सेट img file वाला फंक्शन कॉल होगा और हम लोगों को यहाँ पर ये ई के अंदर आउटपुट मिलेगा। लेकिन हम लोगों को यूज़र नेम के टाइम पर क्या हुआ था कि हम लोगों ने लिखा था e dot target dot value और हम लोगों को वैल्यू मिल गई, लेकिन यहाँ पर हम लोगों को लिखना होगा, यहाँ पर अगर हम लोग कंसोल डॉट लॉग करवाएंगे तो यहाँ पर हम लोगों को लिखना होगा ई डॉट टारगेट डॉट, इस बार हम लोग वैल्यू नहीं लिखेंगे तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे फाइल्स, क्योंकि हम लोग जो इमेज जो यहाँ पर हम लोग अपलोड करेंगे वो होगी हमारी एक फाइल्स। तो यहाँ पर मैंने लिखा e dot target dot files और उसकी ज़ीरो पोजीशन को यहाँ पर हम लोग क्या करवाएंगे, गेट करवाएंगे। तो अगर एक बार हम लोग चेक करें यहाँ पर, तो इसे यहाँ पर मैं करूँगा रिफ्रेश। सबसे पहले होगा एक यूज़र का नेम जो कि हम लोगों को यहाँ पर राइट साइड पे मिल चुका, और जैसे ही यहाँ पर अगर हम लोग इसके ऊपर करेंगे क्लिक और यहाँ से एक इमेज को मैं क्या करूँगा, सिलेक्ट कर लूँगा। तो यहाँ पर इस इमेज को मैंने सिलेक्ट कर लिया। तो राइट साइड पर आप लोग देख सकते हैं कि हम लोगों को कुछ आउटपुट में मिल चुका है। तो आउटपुट के अंदर हम लोगों को यहाँ पर ये फाइल का नेम, फिर फाइल की साइज़ और उसका टाइप क्या है, और ये सब कुछ हम लोगों को यहाँ पर एकदम अच्छे से मिल चुका है। और ये इसलिए क्योंकि हम लोगों ने यहाँ पर लिखा है e dot target dot files, तो हम लोगों ने यहाँ पर फाइल्स की जो वैल्यू जो थी उसे भी गेट कर लिया। और इस फाइल की वैल्यू को गेट करने के बाद हम लोगों को यहाँ पर भी क्या करना होगा, सेट करना होगा। तो यहाँ से करूँगा कॉपी और इस कंसोल की जगह पर यहाँ पर इसे कर दूंगा मैं पेस्ट, और यहाँ पर इसे हम लोगों ने कर दिया सेव। तो एक बार हम लोग चेक कर लेंगे। तो इस कंसोल को यहाँ से करूँगा कट और यहाँ पर कर दूंगा मैं पेस्ट, और एफ नेम की जगह पर इसे एक बार फाइल करके चेक कर लूँगा और यहाँ पर इसे मैं करूँगा रिफ्रेश। तो यहाँ पर फिर से एक और यूज़र नेम और एक और बार यहाँ पर मैं फाइल सेलेक्ट कर लूँगा। तो जैसे ही यहाँ पर इसके ऊपर मैं करूँगा क्लिक, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि हम लोगों को रजिस्टर डॉट जे एस के लाइन नंबर 11 पर एकदम अच्छे से आउटपुट मिल चुका है। It means कि हम लोगों ने यहाँ पर ये जो एफ नेम और ये जो फाइल को गेट करने का जो काम जो था वो एकदम अच्छे से यहाँ पर हम लोगों ने क्या कर लिया, देख लिया। तो बस हम लोगों को यही करना था, इन दोनों वैल्यू को गेट करना था। और जैसे ही ये वैल्यू गेट हो जाए तो सबमिट बटन के क्लिक पर हम लोगों को क्या करवाना है, ये दोनों वैल्यू को पास करवाना है हमारे Backend के अंदर। और Backend के अंदर पास करवाने के बाद हम लोग उसे स्टोर करेंगे हमारे Database के अंदर। तो वो काम हम लोग देख लेते हैं। तो आप लोगों को यहाँ पर ये सब कुछ एकदम अच्छे से समझ में आ चुका होगा। और फिर से यहाँ पर मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ कि रजिस्टर के पेज पर हम लोगों ने क्या किया। तो रजिस्टर के पेज पर हम लोगों ने यहाँ पर सिर्फ एक फॉर्म क्रिएट किया और फॉर्म क्रिएट करने के बाद यहाँ पर ऑन चेंज इवेंट यहाँ पर कॉल किए, दो अलग अलग फंक्शन को कॉल करवाया, जिसमें से सबसे पहला फंक्शन था हमारे यूज़र नेम की वैल्यू को गेट करने का e dot target dot value, और दूसरा फंक्शन जो था वो था सेट I M G file के लिए, जिससे कि क्या होगा कि यूज़र जो भी इमेज को सिलेक्ट करेगा उसका जो भी यहाँ पर हमारी फाइल्स होगी वो हम लोगों को यहाँ पर मिल जाएगी इस फाइल के अंदर। और आप लोगों को यहाँ पर मैं बता दूँ कि यहाँ पर ये जो नेम लिखा एफ नेम और यहाँ पर भी नेम लिखा फ़ोटो, तो आप लोगों को यहाँ पर ये नेम देना ज़रूरी है क्योंकि जब भी हम लोग इसे सबमिट करेंगे तो उसको हम लोग क्या करवाएंगे, उस नेम के अकॉर्डिंगली आगे काम करेंगे। वो आगे आप लोगों को मैं एक्सप्लेन करूँगा। लेकिन अब तक हमारा ये जो काम जो था Frontend का वो एकदम अच्छे से हम लोगों ने यहाँ पर देख लिया है। तो यहाँ पर अगर मैं आप लोगों को दिखाऊँ तो हम लोगों ने यहाँ पर ये हेडर क्रिएट कर ली, होम पेज क्रिएट कर लिया, ऐड यूज़र वाला बटन क्रिएट कर लिया और इसके क्लिक पर रजिस्टर का जो कंपोनेंट जो था ये भी हम लोगों ने क्रिएट कर लिया और यूज़र नेम और इमेज की वैल्यू को भी गेट कर लिया। तो अब हम लोग क्या करेंगे, हम लोग जाएंगे हमारे Backend के पार्ट पर और Backend के पार्ट पर जाने के बाद हम लोग एपीआई क्रिएट करेंगे कि कैसे हम लोग ये दो वैल्यू का डेटा स्टोर करवाएंगे और हमारे Database कनेक्टिविटी वो सब कुछ भी हम लोग क्या करेंगे देख लेते हैं। तो अब हम लोग जाते हैं हमारे Backend के पार्ट पर और वहाँ पर सब कुछ एक बार क्या करेंगे देख लेते हैं। तो हम लोग अब जाएंगे हमारे Backend के पार्ट पर। तो यहाँ पर इन सबको अभी के लिए मैं कर दूंगा क्लोज और यहाँ पर इस क्लाइंट को यहाँ पर अभी के लिए मैं करूँगा क्लोज और जाएंगे सर्वर के अंदर और सर्वर के अंदर हम लोग क्या करेंगे, एक फोल्डर क्रिएट करेंगे और उस फोल्डर का नेम होगा यहाँ पर ये डीबी और फिर डीबी के अंदर यहाँ पर हम लोग क्रिएट करेंगे एक फाइल और उस फाइल का नेम होगा यहाँ पर एक कनेक्शन डॉट जे एस। तो हम लोगों ने क्या किया, एक फोल्डर क्रिएट किया डीबी और उसके अंदर एक फाइल क्रिएट कर ली कनेक्शन डॉट जे एस। और अब हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, कनेक्ट करेंगे हमारे Nodejs को हमारे MongoDB database के साथ। और अगर हम लोगों को Nodejs को हमारे MongoDB database के साथ कनेक्ट करना हो तो हम लोग यहाँ पर यूज़ करेंगे mongoose का। और mongoose क्या करेगा, एकदम इजीली हमारे Nodejs को हमारे MongoDB database के साथ क्या करेगा, कनेक्ट कर देगा। तो यहाँ पर हम लोग यूज़ करेंगे mongoose का। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, उस mongoose को इंस्टॉल कर लेंगे। तो यहाँ पर जाएंगे और इसे हमारे सर्वर वाले पार्ट को करेंगे क्लोज और यहाँ पर मैं लिखूँगा npm i, यहाँ पर होगा ये mongoose और इसे यहाँ पर मैं कर लूँगा इंस्टॉल। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि राइट साइड पर हमारा जो mongoose जो है वो एकदम अच्छे से इंस्टॉल हो चुका है। और अब हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, Database कनेक्टिविटी। और Database कनेक्टिविटी करने से पहले हम लोगों को हमारा Database क्रिएट करना होगा और कलेक्शन भी क्रिएट करना होगा और वो सब कुछ हम लोग कहाँ पर करेंगे। तो अगर आप लोग यहाँ पर कॉम्पास यूज़ करना चाहते हैं तो उसे भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर इस प्रोजेक्ट के लिए मैं यूज़ करने वाला हूँ MongoDB Atlas का।
और MongoDB Atlas का हम लोग यूज़ इसलिए करेंगे क्योंकि हम लोग वहाँ पर जो डेटा स्टोर करेंगे उसका यूज़ हम लोग कहीं पर भी जाकर कर सकते हैं, तो इसलिए हम लोग यहाँ पर यूज़ करेंगे MongoDB Atlas का। अगर आप लोग कॉम्पास यूज़ करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करता हूँ कि हम लोग कैसे यूज़ करते हैं MongoDB Atlas का। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर जाएंगे और लिखेंगे यहाँ पर MongoDB Atlas और यहाँ पर इसे मैं करूँगा एंटर और यहाँ पर हम लोग इसके ऊपर करेंगे क्लिक। तो आप लोगों को यहाँ पर ये वाला पेज यहाँ पर ये ओपन हो जाएगा। तो अगर आप लोगों ने यहाँ पर फर्स्ट टाइम ये पेज ओपन किया है तो आप लोग यहाँ पर क्या कर ले, साइन अप कर ले। और मैंने ऑलरेडी यहाँ पर साइन अप कर लिया है तो यहाँ पर मैं करूँगा साइन इन। तो जैसे यहाँ पर मैं इसके ऊपर करूँगा क्लिक तो यहाँ पर ये वाला पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पर मैं कर लूँगा log in to your account. तो यहाँ पर मैं करूँगा इससे गूगल के साथ। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि जैसे ही मैंने लॉग इन विद गूगल किया तो ये वाला एक पेज यहाँ पर ओपन हो चुका है। और अगर आप लोग यहाँ पर फर्स्ट टाइम साइन अप करके आएंगे तो मे बी आप लोगों को ये वाला पेज ना भी दिखे। तो आप लोगों को क्या करना है, अगर आप लोग फर्स्ट टाइम यहाँ पर आए हैं तो आप लोग यहाँ पर जा सकते हैं, मेरी इस वीडियो को देख सकते हैं। तो यहाँ पर अगर मैं आप लोगों को दिखाऊँ ये वाला, ये क्रड एप्लीकेशन पार्ट फाइव, तो इस वीडियो के अंदर मैंने आप लोगों को बताया है कि हम लोग कैसे यहाँ पर MongoDB Atlas पर यहाँ पर जाएंगे और फिर यहाँ पर एक क्लस्टर को हम लोगों को क्या करना होगा, क्रिएट करना होगा। और ये सारे स्टेप मैंने ये वाली वीडियो के अंदर एक्सप्लेन किए हुए हैं। तो अगर आप लोग यहाँ पर फर्स्ट टाइम हैं MongoDB Atlas पर तो मैं आप लोगों को रिकमेंड करूँगा आप लोग सबसे पहले ये वाली वीडियो देख लें और जैसे ही यहाँ पर ये आपका क्लस्टर बिल्ड हो जाए तब आप लोग यहाँ पर आ जाएँ तो आप लोगों को ये वाला ये पेज दिख जाएगा। तो यहाँ पर हम लोग इसके ऊपर करेंगे क्लिक, इस ब्राउज कलेक्शन के ऊपर। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि जैसे ही मैंने उस ब्राउज कलेक्शन के ऊपर क्लिक किया तो हम लोग यहाँ पर इस पेज पर रीडायरेक्ट हो चुके हैं। और लेफ्ट साइड पर आप लोग देख सकते हैं कि हमारे जितने भी Database जो यहाँ पर हम लोगों ने क्रिएट कर रहे होंगे तो ये सारे Database हम लोगों को यहाँ पर ये दिख चुके हैं। तो हम लोगों को क्या करना है, यहाँ पर हमारे लिए एक और Database क्रिएट करना होगा। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, इसके ऊपर करेंगे क्लिक, इस create database बटन के ऊपर, और यहाँ पर हम लोग हमारे Database का नेम देंगे। तो अभी के लिए यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ इमेज अपलोड करके कुछ भी हम लोग नेम दे देंगे हमारे Database का, और हमारे कलेक्शन का नेम दे देंगे यहाँ पर यूज़र्स आईएमजी डेटा करके। तो यहाँ पर मैंने क्या किया, create database बटन के ऊपर क्लिक किया तो यहाँ पर ये Database नेम और कलेक्शन नेम यहाँ पर मैंने ऐड कर दिया यूज़र्स डेटा। यहाँ पर हम लोग एक काम करेंगे, हमारे कलेक्शन का जो नेम जो है वो यहाँ पर लिख देंगे सिर्फ यूज़र्स, और यहाँ पर इसे हम लोग क्या करेंगे, कर देंगे यहाँ पर इसे क्रिएट।
तो लेफ्ट साइड पर आप लोग देख सकते हैं, अगर इसे यहाँ पर मैं क्लोज करूँ तो लेफ्ट साइड पर आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हम लोगों ने यहाँ पर क्या किया, एक Database क्रिएट किया है इमेज अपलोड ये वाला, और उसके अंदर हम लोगों को यहाँ पर एक यूज़र्स करके ये हमारा कलेक्शन भी ये मिल जाएगा। तो अभी हमारे कलेक्शन के अंदर कोई वैल्यू नहीं है, इसलिए यहाँ पर ये हम लोगों को क्वेरी रिजल्ट ज़ीरो शो करेगा। लेकिन यहाँ पर हम लोगों ने हमारा जो Database क्रिएट करने का जो काम जो था वो एकदम अच्छे से देख लिया है। तो फिर से आप लोगों को मैं एक्सप्लेन करता हूँ कि हम लोगों ने यहाँ पर क्या किया। हम लोग यहाँ पर MongoDB Atlas पर आए और फिर हम लोगों ने क्या किया, साइन इन विथ गूगल किया। फिर हम लोग एक पेज पर रीडायरेक्ट हो गए और वहाँ से हम लोगों ने ब्राउज कलेक्शन के ऊपर क्लिक किया तो हम लोग ये वाले Database वाले पेज पर आ गए और यहाँ पर हम लोगों ने Database क्रिएट किया और कलेक्शन भी क्रिएट कर लिया। तो अब हम लोग क्या करेंगे, तो लेफ्ट साइड पर आप लोगों को यहाँ पर सिक्योरिटी के नीचे ये नेटवर्क एक्सेस दिखेगा, तो इसके ऊपर आप लोगों को क्लिक कर लेना है। और जैसे ही आप लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप लोगों को ये वाला पेज यहाँ पर ये दिख जाएगा। तो आपको यहाँ पर चेक कर लेना है कि अपना ये जो आईपी एड्रेस जो है आपको यहाँ पर ज़ीरो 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 सेट कर देना है, जिससे कि क्या होगा, आप लोग ये जो MongoDB Atlas जो होगा उसे कहीं से भी एक्सेस कर सकते हैं। इसलिए यहाँ पर हम लोगों ने इसे सेट कर दिया है आईपी एड्रेस ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो। तो एक बार आप लोग इसे भी चेक कर लें। और अब हम लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे इस Database के ऊपर लेफ्ट साइड पर, और यहाँ पर फिर से ये वाला पेज, ये जो Database डिप्लॉयमेंट वाला पेज जो है वो यहाँ पर ये ओपन हो चुका है। तो अब हम लोगों को क्या करना है, यहाँ पर इस कनेक्ट बटन के ऊपर क्लिक कर लेना है। तो जैसे ही हम लोगों ने कनेक्ट बटन के ऊपर क्लिक किया तो ये वाला मॉडल यहाँ पर ओपन हो चुका है। और यहाँ पर हम लोगों को अब क्या करना है, कनेक्ट your application के ऊपर क्लिक कर लेना है सेकंड वाले ऊपर। तो जैसे ही हम लोगों ने वहाँ पर क्लिक किया तो यहाँ पर ये एक पेज ओपन हो चुका है। और यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, इसे कर लेंगे यहाँ से हम लोग कॉपी और जाएंगे हमारे कनेक्शन डॉट जे एस के पेज पर और यहाँ पर हम लोग लिखेंगे const db is equal to double quotes के अंदर यहाँ पर उसे कर देंगे पेस्ट और यहाँ पर हम लोग करेंगे सेव। और ये जो लाइन यहाँ पर आप लोगों ने लिखी, इसी लाइन की हेल्प से हम लोग क्या करेंगे, हमारे Nodejs को कनेक्ट करवाएंगे हमारे MongoDB database के साथ। तो यहाँ से इसे मैंने कॉपी कर लिया और यहाँ पर ये जो पासवर्ड लिखा है तो यहाँ पर इस पासवर्ड को हम लोग क्या करेंगे, रिमूव करेंगे। और यहाँ पर आपको क्या कर लेना है, अपना खुद का जो भी पासवर्ड जो है वो एंटर कर लेना है। तो यहाँ पर मैं अपना पासवर्ड एंटर कर लेता हूँ। यहाँ पर होगा ये हर्ष टू फाइव डबल वन। और आप लोग ये वाला पासवर्ड एंटर मत कीजिए क्योंकि आपके सिस्टम पर आप लोगों ने जो भी पासवर्ड सेट किया है वो ही सेट कर लेना है। और पासवर्ड यहाँ पर हम लोगों ने जो सेट किया ये सब कुछ हम लोगों ने कब किया, तो आप लोग यहाँ पर जाएंगे और जैसे ही ये वाले वीडियो आप लोग देखेंगे तो इस वीडियो के अंदर मैंने सब कुछ एक्सप्लेन किया हुआ है कि हम लोग यहाँ पर कैसे हमारा पासवर्ड क्रिएट कर सकते हैं। तो वो सब कुछ आप लोगों को इस वीडियो के अंदर क्या होगा मिल जाएगा।
तो यहाँ पर मैंने मेरा पासवर्ड सेट कर लिया है और यहाँ पर ये जो लिखा है mongodb.net forward slash और फिर उसके बाद यहाँ पर ये क्वेश्चन मार्क, तो इन दोनों के बीच में हम लोगों को क्या कर लेना है, हमारे Database का नेम ऐड कर लेना है। तो यहाँ पर हम लोग जाएंगे और इसे यहाँ पर करेंगे क्लोज और फिर से यहाँ पर करेंगे ब्राउज कलेक्शन और हमारा जो Database जो था इमेज अपलोड, तो उसे यहाँ से कर लेंगे कॉपी हमारे इमेज अपलोड को। तो यहाँ से इसे कर लेंगे कॉपी और यहाँ पर ये जो फॉरवर्ड स्लैश लिखा है उसके बाजू में करेंगे पेस्ट, करेंगे यहाँ पर हम लोग सेव। तो हम लोगों ने क्या किया, यहाँ पर MongoDB Atlas पर एकदम अच्छे से हमारा Database क्रिएट कर लिया, कलेक्शन भी क्रिएट कर लिया और उसको कनेक्ट करने के लिए हम लोगों ने ये जो स्ट्रिंग हम लोगों को यहाँ पर मिली उसके अंदर पासवर्ड सेट कर दिया और यहाँ पर हम लोगों ने हमारा Database भी एकदम अच्छे से सेट कर दिया। तो अब हम लोग कनेक्ट करेंगे हमारे Nodejs के साथ हमारे MongoDB Atlas को। तो सबसे पहले यहाँ पर क्या करेंगे, तो यहाँ पर मैं लिखूंगा कॉन्स्ट, यहाँ पर होगा ये mongoose और यहाँ पर हम लोग इसे कर लेंगे रिक्वायर और यहाँ पर इसके अंदर होगा ये mongoose और इसे यहाँ पर हम लोग करेंगे सेव और इस mongoose को यहाँ से मैं करूँगा कॉपी और यहाँ पर इसके नीचे कर दूंगा यहाँ पर मैं पेस्ट mongoose dot, यहाँ पर होगा ये कनेक्ट। तो हम लोग यहाँ पर एंटर करेंगे ये डीबी को और इस डीबी को हम लोगों ने यहाँ पर इसलिए एंटर किया क्योंकि उसके अंदर हम लोगों ने ये वाली स्ट्रिंग को क्या कर रहा था, ऐड करके रखा था, तो इसलिए हम लोगों ने यहाँ पर ये डीबी को एंटर कर दिया। और फिर उसके बाजू में यहाँ पर मैं करूँगा कोमा और यहाँ पर हो गए करली ब्रेसेस और उसके अंदर यहाँ पर इसे मैं कर दूंगा पेस्ट। तो आप लोगों को यहाँ पर ये जो दो लाइन मैंने लिखी उसे क्या कर लेना है, पेस्ट कर लेना है। आपको यहाँ पर लिखना होगा ये डॉट then और then के अंदर आप लोग यहाँ पर क्या करें, कंसोल डॉट लॉग करवा दे। तो यहाँ पर मैं लिखूँगा कंसोल डॉट लॉग और यहाँ पर आप लोग लिख ले Database कनेक्टेड और इसे यहाँ पर मैं करूँगा सेव और then के बाद यहाँ पर हम लोगों को लिखना होगा ये कैच। तो वो कैच के अंदर आप लोग यहाँ पर लिखे ये एरर और यहाँ पर भी आप लोग कंसोल करवा दे कंसोल डॉट लॉग और यहाँ पर भी लिख ले एरर, फिर यहाँ पर होगा ये एरर प्लस यहाँ पर होगा एरर डॉट मैसेज और इसे यहाँ पर मैं करूँगा सेव। तो यहाँ पर हम लोगों ने क्या किया, mongoose को रिक्वायर किया, फिर यहाँ पर ये हमारी ऐप को कनेक्ट करने के लिए ये जो स्ट्रिंग जो थी वो हम लोगों ने MongoDB Atlas से गेट कर ली। फिर यहाँ पर लिखा mongoose dot connect और यहाँ पर लिखा हम लोगों ने डीबी और फिर यहाँ पर हम लोगों ने then के अंदर कंसोल करवा दिया Database कनेक्टेड और कैच ब्लॉक के अंदर हम लोग यहाँ पर क्या करवाएंगे, एरर थ्रो करवाएंगे।
तो हम लोग अब जाएंगे हमारे ऐप डॉट जे एस के पेज पर और एक बार चेक कर लेंगे कि क्या हम लोगों को टर्मिनल पर आउटपुट मिलता है या नहीं Database कनेक्टेड। तो जाएंगे ऐप डॉट जे एस के पेज पर और यहाँ पर ये पोर्ट लिखा, उसके पहले यहाँ पर मैं लिखूँगा रिक्वायर और फिर यहाँ पर रिक्वायर के बाद होगा ये डॉट फॉरवर्ड स्लैश के अंदर डीबी और उसके अंदर होगा हमारा कनेक्शन डॉट जे एस। और अभी मैंने इसे सेव नहीं किया और हमारा टर्मिनल में इसे ओपन कर लेता हूँ। तो अभी तो यहाँ पर ये सर्वर स्टार्ट लिखा आ चुका है, लेकिन जैसे ही यहाँ पर मैं करूँगा इसे सेव तो आप लोग यहाँ पर नीचे चेक कर सकते हैं कि ये लिखा आ गया सर्वर स्टार्ट। और यहाँ पर हम लोगों को एक एरर आ गई, यहाँ पर लिखा है ऑथेंटिकेशन फेल्ड। और ये प्रॉब्लम क्यों हुई तो उसे भी हम लोगों को चेक करना होगा। तो हम लोग यहाँ पर जाएंगे हमारे कनेक्शन डॉट जे एस के पेज पर और यहाँ पर एक बार हम लोग चेक कर लेंगे कि हम लोगों ने यहाँ पर क्या प्रॉब्लम कर दी। तो यहाँ पर I think मैंने मेरा जो पासवर्ड जो है वो रॉन्ग एंटर किया था, तो उसे एक बार मैं चेक कर लेता हूँ। तो यहाँ पर ये मेरा पासवर्ड यहाँ पर होगा ये हर्ष, यहाँ पर होगा ये Harsh Pathak और इसे यहाँ पर मैं करूँगा सेव। और अब अगर यहाँ पर नीचे चेक करूँ तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हम लोगों को मैसेज आ चुका है सर्वर स्टार्ट और फिर उसके बाद एक और मैसेज आ चुका है Database कनेक्टेड। और वो जो एरर जो थी यहाँ पर ऑथेंटिकेशन फेल्ड की, वो इसलिए थी क्योंकि यहाँ पर मैंने मेरा जो पासवर्ड जो था वो रॉन्ग एंटर किया था। तो आप लोग भी अपना पासवर्ड चेक करके एंटर कीजिए, वरना आप लोगों को भी ये वाला मैसेज शो करेगा ऑथेंटिकेशन फेल। एंड फाइनली हम लोगों ने हमारा जो Database जो था वो यहाँ पर एकदम अच्छे से कनेक्ट कर लिया है। तो यहाँ पर अगर आप लोगों को मैं दिखाऊं तो यहाँ पर हम लोगों ने जो Database कनेक्टिविटी का जो काम जो था यहाँ पर कंप्लीट कर लिया। और फिर ऐप डॉट जे एस के पेज पर हम लोगों गए और यहाँ पर हम लोगों ने रिक्वायर कर लिया हमारे डीबी और फिर उसके अंदर था एक कनेक्शन डॉट जे एस को। और फिर यहाँ पर हम लोगों को टर्मिनल पर आउटपुट भी एकदम अच्छे से मिल चुका है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, तो Database कनेक्शन होने के बाद अब हम लोग यहाँ पर हम लोग डिफाइन करेंगे स्कीमा। और स्कीमा डिफाइन करना मतलब कि हमारे Database का हम लोग क्या करेंगे, कलेक्शन का एक स्ट्रक्चर डिफाइन करेंगे। और स्ट्रक्चर it means कि हमारा जो डेटा होगा, it means कि जो हमारा यूज़र नेम जो था और जो इमेज जो था उसका टाइप क्या होगा, तो वो सब कुछ हम लोग डिफाइन करेंगे हमारे स्कीमा के अंदर। तो यहाँ पर जाएंगे और यहाँ पर सर्वर के अंदर एक और फोल्डर क्रिएट करेंगे और उस फोल्डर का नेम होगा यहाँ पर ये मॉडल। और फिर यहाँ पर मॉडल फोल्डर के अंदर क्रिएट करेंगे स्कीमा। तो यहाँ पर मैं लिखूंगा यूजर्स स्कीमा डॉट जे एस। तो यहाँ पर हम लोगों ने क्या किया, सर्वर के अंदर एक फोल्डर क्रिएट किया मॉडल और उसके अंदर क्रिएट कर लिया ये यूजर स्कीमा डॉट जे एस वाला पेज। और इस पेज के अंदर हम लोग यहाँ पर क्रिएट करेंगे हमारे स्कीमा को। तो सबसे पहले यहाँ से इस मोंगूस को कर लेंगे कॉपी और यहाँ पर इसे कर देंगे पेस्ट। और यहाँ से इस मोंगूस को करेंगे कॉपी और यहाँ पर मैं लिखूँगा कॉन्स्ट। सबसे पहले यहाँ पर होगा ये यूज़र schema is equal to यहाँ पर होगा ये न्यू mongoose डॉट यहाँ पर होगा ये स्कीमा। तो हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, डिफाइन करेंगे स्कीमा। तो यहाँ पर मैंने लिखा न्यू mongoose डॉट स्कीमा और फिर यहाँ पर होगा ये करली ब्रेसेस। और हमारे कलेक्शन के अंदर यहाँ पर टोटल तीन फील्ड्स होंगी, जिसमें से सबसे पहले होगा यूज़र का नेम, फिर होगा हमारा इमेज का पाथ और तीसरी फील्ड होगी वो होगी हमारी डेट की। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं लिखूंगा एफ नेम और यहाँ पर होगा ये कॉलन और यहाँ पर हम लोग उसे एक टाइप देंगे और उसका टाइप होगा यहाँ पर ये स्ट्रिंग। तो यहाँ पर इसका टाइप मैंने दे दिया स्ट्रिंग। और फिर उसके बाद यहाँ पर हम लोग लिखेंगे रिक्वायर्ड, यहाँ पर होगा ये रिक्वायर्ड और उसकी वैल्यू होगी यहाँ पर ट्रू। और यहाँ पर मैंने रिक्वायर्ड ट्रू इसलिए लिखा कि अगर कोई भी हमारे उस फॉर्म पर जाकर सबमिट करेगा और अगर उसने कोई भी यूज़र नेम या फिर फाइल सिलेक्ट नहीं करी होगी तो यहाँ पर ये एरर थ्रो कर देगा। It means कि ये वाली जो फील्ड होगी वो मैंडेटरी होगी, इसलिए यहाँ पर हम लोगों ने लिख लिया रिक्वायर्ड ट्रू। तो यहीं से पूरा अंदर से कर लूँगा मैं कॉपी, यहाँ पर करूँगा कॉमा और यहाँ पर दूंगा I M G path और यहाँ पर भी कर्ली ब्रेसेस के अंदर इन दोनों वैल्यू को कर दूंगा मैं पेस्ट। तो हम लोग एफ नेम और इमेज पाथ दोनों के लिए सेम ही यहाँ पर क्या करवाएंगे, टाइप डिफाइन करेंगे और रिक्वायर्ड ट्रू। और फिर यहाँ पर एक और था डेट, तो यहाँ पर होगा ये डेट और डेट का टाइप भी यहाँ पर होगा, डेट का टाइप होगा यहाँ पर ये डेट। तो यहाँ पर हम लोगों ने क्या किया, mongoose को रिक्वायर किया और फिर यहाँ पर लिखा कॉन्स्ट यूजर स्कीमा और एक न्यू स्कीमा क्रिएट कर दिया। तो हमारे यहाँ पर कलेक्शन के अंदर तीन ही फील्ड्स होंगी, एफ नेम, इमेज पाथ और डेट। तो हमारा जो स्कीमा क्रिएट करने का जो काम जो था वो कंप्लीट कर दिया। और यहाँ पर अब हम लोग क्रिएट करेंगे नीचे मॉडल। तो यहाँ पर लिख लेता हूँ मैं क्रिएट मॉडल और फिर यहाँ पर लिखूंगा const users is equal to यहाँ पर होगा न्यू mongoose डॉट मॉडल और उसके अंदर हम लोगों को कौन सा नेम देना होगा, तो हम लोगों ने हमारे कलेक्शन का जो नेम दिया होगा वही नेम हम लोग यहाँ पर देंगे। और मॉडल को डिफाइन करना it means कि हम लोग क्या कर रहे हैं, हमारे कलेक्शन का नेम ही डिफाइन करेंगे। और जब हम लोगों ने Database क्रिएट किया उस टाइम पे अगर हम लोगों ने कलेक्शन का नेम नहीं दिया होगा और फिर भी हम लोग यहाँ पर कुछ भी एंटर करेंगे मॉडल के अंदर, तो क्या होगा कि जब भी हमारा डेटा Database के अंदर स्टोर होगा तो यहाँ पर हम लोगों ने जो नेम दिया होगा वो वाला कलेक्शन क्या हो जाएगा, क्रिएट हो जाएगा। तो अभी के लिए यहाँ पर हम लोग लिखेंगे यूज़र्स, क्योंकि हम लोगों ने हमारे कलेक्शन का नेम दिया था यूज़र्स, तो यहाँ पर मैंने लिख लिया यूज़र्स और फिर यहाँ पर मैं करूँगा कॉमा और यहाँ पर हमें अब देना होगा ये यूज़र स्कीमा। तो यहाँ से इसे करूँगा मैं कॉपी यहाँ पर इसे मैं कर दूंगा पेस्ट। तो इसका यहाँ पर मैं आपको मीनिंग समझाता हूँ। मॉडल्स डिफाइन करना it means कि ये होगा हमारा कलेक्शन, और स्कीमा it means कि हमारा कलेक्शन के अंदर कितने फील्ड होंगी, ये हम लोग यहाँ पर क्या कर रहे हैं, डिफाइन कर रहे हैं। तो हम लोगों ने यहाँ पर स्कीमा भी डिफाइन कर लिया और मॉडल भी डिफाइन कर लिया, और इस मॉडल को यहाँ से कर देंगे एक्सपोर्ट। तो यहाँ पर मैं लिखूंगा मॉड्यूल डॉट, यहाँ पर होगा ये एक्सपोर्ट is equal to, यहाँ पर होगा ये यूजर्स, और इसे यहाँ पर मैं करूँगा सेव। तो यहाँ पर मैंने क्या किया, स्कीमा डिफाइन कर लिया, मॉडल डिफाइन कर लिया, और यहाँ से मैंने क्या किया, इस मॉडल को एक्सपोर्ट भी कर लिया, और इसी यूज़र्स का हम लोग यूज़ करेंगे हमारी एपीआई क्रिएट करने के लिए। तो वो सब कुछ हम लोग देखेंगे। तो हम लोग एपीआई क्रिएट करेंगे हमारे राउटर डॉट जे एस के पेज पर, और ये सब कुछ अभी हम लोगों को क्रिएट करना बाकी है। लेकिन यहाँ पर हम लोगों ने स्कीमा और मॉडल एकदम अच्छे से देख लिया है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, तो अब हम लोग डिफाइन करेंगे और एक फ़ाइल यहाँ पर सर्वर फोल्डर के अंदर। तो यहाँ पर सर्वर के अंदर एक और न्यू फोल्डर यहाँ पर मैं क्रिएट करूँगा, और उस फोल्डर का नेम होगा यहाँ पर ये रूट्स, और रूट्स के अंदर यहाँ पर एक और यहाँ पर फाइल होगी, और उस फाइल का नेम होगा यहाँ पर ये राउटर डॉट जे एस। और हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, तो हम लोग जाएंगे ऐप डॉट जे एस के पेज पर, और यहाँ से इस एक्सप्रेस को कर लेंगे कॉपी, और यहाँ पर हम लोगों ने उसे पेस्ट कर दिया, और यहाँ पर मैं लिखूँगा कॉन्स्ट, और फिर यहाँ पर होगा ये राउटर, और यहाँ पर हम लोग क्या क्रिएट करेंगे, हम लोगों को यहाँ पर क्रिएट करना है राउटिंग। तो यहाँ पर मैं लिखूँगा न्यू, यहाँ पर होगा ये एक्सप्रेस डॉट राउटर। तो यहाँ पर हम लोगों ने क्या किया, एक वेरिएबल लिया राउटर, और यहाँ पर हम लोगों ने new express dot router create किया, जिससे कि क्या होगा पता है कि हम लोग यहाँ पर ऐप डॉट जे एस पर जो काम यहाँ पर कर रहे थे ऐप डॉट गेट से, अब वही काम हम लोग यहाँ पर भी कर सकेंगे राउटर डॉट गेट की हेल्प से। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, यहाँ पर ये जो लिखा था इसे यहाँ से करूँगा कट, और यहाँ पर इसे नीचे कर दूंगा मैं पेस्ट। लेकिन यहाँ पर ये जो ऐप लिखा उसकी जगह पर यहाँ पर इसे मैं कर दूंगा राउटर। तो यहाँ पर होगा ये राउटर डॉट गेट, और यहाँ पर सर्वर स्टार्ट की जगह पर लिखेंगे सर्वर स्टार्ट राउटर, कुछ भी लिख लेंगे हम लोग चेक करने के लिए। और यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, इसे एक्सपोर्ट कर देंगे हमारे राउटर को। तो यहाँ पर मैं लिखूँगा मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट्स, और यहाँ पर होगा ये हमारा राउटर। तो हम लोग अब जाएंगे हमारे ऐप डॉट जे एस के पेज पर, और यहाँ से हम लोगों ने इस राउटर को जो एक्सपोर्ट किया उसे हम लोग क्या करेंगे, रिक्वायर करेंगे यहाँ पर। तो यहाँ से इस राउटर को करेंगे कॉपी, और यहाँ पर हम लोग लिखेंगे यहाँ पर पोर्ट के ऊपर कॉन्स्ट, यहाँ पर होगा ये राउटर इज इक्वल टू, यहाँ पर हम लोग इसे कर लेंगे रिक्वायर, और फिर यहाँ पर होगा ये डॉट फॉरवर्ड स्लैश रूट्स के अंदर यहाँ पर होगा ये राउटर।
तो इसे यहाँ पर मैंने कर लिया सेव और इस राउटर को यहाँ से मैं कॉपी करूँगा और यहाँ पर मैं लिखूँगा ऐप डॉट यूज़ और फिर उसके अंदर यहाँ पर इसे मैं कर दूँगा पेस्ट और यहाँ पर इसे मैं कर दूँगा सेव। और एक बार हम लोग हमारे टर्मिनल पर चेक करेंगे तो हमारे टर्मिनल पर भी आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कोई एरर नहीं है, यहाँ पर Database कनेक्टेड लिखा आ चुका है। तो एक बार हम लोग चेक कर लेंगे कि यहाँ पर हम लोगों ने ये जो राउटर डॉट गेट लिखा है, ये सर्वर स्टार्ट राउटर, तो क्या ये वर्क करता है या नहीं, तो एक बार वो हम लोग चेक कर लेंगे। तो यहाँ पर हम लोग जाएंगे और यहाँ पर ये अभी तो दिख रहा है सर्वर स्टार्ट, लेकिन जैसे ही यहाँ पर इसे मैं करूँगा रिफ्रेश तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर एकदम अच्छे से लिखा आ चुका सर्वर स्टार्ट राउटर। मतलब कि हम लोगों ने हमारे राउटर के पेज पर जो कुछ भी डिफाइन किया वो एकदम अच्छे से हम लोगों को यहाँ पर क्या हुआ, मिल चुका है। तो ये काम हम लोगों ने यहाँ पर देख लिया, लेकिन हम लोगों को यहाँ पर ये सब नहीं करना, तो इसे यहाँ से मैं रिमूव करूँगा। तो हमें यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर हम लोगों को क्रिएट करनी होगी एक एपीआई, और वो एपीआई कौन सी होगी, तो वो होगी यूज़र को रजिस्ट्रेशन करने के लिए। और एपीआई क्रिएट करने से पहले यहाँ पर मैं एक बात बता दूँ कि हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, जो भी हमारे यूज़र का नेम और जो इमेज होगा उसका जो भी पाथ होगा वो हम लोग स्टोर करेंगे Database के अंदर, लेकिन हमारा एक्चुअल जो इमेज होगा वो स्टोर होगा हमारे इस सर्वर के अंदर। तो वो सब कुछ कैसे होगा वो आप लोगों को मैं दिखाता हूँ। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, जो भी इमेज होगा वो अपलोड हम लोग करेंगे तो वो एक फ़ाइल होगी। अगर हमें यहाँ पर Nodejs के अंदर फाइल अपलोडिंग करनी हो तो हम लोगों को यहाँ पर एक पैकेज को इंस्टॉल करना पड़ेगा और उस पैकेज का नेम होगा यहाँ पर ये multer. और ये multer क्या है, तो multer जो है वो क्या है पता है, Nodejs का एक मिडलवेयर है और वो क्या करेगा, हैंडल करेगा मल्टी पार्ट फॉर्म डेटा। और ये मल्टी पार्ट फॉर्म डेटा क्या है, मल्टी पार्ट फॉर्म डेटा मीन्स कि हम लोग क्या करवाएंगे, Frontend से एक यूज़र नेम सेंड करवाएंगे जो कि होगा यूज़र का बॉडी, और दूसरा जो होगा वो होगा इमेज का पाथ, और वो पाथ होगा हमारी एक फ़ाइल के अंदर। तो यहाँ पर जो multer होगा वो क्या करेगा, वो हैंडल करेगा हमारे मिडलवेयर फंक्शन बन के। तो यहाँ पर ये जो multer होगा वो क्या करेगा, हम लोग Frontend से जो मल्टीपार्ट फॉर्म डेटा जो पास करेंगे उसे हैंडल करेगा हमारा ये multer. तो इसलिए हम लोग यहाँ पर यूज़ करेंगे multer का। और ये multer का यूज़ हम लोग कैसे करना है वो भी आप लोगों को मैं एक्सप्लेन करता हूँ। तो सबसे पहले हम लोग जाएंगे यहाँ पर और यहाँ पर लिखेंगे एन पी एम आई, यहाँ पर होगा ये multer, और इसे हम लोग क्या कर लेंगे, इंस्टॉल कर लेंगे। तो यहाँ पर जाएंगे और यहाँ से इसे करेंगे कॉपी और टर्मिनल पर हम लोग करेंगे इसे थोड़ी देर के लिए क्लोज, और यहाँ पर हम लोग उसे कर लेंगे इंस्टॉल। यहाँ पर इसे कर दिया N P M I multer.
तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा multer एकदम अच्छे से इंस्टॉल हो चुका है। तो हम लोग हमारी ऐप को कर देंगे फिर से रिस्टार्ट। तो हमारी ऐप यहाँ पर फिर से स्टार्ट हो चुकी है, इसे हम लोग करेंगे क्लोज। तो हम लोगों को अब क्या करना होगा, तो हम लोगों को अब यहाँ पर उस multer को रिक्वायर करना होगा सबसे पहले। तो यहाँ पर मैं लिखूँगा कॉन्स्ट, यहाँ पर होगा ये multer और फिर यहाँ पर होगा रिक्वायर, यहाँ पर होगा ये रिक्वायर और लिखेंगे हम लोग यहाँ पर ये multer. और यहाँ पर multer काम कैसे करेगा, तो यहाँ पर मैं आप लोगों को नीचे दिखा देता हूँ कि सबसे पहले क्या करेंगे। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे कॉन्स्ट, यहाँ पर होगा ये अपलोड is equal to, यहाँ पर होगा ये multer और इस multer के अंदर यहाँ पर होगा ये करली ब्रेसेस और उसके अंदर हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, दो चीज़ डिफाइन करेंगे, जिसमें से सबसे पहली फील्ड होगी यहाँ पर स्टोरेज, और स्टोरेज के अंदर कॉलन करके यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर हम लोग लिखेंगे img config और यहाँ पर मैंने क्या किया, स्टोरेज के सामने लिख लिया img config और ये img config क्या है वो भी आपको एक्सप्लेन करूँगा। फिर यहाँ पर कॉमा करके एक और फील्ड होगी यहाँ पर और वो होगा यहाँ पर ये फाइल फिल्टर, तो उसके सामने यहाँ पर मैं दूंगा is image. तो यहाँ पर मैंने क्या किया, multer को इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पर हम लोगों ने multer को रिक्वायर कर लिया और रिक्वायर करने के बाद यहाँ पर मैंने क्या किया, एक वेरिएबल लिया कॉन्स्ट अपलोड और फिर यहाँ पर उसके सामने लिखा ये multer और फिर यहाँ पर हम लोगों ने क्या किया, दो फील्ड ऐड करी, एक तो थी स्टोरेज और एक थी फाइल फिल्टर। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, जब भी हमारा इमेज या कोई फाइल अपलोड करेंगे तो हम लोगों को यहाँ पर क्या करना होता है पता है, डिफाइन करना होता है कि हमारी जो फाइल्स होगी उसका नेम क्या होगा और हमारी फाइल हम लोग कहाँ पर स्टोर करने वाले हैं। तो ये सब कुछ हम लोगों को यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, डिफाइन करना पड़ेगा। और फाइल फिल्टर मतलब कि क्या, तो हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, हमारा जो भी फाइल होगा तो उसे हम लोग चेक करवाएंगे कि अगर हमारी फाइल यहाँ पर इमेज हुई तो ही हम लोग क्या करेंगे, उसे अपलोड करेंगे, वरना हम लोग उसे क्या करवाएंगे, एरर थ्रो करवाएंगे। तो ये इमेज कन्फिग और इज इमेज क्या है तो वो भी आपको बताता हूँ। तो यहाँ से इस इमेज कन्फिग को मैं करूँगा कॉपी और यहाँ पर ऊपर लिखूँगा मैं कॉन्स्ट, यहाँ पर होगा ये इमेज कन्फिग और यहाँ पर होगा ये multer डॉट, यहाँ पर होगा ये डिस्क स्टोरेज। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि हम लोगों को यहाँ पर डिफाइन करना पड़ेगा कि हम लोग हमारी फाइल का नेम क्या देंगे और उसे कहाँ पर हम लोग उसे स्टोर करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर उसे कहाँ स्टोर करने वाले हैं वो लिख लेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर होगा ये डेस्टिनेशन और डेस्टिनेशन के बाद यहाँ पर कॉलन करके हमें लिखना पड़ेगा इसके अंदर रिक्वेस्ट, कॉमा फाइल कॉमा यहाँ पर होगा ये कॉल बैक, यहाँ पर होगा ये कॉल बैक और ये होगा यहाँ पर हमारा फैट एरो फंक्शन। और यहाँ पर हम लोग लिखेंगे कॉल बैक के अंदर, यहाँ पर होगा ये कॉल बैक जिसमें से सबसे पहली फील्ड होगी यहाँ पर ये नल, फिर यहाँ पर हम लोग देंगे कॉमा और यहाँ पर लिखेंगे डबल कोट्स के अंदर डॉट फॉरवर्ड स्लैश, यहाँ पर होगा ये अपलोड्स। तो यहाँ पर मैंने क्या किया, एक वेरिएबल लिया इमेज कन्फिग जो कि यहाँ पर मैंने स्टोरेज के सामने ऐड किया था। तो इमेज कन्फिग के सामने मैंने लिखा multer डॉट डिस्क स्टोरेज, जिसमें सबसे पहले हम लोगों को एक डेस्टिनेशन बताना होता है कि हम लोग हमारा जो इमेज का जो फाइल होगा वो हम लोग कहाँ पर स्टोर करेंगे। तो मैंने जैसा कि आप लोगों को बताया कि हम लोग क्या करेंगे, इमेज का पाथ जो होगा वो Database के अंदर स्टोर करेंगे, लेकिन एक्चुअल जो इमेज होगी वो होगी हमारे सर्वर के अंदर। तो सर्वर के अंदर हम लोग कहाँ पर स्टोर करेंगे, तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, सर्वर के अंदर एक फोल्डर क्रिएट कर लेंगे और उस फोल्डर का नेम होगा यहाँ पर ये अपलोड्स। तो यहाँ पर मैंने एक अपलोड्स फोल्डर क्रिएट कर लिया। तो यहाँ पर मैंने डेस्टिनेशन के अंदर वही लिखा कि हमारा जो डेस्टिनेशन होगा वो होगा हमारा डॉट फॉरवर्ड स्लैश अपलोड्स वाला ये फोल्डर। तो यहाँ पर हम लोगों ने क्या किया, डेस्टिनेशन यहाँ पर इमेज का हम लोगों ने सेट कर दिया। और अब हमारे उस इमेज का यहाँ पर एक्चुअल फाइल नेम कौन सा होगा, तो वो फाइल नेम हम लोगों को यहाँ पर देना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं लिखूँगा फाइल नेम, फिर यहाँ पर भी सेम वही काम करेंगे ऊपर के जैसा रिक्वेस्ट, फिर यहाँ पर होगा रिक्वेस्ट के बाद ये फाइल, और फिर यहाँ पर भी होगा ये कॉल बैक, और यहाँ पर भी होगा ये फैट एरो फंक्शन, और यहाँ पर भी लिखेंगे कॉल बैक, जिसमें से सबसे पहले यहाँ पर होगा ये नल, और फिर हम लोगों को यहाँ पर हमारी फाइल नेम देनी होगी। तो फाइल नेम हम लोग यहाँ पर खुद से सेट करेंगे। तो हमारी फाइल नेम हम लोग किस तरह से सेट करेंगे, तो यहाँ पर मैंने लिखा बैक टिक, और बैक टिक के अंदर यहाँ पर मैं लिखूँगा इमेज, फिर उसके बाद दूंगा यहाँ पर ये हाइफन, और फिर यहाँ पर करली ब्रेसेस के आगे करूँगा ये डॉलर, और यहाँ पर हमारी फाइल का नेम किस तरह से क्रिएट होगा, तो सबसे पहले होगा यहाँ पर हमारी फाइल का नेम इमेज, फिर उसके बाद यहाँ पर हम लोग लिखेंगे डेट डॉट नाउ, यहाँ पर हम लोग क्रिएट करेंगे डेट डॉट नाउ, और फिर यहाँ पर बाजू में लिखेंगे इसे डॉट, और फिर यहाँ पर क्रिएट करेंगे एक और करली ब्रेसेस, और उसके आगे होगा ये डॉलर, और उसके अंदर लिखेंगे यहाँ पर हम लोग फाइल डॉट फाइल डॉट यहाँ पर होगा ये ओरिजिनल नेम। तो आप लोगों को मैं एक्सप्लेन करता हूँ कि यहाँ पर ये मैंने क्या किया। सबसे पहले यहाँ पर हम लोगों ने एक डेस्टिनेशन सेट कर दिया और वो डेस्टिनेशन था हमारा ये अपलोड वाला फोल्डर। फिर उसके बाद यहाँ पर हम लोगों को एक फाइल नेम सेट करना होगा कि जो हमारे अपलोड फोल्डर के अंदर होगा, तो वो फाइल नेम क्या होगा, तो फाइल नेम यहाँ पर क्रिएट होगा जिसमें सबसे पहले होगा ये इमेज, फिर होगा ये करंट डेट, और फिर यहाँ पर हमारी जो फाइल का जो नेम होगा ओरिजिनल नेम, वो यहाँ पर मैंने क्या कर दिया, सेट कर दिया।
तो यहाँ पर ये जो अपलोड के अंदर जो स्टोरेज जो था फील्ड, उसके सामने यहाँ पर ये मैंने इमेज कॉन्फ़िग लिखा, वो एकदम अच्छे से यहाँ पर हम लोगों ने देख लिया कि हमारा डेस्टिनेशन कौन सा होगा और फिर हमारी फाइल का नेम कौन सा होगा। और यहाँ पर दूसरी फील्ड थी फाइल फिल्टर, तो इस, इस इमेज को यहाँ पर करेंगे कॉपी और यहाँ पर हम लोग लिख लेंगे, यहाँ पर होगा IMG filter और ठीक उसी तरह ऊपर भी हम लोग यहाँ पर कमेंट करके लिख लेंगे IMG storage path और यहाँ पर IMG filter के नीचे हम लोग लिखेंगे कॉन्स्ट, यहाँ पर होगा ये is image और यहाँ पर हम लोग लिखेंगे स्मॉल ब्रैकेट के अंदर रिक्वेस्ट, फिर यहाँ पर भी होगा ये फाइल और यहाँ पर होगा ये कॉल बैक फंक्शन और फिर यहाँ पर ये फैट एरो। तो यहाँ पर हम लोग कंडीशन लगाएंगे इफ यहाँ पर फाइल डॉट, यहाँ पर हम लोग लिखेंगे file dot M I M E type dot, यहाँ पर होगा ये स्टार्ट विथ और उसके अंदर होगा यहाँ पर डबल कोट्स के अंदर IMG। तो यहाँ पर ये मैंने क्या किया, तो यहाँ पर मैंने लिखा सबसे पहले तो कॉन्स्ट is image, फिर यहाँ पर रिक्वेस्ट फाइल कॉल बैक और यहाँ पर हम लोगों ने कंडीशन सेट कर दी अगर file dot M I M E type starts with image, मतलब कि हमारा जो भी इमेज का जो टाइप होगा वो स्टार्ट होगा इमेज से, तो ही हम लोग क्या करवाएंगे यहाँ पर, तो ही हम लोग यहाँ पर करवाएंगे क्या, तो सबसे पहले यहाँ पर होगा ये नल और यहाँ पर होगा ये ट्रू, मतलब कि अगर हमारी फाइल का जो M I M E type image से स्टार्ट हुआ तो ही हम लोग यहाँ से ट्रू रिटर्न करवाएंगे। अगर यहाँ पर एल्स यहाँ पर इमेज से स्टार्ट नहीं हुआ तो यहाँ पर हम लोग क्या करवाएंगे, एक एरर थ्रो करवाएंगे। तो यहाँ पर लिखेंगे न्यू, यहाँ पर होगा ये एरर और यहाँ पर हम लोग लिखेंगे ओनली, यहाँ पर लिखेंगे image is allow, only image is allow. तो यहाँ पर हम लोगों ने क्या किया, कंडीशन लगा दी कि हमारी file dot M I M E type starts with image, अगर इमेज से स्टार्ट होता है हमारी फाइल का टाइप तो ही हम लोग यहाँ पर क्या करवाएंगे, उसे ट्रू करवाएंगे। एल्स में यहाँ पर हम लोग क्या करवाएंगे, उसे एरर थ्रो करवाएंगे। तो यहाँ पर मैंने जो लिखा था कॉन्स्ट अपलोड के यहाँ पर सामने ये multer, तो उसके अंदर था एक स्टोरेज और फिर था यहाँ पर ये इमेज कॉन्फ़िग और नीचे था फाइल फिल्टर और उसके सामने था is image. तो यहाँ पर हम लोगों ने इमेज कॉन्फ़िग और ये is image define कर दिया। और एक और बार मैं एक्सप्लेन करता हूँ कि यहाँ पर हम लोगों ने क्या किया। तो सबसे पहले हम लोगों ने multer को इंस्टॉल किया और multer जो है वो क्या करेगा, वो एक हमारे मिडलवेयर की तरह काम करेगा और multer जो है वो मल्टी पार्ट फॉर्म डेटा को हैंडल करेगा। मतलब कि हम लोग Frontend से जो multi part form data send करेंगे Backend के अंदर, तो उसे हैंडल करने के लिए हम लोग यहाँ पर यूज़ करेंगे multer का।
और multer का यूज़ हम लोग करेंगे हमारी फाइल को क्या करने के लिए, स्टोर करने के लिए। तो इसीलिए यहाँ पर हम लोगों ने यूज़ किया multer का, जिसमें से हम लोगों ने यहाँ पर डिफाइन किया सबसे पहले तो स्टोरेज और फाइल फिल्टर। स्टोरेज के अंदर हम लोगों ने क्या किया, तो यहाँ पर हम लोगों ने एक डेस्टिनेशन सेट कर दिया कि कौन से डेस्टिनेशन पर हम लोग हमारे इमेज की फाइल अपलोड करेंगे और उस फाइल का नेम क्या होगा। तो यहाँ पर हम लोगों ने ये क्या कर दिया, डिफाइन किया और फिर उसके बाद एक फिल्टर लगाया कि अगर हमारी file dot M I M A type image से स्टार्ट होगा तो ही हम लोग क्या करवाएंगे, ट्रू रिटर्न करवाएंगे। अगर यहाँ पर उसका टाइप इमेज के अलावा कोई और हुआ तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, इसे एरर थ्रो करवा देंगे। तो यहाँ पर हम लोगों ने ये इमेज कन्फिग और is image वाला जो काम जो है वो एकदम अच्छे से देख लिया। और मैंने जैसा कि आप लोगों को बताया कि multer जो है वो क्या है, एक मिडलवेयर है। तो मिडलवेयर फंक्शन किस तरह से काम करता है वो भी आप लोगों को यहाँ पर मैं एक्सप्लेन करता हूँ। तो यहाँ पर हम लोग नीचे लिखेंगे, यहाँ पर लिखेंगे यूज़र रजिस्टर, तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे राउटर डॉट, यहाँ पर होगा राउटर डॉट पोस्ट और यहाँ पर हम लोग उसे एक पाथ देंगे और ये पाथ होगा हमारा रजिस्टर। तो यहाँ पर हम लोग को लिखेंगे राउटर डॉट पोस्ट रजिस्टर, फिर यहाँ पर होगा ये कॉमा, फिर यहाँ पर होगा ये रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स और यहाँ पर होगा ये फैट एरो फंक्शन। तो जब भी हम लोग यहाँ पर पोस्ट रिक्वेस्ट क्रिएट करेंगे तो हम लोग क्या करते थे, नॉर्मली इस तरह से यहाँ पर हम लोग क्रिएट करेंगे लाइक राउटर डॉट पोस्ट, फिर यहाँ पर हो गई रजिस्टर। It means कि Frontend से अगर कोई यूज़र फॉर्म सबमिट करेगा तो यहाँ पर ये रजिस्टर वाली एपीआई कॉल होगी। और अगर हम लोग यहाँ पर लिखेंगे कंसोल डॉट लॉग में रिक्वेस्ट डॉट बॉडी, तो हम लोगों को यहाँ पर ये आउटपुट मिल जाता था। तो यहाँ पर भी वही होगा, लेकिन अभी मैंने आप लोगों को बताया कि हम लोग यहाँ पर यूज़ करेंगे multer का, और multer जो है वो एक मिडलवेयर होगा और जो कि हैंडल करेगा मल्टीपार्ट फॉर्म डेटा। और मैं आपको बता दूं कि जब भी बात आती है मिडलवेयर की, तो मिडलवेयर को हम लोग कहाँ पर डिफाइन करेंगे, तो मिडलवेयर को हम लोग डिफाइन करेंगे हमारा ये पाथ और यहाँ पर ये जो रिक्वेस्ट और रिस्पॉन्स लिखा, इन दोनों के बीच में यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, क्रिएट करेंगे हमारे मिडलवेयर को। तो यहाँ पर मैं दूंगा एक और कोमा और यहाँ पर बीच में मैं लिखूंगा, यहाँ से इस अपलोड को करूँगा कॉपी, यहाँ पर इसे कर दूंगा मैं पेस्ट और लिखूंगा यहाँ पर अपलोड डॉट, यहाँ पर होगा ये सिंगल और उसके अंदर हम लोग क्या करेंगे, एक नेम देंगे और यहाँ पर हम लोग देंगे इसे फ़ोटो। और यहाँ पर मैंने क्या किया, तो यहाँ पर मैंने डिफाइन कर दिया हमारा ये multer वाला मिडलवेयर। और मिडलवेयर कहाँ पर होता है, हमारे पाथ के बाद, और यहाँ पर ये जो रिक्वेस्ट और रिस्पॉन्स लिखा है उससे पहले। और यहाँ पर मैंने लिखा अपलोड डॉट सिंगल, यहाँ पर होगा ये फ़ोटो। और यहाँ पर मैंने सिंगल इसलिए लिखा क्योंकि हम लोग क्या करवाएंगे, एक यूज़र के साथ एक ही इमेज को अपलोड करवाएंगे। अगर यहाँ पर मल्टीपल डेटा होता तो यहाँ पर मैं लिखता अपलोड डॉट एरे, लेकिन यहाँ पर अभी एक यूज़र के साथ एक ही इमेज है तो यहाँ पर मैंने लिखा अपलोड डॉट सिंगल।
तो अब ये वर्क कैसे करेगा तो वो आपको मैं एक्सप्लेन करता हूँ। तो सबसे पहले क्या होगा कि जब भी यूज़र यूज़र नेम और फिर यहाँ पर वो एक इमेज ऐड करेगा और सबमिट बटन के ऊपर क्लिक करेगा तो यहाँ पर सबसे पहले ये वाली एपीआई कॉल होगी रजिस्टर वाली। फिर जब भी ये एपीआई कॉल होगी तब यहाँ पर ये वर्क करेगा अपलोड डॉट सिंगल। फिर उससे होगा क्या कि अपलोड डॉट सिंगल में आने के बाद यहाँ पर ये चेक करेगा कि जो भी हमारी फाइल थी जो हम लोगों ने Frontend से शेयर करी थी उस फाइल का नेम क्या फ़ोटो है। तो अगर मैं आपको बता दूं कि हम लोगों ने क्या किया था, Frontend पर यूज़र नेम का नेम लिखा था एफ नेम और जो इमेज जो था उसका नेम लिखा था फ़ोटो। तो वो जो नेम लिखा था हम लोगों ने फ़ोटो, वो यहाँ से क्या होगा, मैच होगा। और जैसे ही यहाँ पर ये मैच हो जाता है तब क्या होगा, यहाँ पर ये इमेज कॉन्फ़िग वाला कॉल होगा और यहाँ पर हमारा जो डेस्टिनेशन लिखा है हम लोगों ने अपलोड, तो यहाँ पर इस अपलोड फोल्डर के अंदर क्या होगा, हमारा जो इमेज जो Frontend से हम लोग सेंड करेंगे वो यहाँ पर इस अपलोड के अंदर क्या हो जाएगा, स्टोर हो जाएगा। और जैसे ही वो स्टोर हो जाए फिर यहाँ पर हमारा ये जो रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स वाला जो काम जो है वो क्या होगा, यहाँ पर आगे स्टार्ट होने वाला है। तो वो यही होता है यहाँ पर ये मिडलवेयर का वर्क कि रजिस्टर पाथ के बाद और रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स से पहले यहाँ पर क्या होने वाला है, अपलोड्स के अंदर हम लोग हमारे इमेज की जो फाइल्स होंगी उससे क्या करेंगे, अपलोड करेंगे और जो एक्चुअल डेटा होगा वो हम लोग स्टोर करेंगे हमारे Database के अंदर। तो वो हम लोगों को कहाँ से मिलेगा, तो वो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे। यहाँ पर होगा कॉन्स्ट, यहाँ पर मैं कर लूँगा इसे कर्ली ब्रेसेस के अंदर, यहाँ पर लिखूंगा मैं फाइल नेम। आप लोग यहाँ पर सिंपल फाइल नेम भी लिख सकते हैं और यहाँ पर अगर आप लोगों ने फाइल नेम लिखा है तो आप लोगों को लिखना पड़ेगा रिक्वेस्ट डॉट फाइल डॉट, यहाँ पर होगा फाइल नेम, लेकिन यहाँ पर मैंने ऑलरेडी उसे कर्ली ब्रेसेस के अंदर लिखा है इसलिए यहाँ पर मैं लिखूंगा कॉन्स्ट, यहाँ पर होगा फाइल नेम और उसके सामने होगा रिक्वेस्ट डॉट फाइल और फिर यहाँ पर हम लोग बॉडी भी पास करेंगे यूज़र नेम, तो यहाँ पर लिखूंगा मैं कॉन्स्ट एफ नेम और यहाँ पर होगा रिक्वेस्ट डॉट बॉडी और यहाँ पर इसे मैं करूँगा सेव। तो यहाँ पर नीचे हम लोग लिखेंगे, यहाँ पर होगा इफ, यहाँ पर होगा नॉट एफ नेम और यहाँ पर हम लोग लिखेंगे और सिंबल और यहाँ पर करेंगे नॉट, यहाँ पर होगा ये फाइल नेम। तो यहाँ पर हम लोग क्या करवाएंगे, एरर थ्रो करवाएंगे। तो यहाँ पर मैं लिखूंगा रिस्पॉन्स डॉट स्टेटस, स्टेटस होगा यहाँ पर ये 401 डॉट, यहाँ पर होगा जेसन और यहाँ पर भी कर्ली ब्रेसेस के अंदर हम लोग सेंड करेंगे हमारे स्टेटस को। तो यहाँ पर भी हम लोग लिखेंगे स्टेटस 401 कॉमा, यहाँ पर होगा ये एरर और इसे यहाँ पर मैं कर दूंगा सेव। और यहाँ पर हम लोगों ने क्या किया, तो हम लोगों ने रजिस्टर पाथ पर रिक्वेस्ट किया Frontend से, फिर यहाँ पर upload dot single photo, it means कि यहाँ पर अपलोड फोल्डर के अंदर एक इमेज अपलोड होगा। और फिर यहाँ पर हम लोग क्या करवाएंगे, फाइल नेम गेट करवाएंगे और बॉडी से यूज़र नेम गेट करवाएंगे और चेक करेंगे कि क्या यूज़र ने एंटर किया है। अगर यूज़र ने एंटर नहीं किया होगा तो यहाँ से हम लोग क्या करवाएंगे, उसे स्टेटस कोड 401 सेंड कर देंगे। और यहाँ पर एक एरर लिखा है, उसकी जगह पर एक काम करेंगे, यहाँ पर हम लोग लिखेंगे मैसेज और मैसेज के अंदर हम लोग लिख लेंगे फिल ऑल the data और यहाँ पर इसे मैं करूँगा सेव। तो यहाँ पर अगर कुछ एंटर नहीं किया होगा तो एरर थ्रो करवाएंगे, और अगर यहाँ पर यूज़र ने दोनों फील्ड एंटर करी होगी तब यहाँ पर हम लोग लिखेंगे ट्राई और कैच ब्लॉक। और यहाँ पर ये जो ट्राई ब्लॉक लिखा है उसके अंदर हम लोग क्या करेंगे, तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे const user data is equal to, हम लोगों ने यहाँ पर लिखा कॉन्स्ट यूज़र डेटा, और अब हम लोग यहाँ पर ये एफ नेम और ये जो फाइल नेम लिखा है उन दोनों के वैल्यू को हम लोग क्या करवाएंगे, स्टोर करवाएंगे हमारे Database के अंदर। और वहाँ पर स्टोर करने के लिए हम लोगों को यहाँ पर हमारा कलेक्शन चाहिए, क्योंकि कलेक्शन के बिना हम लोग क्या करेंगे, उसे ऐड ही नहीं कर पाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर ऊपर जाऊँगा मैं और यहाँ पर मैं लिखूँगा कॉन्स्ट और हमारा कलेक्शन कौन सा होगा, तो यहाँ पर इस यूज़र स्कीमा के अंदर हम लोगों ने जो एक्सपोर्ट किया था ये यूज़र, तो ये होगा हमारा कलेक्शन। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे यूज़र्स और यहाँ पर हम लोग उसे क्या करवाएंगे, रिक्वायर करवाएंगे। और यहाँ पर होगा हमारे उस मॉडल के अंदर से, यहाँ पर था यूज़र स्कीमा और इसे यहाँ पर मैं करूँगा सेव। तो इस यूज़र्स को यहाँ से मैं करूँगा कॉपी और यहाँ पर मैं लिखूँगा कॉन्स्ट यूज़र डेटा, फिर यहाँ पर होगा ये न्यू, उसके अंदर होगा यहाँ पर ये यूज़र्स, और यूज़र्स के अंदर हम लोगों को अब क्या करना होगा, लिखना पड़ेगा कर्ली ब्रेसेस। और यहाँ पर हम लोग अब करेंगे क्या, तो यहाँ पर सबसे पहले मैं लिख लूँगा यहाँ से हमारी फील्ड को, मतलब कि यहाँ पर ये जो F name, I M G path और जो डेट लिखा है, इन तीनों फील्ड की वैल्यू को हम लोग क्या करवाएंगे, सेट करवाएंगे जो भी यूज़र Frontend से हम लोगों को सेंड करेगा। तो सबसे पहले यहाँ से इसे मैं कर लूँगा कॉपी, तो यहाँ पर होगा ये एफ नेम और फिर यहाँ पर होगा ये कॉलन, फिर यहाँ पर इसे अभी के लिए मैं एम्प्टी रखूँगा और यहाँ पर करूँगा कोमा, और फिर यहाँ पर इस इमेज पाथ को करूँगा मैं कॉपी और यहाँ पर इसे करूँगा पेस्ट, तो उसकी भी वैल्यू को यहाँ पर अभी मैं रखूँगा एम्प्टी। और फिर उसके बाद यहाँ पर था एक डेट, तो यहाँ पर मैं लिख लूँगा डेट। तो यहाँ पर ये मैंने क्या किया, तो यहाँ पर मैंने लिख लिया कॉन्स्ट यूज़र डेटा, फिर यहाँ पर लिखा यूज़र्स, मतलब कि ये जो F name, I M G path और डेट लिखा जो हमारा कलेक्शन की फील्ड थी, तो उसके सामने हम लोगों को जो यूज़र सेंड करेगा Frontend से वो वैल्यू को सेट करवाना है। तो यूज़र ने सबसे पहले क्या सेट करवाया है, एफ नेम, तो इस एफ नेम को कॉपी करूँगा और यहाँ पर उसके सामने कर दूंगा पेस्ट। और फिर उसके बाद था फाइल नेम, तो इस फाइल नेम को कॉपी करूँगा और इमेज पाथ के अंदर कर दूंगा मैं पेस्ट।
एंड फाइनली यहाँ पर होगा एक डेट फील्ड। तो हम लोग यहाँ पर डेट को कैसे ऐड करेंगे, तो हम लोग यहाँ पर नॉर्मली जावास्क्रिप्ट की जो डेट होता है, डेट फंक्शन न्यू डेट, तो उससे कर सकते हैं, लेकिन हम लोग यहाँ पर यूज़ करेंगे मोमेंट का, और मोमेंट डॉट जे एस का हम लोग यहाँ पर यूज़ करेंगे। और ये मोमेंट डॉट जे एस क्या करेगा, तो मोमेंट डॉट जे एस के हेल्प से हम लोग क्या करवाएंगे, उसे एक फॉर्मेट के अंदर हमारे डेट को स्टोर करवाएंगे Database के अंदर। तो हम लोग जाएंगे यहाँ पर और लिखेंगे यहाँ पर npm i, यहाँ पर होगा ये मोमेंट, और यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, इसके अंदर जाएंगे और यहाँ से हम लोग क्या कर लेंगे, इसे कर लेंगे कॉपी, और यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, अभी के लिए इसे कर देंगे क्लोज, और यहाँ पर इसे कर लेंगे इंस्टॉल npm i moment. तो यहाँ पर ये इंस्टॉल हो चुका है, तो हम लोग हमारी ऐप को कर देंगे फिर से रिस्टार्ट। और यहाँ पर मैंने क्या किया, आप लोगों को इंस्टॉल करवा दिया मोमेंट को, तो उसे भी हम लोगों को रिक्वायर करना पड़ेगा। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे const moment is equal to, यहाँ पर होगा ये रिक्वायर, और यहाँ पर हम लोग लिखेंगे ये मोमेंट, और इस मोमेंट को यहाँ से मैं करूँगा कॉपी, और यहाँ पर नीचे मैं जाऊँगा और यहाँ पर ट्राई ब्लॉक के ऊपर ही मैं लिखूँगा एक वेरिएबल, और उस वेरिएबल का नेम होगा यहाँ पर ये कॉन्स्ट डेट, और डेट इज इक्वल टू यहाँ पर मैं लिखूँगा ये मोमेंट, और फिर मोमेंट के अंदर हम लोग देंगे यहाँ पर न्यू डेट, और न्यू डेट देने के बाद यहाँ पर हम लोग देंगे उसके बाद यहाँ पर एक फॉर्मेट, तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे न्यू डेट के बाद एक फॉर्मेट, और हम लोगों को कौन से फॉर्मेट में यहाँ पर डेटा चाहिए हमारी डेट का, तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे ईयर। हम लोगों को सबसे पहले यहाँ पर चाहिए ईयर, फिर उसके बाद यहाँ पर चाहिए हम लोगों को ये मंथ, और फिर उसके बाद हम लोगों को यहाँ पर चाहिए डेट। तो यहाँ पर हम लोगों ने मोमेंट का यूज़ किया है, इस जिससे कि क्या होगा कि जब भी यूज़र हम लोग क्या करेंगे, क्रिएट करेंगे, उस टाइम पर जो भी डेट होगा वो इस फॉर्म में कन्वर्ट होगा, और इस फॉर्म में कन्वर्ट होने के बाद वो डेट क्या होगा, यहाँ से हम लोग इसे करेंगे कॉपी और यहाँ पर इसे कर देंगे पेस्ट, जिससे कि क्या होगा कि ये जो करंट डेट होगा वो हमारे Database के अंदर क्या हो जाएगा, स्टोर हो जाएगा। तो इसलिए हम लोगों ने यहाँ पर मोमेंट का यूज़ किया, क्योंकि हम लोग यहाँ पर एक प्रॉपर फॉर्मेट के अंदर उसे सेट कर सकते हैं। और अगर आप लोगों को मोमेंट के बारे में और भी जानना हो तो आप लोग उसकी जो डॉक्यूमेंटेशन है वो पूरी रीड कर सकते हैं। और अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं मोमेंट के ऊपर एक वीडियो बनाऊँ तो आप लोग नीचे कमेंट में मुझे बता सकते हैं। तो अभी के लिए हम लोगों ने यहाँ पर ये मोमेंट के हेल्प से ये डेट फॉर्मेट को यहाँ पर सेट कर दिया। यहाँ पर भी मैंने डेट लिख लिया।
तो यहाँ पर मैंने क्या किया, एक और बार मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करता हूँ। यहाँ पर सबसे पहले हम लोगों ने फाइल को अपलोड किया अपलोड्स फोल्डर के अंदर, फिर यहाँ पर चेक किया फाइल नेम और एफ नेम। अगर यहाँ पर ये फाइल नेम और एफ नेम यहाँ पर नहीं होंगे तो एरर थ्रो करवाएंगे, और अगर यहाँ पर इन दोनों को वैल्यू होगी तो सबसे पहले डेट क्रिएट करेंगे, और डेट क्रिएट करने के बाद हमारा जो कलेक्शन जो था यूज़र्स उसके अंदर यहाँ पर उसकी वैल्यू को क्या करवाएंगे, सेट करवाएंगे। तो यहाँ पर मैं नीचे लिखूँगा, यहाँ पर होगा ये कॉन्स्ट, फिर यहाँ पर होगा हमारा फाइनल डेटा, और यहाँ पर हम लोग लिखेंगे अवेट, क्योंकि हम लोगों ने यहाँ पर ये असिंक फंक्शन यूज़ किया है। तो यहाँ पर हम लोगों को रिक्वेस्ट और रिस्पॉन्स के आगे लिखना पड़ेगा ये असिंक, तभी हम लोग अवेट का यूज़ कर पाएंगे। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे अवेट, और यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, तो यहाँ पर लिखेंगे यूज़र्स डेटा जो यहाँ पर हम लोगों ने क्रिएट किया, और यूज़र्स डेटा डॉट यहाँ पर हम लोग उसे कर देंगे सेव, और यहाँ पर हम लोगों को इस सेव मेथड को कॉल करना पड़ेगा, तभी जाके ये जो डेटा जो है वो हमारे कलेक्शन के अंदर क्या होगा, स्टोर होगा। तो यहाँ पर हम लोगों ने हमारा जो यूज़र का जो डेटा रजिस्ट्रेशन का जो काम जो था वो कंप्लीट कर लिया। आई I mean mean, हम लोगों ने उसकी एपीआई को क्रिएट कर लिया, यहाँ से यूज़र डेटा ऐड किया और यहाँ पर सेव कर दिया। और यहाँ पर भी हम लोग एक रिस्पॉन्स को सेंड करवाएंगे, रिस्पॉन्स डॉट स्टेटस, यहाँ पर होगा ये 201 डॉट जेसन, और जेसन के अंदर भी करली ब्रेसेस के अंदर हम लोग लिख लेंगे स्टेटस को। तो यहाँ पर होगा ये स्टेटस 201 कॉमा, उसके बाद यहाँ पर हम लोग देंगे उसे फाइनल डेटा, और यहाँ पर हम लोग इसे करेंगे सेव। और यहाँ पर ऊपर जो एरर थी उसे यहाँ से मैं कर लूँगा कॉपी, और यहाँ पर नीचे कर दूँगा मैं पेस्ट, और यहाँ पर भी हम लोग क्या करेंगे, इसे रिमूव कर देंगे इस मैसेज को, और यहाँ पर हम लोग लिख लेंगे ये एरर, और इसे यहाँ पर मैं करूँगा सेव। तो फाइनली हम लोगों ने हमारी जो रजिस्टर की जो एपीआई जो थी वो एकदम अच्छे से कंप्लीट कर ली। हम लोगों ने यहाँ पर सबसे पहले multer को यहाँ पर रिक्वायर किया, फिर उसका डेस्टिनेशन और फाइल नेम सेट करवा दिया। फिर उसके बाद यहाँ पर हम लोगों ने फ़िल्टर लगाया कि अगर M I M E type image से स्टार्ट हुआ हो तो ही हमारा इमेज यहाँ पर अपलोड करो, वरना एरर थ्रो कर दो। एंड फाइनली multer जो मिडलवेयर है उसका यूज़ कैसे यहाँ पर करना है वो भी आप लोगों को मैंने दिखा दिया। और फिर जो भी Frontend से फाइल और यहाँ पर जो यूज़र नेम मिलेगा उसे हम लोग वैलिडेट करवाएंगे, और वैलिडेट करवाने के बाद उसे हम लोग हमारे Database के अंदर स्टोर करके यहाँ पर सेव करवा देंगे। और जैसे ही ये सेव हो जाता है तो हम लोग यहाँ से एक सक्सेस रिस्पॉन्स क्या करवाएंगे, हमारे Frontend पर सेट करवा देंगे। तो यहाँ पर हम लोगों ने ये काम एकदम अच्छे से देख लिया। और हम लोग अब जाएंगे हमारे Frontend के पार्ट पर, और वहाँ से क्या करेंगे, एक डेटा सेंड करेंगे हमारे Backend के अंदर, और हम लोग चेक कर लेंगे हमारे Database के अंदर कि क्या डेटा हम लोगों को मिलता है या नहीं। लेकिन उससे पहले यहाँ पर हम लोग फिर से जाएंगे ऐप डॉट जे एस के पेज पर, और मैंने आप लोगों को वीडियो के स्टार्टिंग में ही एक पैकेज इंस्टॉल करवाया था कोर्स, तो यहाँ पर हम लोग उसे रिक्वायर कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ कॉन्स्ट, यहाँ पर होगा ये कोर्स, और यहाँ पर इसे मैं करूँगा रिक्वायर, और यहाँ पर होगा ये कोर्स। और कोर्स को हम लोग यहाँ पर इसलिए रिक्वायर करेंगे क्योंकि हमारा जो Frontend का जो पार्ट होगा वो होगा रन 3000 या फिर 3001 पोर्ट पर। हमारा Backend यहाँ पर रन होगा 8005 पोर्ट पर, मतलब कि Frontend और Backend दोनों का जो पोर्ट नंबर है वो डिफरेंट है, जिससे कि क्या होगा यहाँ पर ये एरर थ्रो करेगा कोर्स की, it means कि क्रॉस ओरिजिन रिसोर्स शेयरिंग। तो यहाँ पर ये एरर हम लोगों को थ्रो ना करे इसलिए हम लोग यहाँ पर यूज़ करेंगे कोर्स का। तो यहाँ से इसे मैं करूँगा कॉपी और यहाँ पर लिखूँगा ऐप डॉट यूज़, फिर यहाँ पर भी होगा ये कोर्स और इसे यहाँ पर मैं करूँगा सेव। और हमारा Frontend से जो डेटा आएगा वो जेसन के फॉर्म में भी होगा। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे ऐप डॉट यूज़, यहाँ पर होगा एक्सप्रेस डॉट जेसन और यहाँ पर मैंने इसे क्रिएट कर लिया एक्सप्रेस डॉट जेसन। और यहाँ पर मैंने आप लोगों को दिखाया कि हम लोग क्या करेंगे, सर्वर के अंदर एक अपलोड फोल्डर के अंदर हमारे इमेज की फाइल को क्या करेंगे, अपलोड करेंगे। तो अगर हम लोगों को यहाँ पर ये जो अपलोड फोल्डर के अंदर जो भी फाइल हम लोग अपलोड करेंगे अगर उसे एक्सेस करना हो तो हम लोग किस तरह से करेंगे, तो उसे एक्सेस करने के लिए यहाँ पर हम लोग लिखेंगे नीचे, यहाँ पर होगा ऐप डॉट यूज़ और फिर यहाँ पर हम लोग उसे देंगे एक पाथ, यहाँ पर होगा ये अपलोड्स और अपलोड्स डॉट, यहाँ पर मैं इसे लिखूँगा एक्सप्रेस डॉट, यहाँ पर होगा ये स्टेटिक और फिर यहाँ पर होगा ये डॉट फॉरवर्ड स्लैश अपलोड्स। और यहाँ पर ये मैंने क्या किया, यहाँ पर मैंने लिखा ऐप डॉट यूज़ अपलोड्स और फिर यहाँ पर मैंने लिखा express dot static dot forward slash uploads. इसका मतलब ये है कि जब भी कोई यूज़र हमारे इस अपलोड्स वाले पाथ पर कॉल करेगा तब हम लोग क्या करवाएंगे, एक्सप्रेस डॉट स्टेटिक, मतलब कि हमारा ये जो अपलोड फोल्डर के अंदर जो भी होगा उसे हम लोग क्या करवाएंगे, शो करवाएंगे। मतलब कि जब भी कोई यूज़र लोकल होस्ट 8005 और फिर 8005 के बाद अगर अपलोड्स लिखेगा और अपलोड्स लिखेगा तो हम लोग क्या करवाएंगे, उसे हमारा यहाँ पर ये जो सर्वर के अंदर जो अपलोड फोल्डर क्रिएट किया वो फोल्डर हम लोग क्या करवाएंगे, उसे शो करवाएंगे। तो यहाँ पर इसलिए मैंने उसे एक्सप्रेस डॉट स्टेटिक के हेल्प से यहाँ पर मैंने क्या कर लिया, उसे ज्वाइन कर लिया ऐप डॉट यूज़ अपलोड्स। और जब भी यूज़र उसे चेक करना चाहेगा तो डॉट फॉरवर्ड स्लैश अपलोड के हेल्प से उसे क्या करेगा, शो कर सकेगा।
तो यहाँ पर इसे मैं कर देता हूँ क्लोज। तो यहाँ पर हम लोगों ने क्या किया, कोर्स मॉड्यूल को यहाँ पर हम लोगों ने यूज़ किया, फिर एक्सप्रेस डॉट जेसन, फिर राउटर एंड फाइनली अपलोड्स को भी यहाँ पर एकदम अच्छे से देख लिया। और राउटर के पेज पर भी हम लोगों ने यहाँ पर ये सारा आईएमजी स्टोरेज पाथ, फिल्टर और जो रजिस्ट्रेशन वाला जो पूरा एपीआई जो था वो एकदम अच्छे से कंप्लीट कर लिया। तो हम लोग अब जाएंगे Frontend के पार्ट पर, हमारे रजिस्टर्ड वाले पेज पर, और वहाँ से क्या करेंगे, एक यूज़र को सेंड करेंगे हमारे Backend के अंदर और चेक करेंगे कि क्या ये यूज़र हमारा हमारे कलेक्शन के अंदर स्टोर होता है या नहीं। और एक बार हम लोग टर्मिनल पर भी चेक करेंगे कि क्या कोई एरर तो नहीं। तो हमारे टर्मिनल पर यहाँ पर अभी के लिए कोई एरर नहीं, तो इसे यहाँ पर मैं करूँगा क्लोज। तो अब हम लोग जाएंगे हमारे Frontend पर। तो यहाँ पर हम लोग जाएंगे और क्लाइंट के अंदर जाएंगे, सोर्स के अंदर, और फिर कंपोनेंट्स के अंदर जाएंगे रजिस्टर डॉट जे एस के पेज पर। और यहाँ पर ये जो लिखा है ना सेट I M G file, ठीक उसके नीचे यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ ऐड यूज़र डेटा, और फिर यहाँ पर एक फंक्शन मैं क्रिएट करूँगा यूज़र को ऐड करने के लिए। तो यहाँ पर मैं लिखूँगा कॉन्स्ट ऐड यूज़र डेटा, और यहाँ पर होगा ये असिंक फंक्शन, और फिर यहाँ पर इसके अंदर होगा ये ई और ये फैट एरो फंक्शन। और यहाँ पर ये ई इसलिए लिखा तो इसे यहाँ से मैं करूँगा कॉपी, यहाँ पर करूँगा पेस्ट और लिखूँगा यहाँ पर ई डॉट प्रिवेंट डिफ़ॉल्ट। इससे क्या होगा कि जब भी हम लोग सबमिट करेंगे तो अगर हम लोगों ने यहाँ पर ई डॉट प्रिवेंट डिफ़ॉल्ट लिखा है तो हमारा पेज जो है वो लोड नहीं होगा। और इसे हम लोग यहाँ पर इसलिए लिखा कि इसका जो डिफ़ॉल्ट बिहेवियर जो होता है बटन का, कि सबमिट बटन पर हमारे पेज को रिफ्रेश करेगा, तो उससे हम लोग यहाँ से स्टॉप करवाएंगे प्रिवेंट डिफ़ॉल्ट की हेल्प से। तो यहाँ से इसे मैं कर लूँगा कॉपी और यहाँ पर हमारे इस बटन के क्लिक पर, तो यहाँ पर दूंगा ऑन क्लिक पर मैं उसे इस फंक्शन को कर दूंगा यहाँ पर मैं पेस्ट। तो यहाँ पर हम लोगों ने क्या किया, ये ऐड यूज़र फंक्शन को यहाँ पर क्रिएट किया बटन के क्लिक पर, और यहाँ पर E dot prevent default set किया। और फिर यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे वेयर, और फिर यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ फॉर्म डेटा, और यहाँ पर हम लोग लिखेंगे उसके सामने न्यू, और यहाँ पर होगा न्यू फॉर्म डेटा। और यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे, एक फॉर्म डेटा, और उसके अंदर हम लोग क्या करवाएंगे, की वैल्यू पेयर के अंदर हमारा जो डेटा है उसे स्टोर करवाएंगे। तो यहाँ पर मैं लिखूँगा फॉर्म डेटा डॉट अपेंड, हम लोग यहाँ पर उसे क्या करवाएंगे, अपेंड करवाएंगे हमारी वैल्यू को। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं लिख लेता हूँ ये फोटो, फिर उसके बाद यहाँ पर कॉमा करके हमारा जो इमेज जो पाथ जो था वो यहाँ पर इसके अंदर सेट हो रहा था इस फाइल के अंदर, जैसा कि हम लोगों ने यहाँ पर सेट किया था इस सेट IMG function के हेल्प से। तो यहाँ से इसे मैं कर लूँगा कॉपी और यहाँ पर इसे कर दूंगा मैं पेस्ट। तो ये होगी हमारी की फोटो और उसकी वैल्यू होगी यहाँ पर ये फाइल। और ठीक उसी तरह यहाँ पर मैं लिखूँगा फॉर्म डेटा डॉट अपेंड और यहाँ पर अब होगा हमारा एफ नेम। और एफ नेम के लिए हम लोगों ने यहाँ पर क्या किया था, ऊपर एक स्टेट लिया था और उसका नेम भी था यहाँ पर एफ नेम। तो यहाँ से इसे मैं कर लूँगा कॉपी और यहाँ पर उसकी वैल्यू को सेट कर दूंगा मैं पेस्ट। तो यहाँ पर हम लोगों ने क्या किया, एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लिया फॉर्म डेटा करके और उसके अंदर हम लोगों ने हमारी जो वैल्यू थी उसे सेट करवा दिया फॉर्म डेटा डॉट अपेंड करके। तो इस फॉर्म डेटा के अंदर हमारी ये फोटो और ये जो एफ नेम की जो वैल्यू जो होगी वो एकदम अच्छे से यहाँ पर आ जाएगी। और हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, Frontend से Backend को जब रिक्वेस्ट करेंगे तो हम लोग यहाँ पर यूज़ करते थे फैच मेथड, लेकिन यहाँ पर हम लोग हमारे इस प्रोजेक्ट के अंदर यूज़ करेंगे एक्सियोस का। तो हम लोगों को उस एक्सियोस को भी क्या करना पड़ेगा, इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं जाऊँगा और हमारे React ऐप को करूँगा क्लोज और यहाँ पर मैं उसे इंस्टॉल कर लूँगा एक्सियोस को। तो यहाँ पर मैं लिखूँगा npm i, यहाँ पर होगा ये एक्सियोस और इसे यहाँ पर मैं करूँगा इंस्टॉल। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि ये एक्सियोस यहाँ पर इंस्टॉल हो चुका है। तो यहाँ पर मैं हमारी ऐप को कर लूँगा फिर से रिस्टार्ट। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारी ऐप यहाँ पर एकदम अच्छे से स्टार्ट हो चुकी हैं। तो हम लोग अब जाएंगे यहाँ पर और हम लोगों को अब करना क्या है, तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे const response is equal to, यहाँ पर होगा ये अवेट, और टॉप पर हम लोगों को एक्सियोस को क्या करना पड़ेगा, इंपोर्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ इंपोर्ट एक्सियोस फ्रॉम, यहाँ पर होगा ये एक्सियोस से, तो इसे यहाँ पर हम लोगों ने इंपोर्ट कर लिया। तो अब इसे यहाँ से मैं करूँगा कॉपी और नीचे लिखूंगा const response is equal to await, फिर यहाँ पर होगा एक्सियोस डॉट, हम लोग यहाँ पर कौन सी रिक्वेस्ट करेंगे, पोस्ट रिक्वेस्ट। तो यहाँ पर होगा एक्सियोस डॉट पोस्ट और यहाँ पर हम लोग कौन सा पाथ देंगे, तो एक्चुअल में हम लोगों को यहाँ पर पाथ देना पड़ेगा हमारे Backend का। और Backend का पाथ हम लोग किस तरह से देंगे, तो यहाँ पर हम लोगों को लिखना पड़ेगा HTTP, फिर यहाँ पर होगा ये colon forward slash local host फिर यहाँ पर होगा ये कॉलन 8005, और फिर उसके बाद हम लोगों ने जो रजिस्टर की जो एपीआई क्रिएट करी थी ये वाला, तो इसे यहाँ से मैं करूँगा कॉपी और यहाँ पर इसे मैं करूँगा पेस्ट। तो हम लोगों को इस तरह से ये पाथ यहाँ पर देना होता है, लेकिन हम लोग इस तरह से नहीं देंगे। हम लोग यहाँ पर यूज़ करेंगे प्रॉक्सी का। प्रॉक्सी का हम लोग यूज़ यहाँ पर करेंगे, और वो इसलिए क्योंकि हम लोग क्या करेंगे, हर बार जब भी यहाँ पर हम लोग ये एक्सियोस की कॉल करेंगे तो इस तरह से इसे नहीं लिखेंगे। हम लोग चाहते हैं कि हम लोग सिर्फ इसे एक बार लिखते और ये पूरे प्रोजेक्ट में ये वर्क कर जाए। तो यहाँ से इसे करेंगे कट और जाएंगे हमारे पैकेज डॉट जेसन के पेज पर, हमारे Frontend के, और यहाँ पर नीचे डबल कोट्स के अंदर लिखेंगे हम लोग अंदर ये प्रॉक्सी, और फिर यहाँ पर इसे कर देंगे पेस्ट। और यहाँ पर हम लोगों ने कुछ नहीं किया, लिखा H T T P colon forward slash forward slash local host eight thousand five, और यहाँ पर अब हम लोग इसे कर देंगे क्लोज। और जिससे कि क्या होगा कि हम लोग जब भी एक्सियोस डॉट पोस्ट या फिर एक्सियोस डॉट गेट लिखेंगे तब हम लोगों को यहाँ पर पूरा जो यू आर एल जो है वो लिखना नहीं पड़ेगा, सिर्फ यहाँ पर हम लोगों ने रजिस्टर लिख लिया तब भी ये काम यहाँ पर चल जाएगा। तो यहाँ पर मैंने हमारी जो प्रॉक्सी थी उसे सेट करवा दिया और इसे यहाँ पर मैं करूँगा सेव। और एक्सियोस के अंदर हम लोगों को यहाँ पर तीन काम करने होंगे। सबसे पहला तो यहाँ पर हम लोगों को एक हमारा पाथ देना पड़ेगा जो हम लोगों ने सेट कर दिया। फिर दूसरा काम ये कि हमारा जो डेटा होगा जो हम लोग पास करवाना चाहते हैं वो ऐड करना पड़ेगा। तो यहाँ पर पाथ के बाद कॉमा करके यहाँ से इस फॉर्म डेटा को मैं करूँगा कॉपी और यहाँ पर इसे कर दूंगा मैं पेस्ट। और फिर यहाँ पर तीसरा काम जो है वो होगा हमारे हेडर्स को डिफाइन करने का, और हेडर्स को हम लोगों को डिफाइन करना ही पड़ेगा, तो उसे हम लोग यहाँ पर ऊपर अलग से डिफाइन कर लेंगे। यहाँ पर लिखेंगे कॉन्स्ट, यहाँ पर होगा ये कॉन्फ़िग इज इक्वल टू, यहाँ पर हम लोग लिखेंगे ये हेडर्स, और हेडर्स के अंदर हम लोग लिखेंगे ये कॉलन, और फिर उसको हम लोग देंगे कंटेंट टाइप। तो यहाँ पर ये कंटेंट टाइप होने वाला है। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था कि हम लोग क्या करेंगे, multi part form data send करेंगे Frontend से। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे ये मल्टी पार्ट, फिर इसके बाद होगा यहाँ पर ये forward slash form hyphen data. तो हम लोगों ने क्या किया, यहाँ पर हमारे हेडर्स के अंदर content type multi part form data set कर दिया। तो इस कॉन्फ़िग को यहाँ से मैं करूँगा कॉपी और यहाँ पर इस फॉर्म डेटा के बाजू में कर दूंगा पेस्ट। तो मैंने आप लोगों को जो तीन काम दिखाए वो था सबसे पहले पाथ सेट करना, फिर उसके बाद यहाँ पर ये फॉर्म डेटा, और फाइनली यहाँ पर हम लोगों ने हमारे हेडर्स को भी सेट कर दिया और उसे दे दिया content type multipart form data. तो यहाँ पर ये सब कुछ हम लोगों ने एकदम अच्छे से देख लिया। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, कंसोल डॉट लॉग यहाँ पर हम लोग सबसे पहले कंसोल करवाएंगे हमारे रिस्पॉन्स को और चेक करेंगे कि क्या हम लोगों को यहाँ पर ये कोई आउटपुट मिलता है या नहीं। और हम लोगों ने यहाँ पर प्रॉक्सी को सेट किया तो हम लोग क्या करेंगे, हमारे Frontend और Backend दोनों को एक बार रिस्टार्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर हम लोगों को कोई एरर नहीं शो करेगा। तो यहाँ से मैं फिर से हमारे Frontend को कर दूंगा रिस्टार्ट और हमारे Backend को पार्ट को भी यहाँ पर मैं फिर से कर दूंगा रिस्टार्ट। तो हमारी ऐप यहाँ पर फिर से रिस्टार्ट हो चुकी हैं। तो यहाँ से इसे मैं कर दूंगा क्लोज और अब हम लोग जाएंगे ऐड यूज़र वाले पेज पर और यहाँ पर मैं करूँगा इसे इंस्पेक्ट और यहाँ पर मैं इसे कर दूंगा कंसोल को ओपन और हमारे टर्मिनल पर चेक करूँगा तो Database के लिए भी कोई एरर नहीं है यहाँ पर। तो हम लोग अब काम करेंगे, सेंड करेंगे हमारा डेटा Frontend से Backend पर। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं देख लेता हूँ हर्ष, फिर उसके बाद यहाँ पर एक इमेज को मैं सेट करूँगा और यहाँ पर ये वाली इमेज को मैंने सेट किया और जैसे ही यहाँ पर इस सबमिट बटन के ऊपर मैं करूँगा क्लिक तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हम लोगों को एक एरर आ गया एक्सियोस का, request failed with status code 500। और एक बार हम लोग हमारे टर्मिनल पर भी चेक करेंगे कि हम लोगों को क्या एरर शो करेगा। तो यहाँ पर हम लोगों को ये एरर है कि M I M E type dot start with is not a function, तो उसे एक बार हम लोग चेक करेंगे। तो जाएंगे हम लोग राउटर डॉट जे एस के पेज पर और यहाँ पर तो यहाँ पर हम लोगों ने लिखा है M I M E type dot start with, तो I think यहाँ पर इस डब्ल्यू को यहाँ पर मैं कर दूंगा कैपिटल। और अब अगर यहाँ पर इसे मैं सेव करूँ तो यहाँ पर ये सर्वर फिर से स्टार्ट हो चुका है और Database भी कनेक्ट हो चुका है। और एक और बार हम लोग यहाँ पर चेक करेंगे तो यहाँ से इस पेज को करेंगे रिफ्रेश और फिर से यहाँ पर एक यूज़र को ऐड करेंगे और फिर से यहाँ पर इमेज को सिलेक्ट करेंगे यहाँ पर। और जैसे ही हम लोग इस सबमिट बटन के ऊपर करेंगे क्लिक तो आप लोग राइट साइड पर देख सकते हैं कि हम लोगों को यहाँ पर एक डेटा मिल चुका है। फिर स्टेटस यहाँ पर 201 यहाँ पर लिख चुका है स्टेटस क्रिएटेड। और जैसे ही हम लोग यहाँ पर इस डेटा के ऊपर करेंगे क्लिक और यहाँ पर जाएंगे इस डेटा के अंदर तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हम लोगों ने जो Backend से सेंड करवाया था सक्सेस पर कि स्टेटस 201 और फाइनल डेटा, तो वो एकदम एकदम अच्छे से यहाँ पर हम लोगों को मिल चुका है। और आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हम लोगों ने जो डेट को सेट करवाया था, सबसे पहले था ईयर, फिर उसके बाद था मंथ और फिर उसके बाद था हमारी डेट और फिर यहाँ पर ये एफ नेम और इमेज पाथ भी आप लोग चेक कर सकते हैं कि हम लोगों ने लिखा था इमेज, फिर उसके बाद दिया था डेट डॉट now और फिर उसके बाद था हमारी फाइल का ओरिजिनल नेम।
तो ये एकदम अच्छे से यहाँ पर ऐड हो चुका है और इसे हम लोग हमारे टर्मिनल पर एक बार चेक करेंगे। तो टर्मिनल पर तो कोई आउटपुट नहीं मिलेगा क्योंकि हम लोगों ने कंसोल नहीं करवाया था, लेकिन हम लोग यहाँ पर चेक कर सकते हैं कि हमारा ये जो अपलोड्स फोल्डर जो था उसके अंदर कोई यहाँ पर फाइल अपलोड हुई है या नहीं। तो जैसे ही इसके ऊपर मैं करूँगा क्लिक तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं तो यहाँ पर एक इमेज, यहाँ पर ये फाइल यहाँ पर क्रिएट हो चुकी है। अगर इस टर्मिनल को यहाँ पर मैं क्लोज करूँ तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि अपलोड्स फोल्डर के अंदर यहाँ पर एक इमेज फाइल यहाँ पर ऐड हो चुकी है और उसका जो पाथ जो है वो भी हम लोगों ने जो हम लोगों ने डिफाइन किया था इमेज और फिर उसके बाद न्यू डेट और फिर उसके बाद फाइल डॉट ओरिजिनल नेम, ठीक उसी तरह यहाँ पर ये पाथ्स एकदम अच्छे से सेट हो चुका है। और अब हम लोग हमारे Database के अंदर भी चेक कर लेंगे। तो जैसे ही यहाँ पर जाएंगे और यहाँ पर हम लोगों को जाना होगा हमारे इमेज वाले Database के अंदर, तो यहाँ पर इसके ऊपर मैं करूँगा क्लिक इमेज अपलोड और हम लोग यहाँ पर हमारे कलेक्शन को चेक करेंगे यूज़र्स के। तो जैसे ही हम लोग इस यूज़र्स के ऊपर क्लिक करेंगे तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हम लोगों ने जो यूज़र ऐड किया वो यूज़र यहाँ पर एफ नेम हर्ष और फिर इमेज पाथ और डेट एकदम अच्छे से यहाँ पर ऐड हो चुका है। और प्रॉब्लम कुछ नहीं था, बस वो M I M E type dot start with में डब्ल्यू जो लिखा था उसे कैपिटल करना था और कुछ नहीं था। तो यहाँ पर एकदम अच्छे से हम लोगों ने क्या किया, एक यूज़र को ऐड कर लिया है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो हम लोग अब क्या करेंगे, तो हम लोग अब एक काम करेंगे, एक और यूज़र को ऐड करवा कर यहाँ पर चेक करेंगे। तो इसे यहाँ पर मैं करूँगा रिफ्रेश और यहाँ पर इस बार मैं न्यू यूज़र ऐड करूँगा और यहाँ पर इमेज भी डिफरेंट सिलेक्ट करूँगा। तो यहाँ पर होगा ये दूसरा इमेज और जैसे यहाँ पर इसे मैं करूँगा सबमिट तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर फिर से ये स्टेटस कोड 201 यहाँ पर हम लोगों को मिल चुका है। और फिर से एक और बार अगर हम लोग यहाँ पर Database पर जाकर करेंगे रिफ्रेश तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हम लोगों को यहाँ पर ये आउटपुट मिल चुका है दूसरा भी। और यहाँ पर अगर हम लोग चेक करें तो उस यूज़र का नेम था ये मीत और उसका इमेज भी यहाँ पर सेट हो चुका है और डेट भी यहाँ पर एकदम अच्छे से हम लोगों को मिल गई। तो हम लोगों ने हमारे जो यूज़र को रजिस्ट्रेशन वाला जो काम जो था हमारे Frontend से Backend के अंदर और Database के अंदर, तो वो एकदम अच्छे से हम लोगों ने देख लिया, इमेज को अपलोड कर लिया हमारे अपलोड्स फोल्डर के अंदर और उस अपलोड फोल्डर का जो पाथ जो है वो हम लोगों ने यहाँ पर इस आईएमजी पाथ के अंदर एकदम अच्छे से सेट करवा दिया। तो हम लोगों को अब क्या करना है यहाँ पर, तो यहाँ से इसे मैं करूँगा क्लोज और जाऊँगा रजिस्टर डॉट जे एस के पेज पर और यहाँ पर ये जो हम लोगों को रिस्पॉन्स मिल रहा है तो इसे यहाँ से मैं हटाऊंगा और यहाँ पर मैं कंडीशन ऐड करवा दूंगा। तो यहाँ पर होगा इफ़, यहाँ पर रिस्पॉन्स के अंदर हम लोगों को मिलेगा एक डेटा, तो यहाँ पर होगा रिस्पॉन्स डॉट डेटा डॉट उसके अंदर था एक स्टेटस, Response dot data dot status अगर यहाँ पर 401 होगा, response dot data dot status अगर यहाँ पर ये 401 होगा और अगर यहाँ पर रिस्पॉन्स डॉट डेटा और उसके आगे होगा यहाँ पर ये not equal, it means कि यहाँ पर अगर हम लोगों को रिस्पॉन्स नहीं मिलेगा और अगर रिस्पॉन्स मिला और उसका का स्टेटस कोड यहाँ पर ये 401 होगा तो यहाँ पर हम लोग कंसोल डॉट लॉग करवाएंगे। कंसोल डॉट लॉग यहाँ पर होगा ये एरर और यहाँ पर हम लोगों ने उसे एरर सेट करवा दिया। और एल्स पार्ट पे हम लोग क्या करेंगे, तो हम लोग एल्स पार्ट में एक काम करेंगे। अगर यहाँ पर हमारा डेटा मिल जाता है, स्टेटस कोड 201 होता है, तो हम लोग उसे क्या करेंगे, हमारे होम पेज पर रीडायरेक्ट करवाएंगे। और होम पेज पर रीडायरेक्ट करवाने के लिए हम लोगों को यहाँ पर यूज़ करना पड़ेगा यूज़ नेविगेशन हुक का। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं लिखूँगा कॉन्स्ट हिस्ट्री और यहाँ पर मैं क्या कर लूँगा, यूज़ करूँगा यूज़ नेविगेट हुक का। तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ यूज़ नेविगेट और यूज़ नेविगेट को हम लोग क्या करेंगे, इंपोर्ट कर लेंगे हमारे React राउटर डोम से। तो इसे यहाँ से मैं करूँगा कॉपी और यहाँ पर मैं लिखूँगा इंपोर्ट यूज़ नेविगेट फ्रॉम, यहाँ पर होगा ये React राउटर डोम और यहाँ से इस हिस्ट्री को करेंगे कॉपी और यहाँ पर एल्स पार्ट के अंदर कर देंगे पेस्ट। और जैसे ही डेटा ऐड हो जाता है तो उसे हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर एक पाथ सेट करवाएंगे हमारे होम पेज का, तो वो क्या होगा, होम पेज पर रीडायरेक्ट हो जाएगा। तो इसे यहाँ पर मैं कर लेता हूँ सेव। तो यहाँ पर मैंने क्या किया, यहाँ पर जैसे ही रिस्पॉन्स के अंदर स्टेटस कोड 401 या फिर अगर हम लोगों को डेटा ना मिले तो कंसोल में एरर थ्रो करवाएंगे। और अगर कोई एरर ना हुई, it means कि डेटा सक्सेसफुली ऐड हो चुका होगा, तो हम लोग उससे हमारे होम पेज पर रीडायरेक्ट करवाएंगे। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, एक और यूज़र को ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हम लोगों को ये एरर आ गई, तो इसे करेंगे रिफ्रेश। तो यहाँ पर हम लोगों को फिर से ये बोल रहा है export use navigate was not found in React router DOM. Okay, तो हम लोगों ने यहाँ पर ये थोड़ी स्पेलिंग मिस्टेक कर दी, तो यहाँ से इसे कर लेंगे कॉपी और यहाँ पर इसे करेंगे पेस्ट और यहाँ पर भी इसे कर देंगे पेस्ट। और अब अगर इसे हम लोग सेव करें तो यहाँ से ये एरर तो जा चुकी है और एक और यूज़र को यहाँ पर हम लोग क्या कर लेंगे, ऐड करेंगे। तो यहाँ पर इस, इसके लिए भी एक इमेज को सेट करवा देंगे। तो ये वाला इमेज और इसे करेंगे यहाँ पर ओपन और जैसे ही हम लोग यहाँ पर इसे करेंगे सबमिट, तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने सबमिट किया और हम लोग हमारे होम पेज पर एकदम अच्छे से रीडायरेक्ट हो चुके हैं। और वो यहाँ पर इसलिए रीडायरेक्ट हुए क्योंकि यहाँ पर हम लोगों ने यूज़ नेविगेट हुक का यूज़ किया कि अगर यहाँ पर हमारे पास एल्स पार्ट के अंदर सक्सेस हो जाता है तो हम लोग उसे हिस्ट्री के अंदर क्या किया, होम पेज वाला पाथ सेट कर दिया और उसे रीडायरेक्ट कर दिया हमारे होम पेज के अंदर।
और अगर यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखाऊं तो यहाँ पर ये सर्वर के अंदर अपलोड्स के अंदर तीन इमेज यहाँ पर एकदम अच्छे से ऐड हो चुकी हैं और इन तीनों इमेज का पाथ जो है वो हमारे Database के अंदर भी एकदम अच्छे से यहाँ पर क्या हुआ है, स्टोर हो चुका है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो एक बार इसे हम लोग यहाँ पर करेंगे रिफ्रेश और अगर हम लोग यहाँ पर नीचे चेक करें तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि तीनों डेटा यहाँ पर एकदम अच्छे से आ चुका है। तो हम लोगों ने हमारा जो यूज़र रजिस्ट्रेशन का जो काम जो था वो एकदम अच्छे से देख लिया। और अब हम लोगों को क्या करना है कि हम लोग जैसे ही यूज़र को रजिस्टर करें तो हम लोग होम पेज पर तो रीडायरेक्ट हो चुके हैं, लेकिन यहाँ पर हम लोगों को पर्टिकुलर उसी यूज़र का डेटा चाहिए और उसी यूज़र की इमेज भी यहाँ पर हम लोगों को चाहिए। तो उसके लिए अब हम लोगों को एक और एपीआई क्रिएट करनी पड़ेगी यूज़र को गेट करने के लिए। तो उसे हम लोग क्रिएट कर लेते हैं। तो जाएंगे हम लोग हमारे राउटर डॉट जे एस के पेज पर और यहाँ पर ये जो रजिस्टर लिखा ठीक उसके नीचे यहाँ पर हम लोग लिखेंगे यूज़र डेटा गेट और यहाँ पर हम लोग यूज़र के डेटा को गेट करने के लिए एपीआई को क्या करेंगे, क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पर मैं लिखूंगा ये राउटर डॉट गेट और उसे हम लोग यहाँ पर पाथ देंगे। यहाँ पर होगा ये गेट डेटा और यहाँ पर होगा ये असिंक रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स और होगा यहाँ पर ये फैट एरो फंक्शन। तो ऊपर हम लोगों ने क्या किया था, राउटर डॉट पोस्ट जो थी हमारी पोस्ट एपीआई, और यहाँ पर हम लोगों को यूज़र का डेटा गेट करना है। तो यहाँ पर मैंने लिखा राउटर डॉट गेट और यहाँ पर मैंने पाथ सेट कर दिया गेट डेटा। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे ट्राई और कैच ब्लॉक के अंदर। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं लिखूंगा ट्राई ब्लॉक के अंदर const get user is equal to, यहाँ पर होगा ये अवेट, और हम लोगों को अब क्या करना होगा, यूज़र को फाइंड करना होगा कि हमारे कलेक्शन के अंदर कितने यूज़र हैं। तो उन सारे यूज़र को हम लोगों को यहाँ पर क्या करना है, गेट करना है। तो यहाँ पर हम लोगों ने जो यूज़र कलेक्शन का यूज़ किया था तो उसे यहाँ से करेंगे कॉपी और यहाँ पर लिखेंगे अवेट यूज़र्स डॉट, यहाँ पर होगी ये फाइंड मेथड और यहाँ पर उसके बाद होगा ये स्मॉल ब्रैकेट और यहाँ पर हम लोग क्या करवाएंगे, रिस्पॉन्स को सेंड करवाएंगे। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे रिस्पॉन्स डॉट स्टेटस और स्टेटस होगा यहाँ पर ये 201 डॉट जेसन और इसके अंदर होगा यहाँ पर फिर से एक और बार स्टेटस। तो यहाँ से इसे करूँगा कॉपी, यहाँ पर इसे कर दूंगा मैं पेस्ट और कॉमा के बाद यहाँ पर होगा ये गेट यूज़र। तो यहाँ पर हम लोगों ने क्या किया पता है, राउटर डॉट गेट लिखा, फिर यहाँ पर एक पाथ सेट किया और यहाँ पर डेटा गेट करने के लिए हम लोगों ने सिंपल यहाँ पर एक क्वेरी लिखी यूजर्स डॉट फाइंड, जिससे क्या होगा कि हमारे कलेक्शन के अंदर जितने भी डेटा होंगे वो सारे इस गेट यूज़र के अंदर ऐड हो जाएंगे और यहाँ से हम लोग उसे क्या करवाएंगे, रिस्पॉन्स हमारे Frontend पर सेंड करवा देंगे। तो यहीं से इसे कर लेंगे कॉपी और कैच ब्लॉक के अंदर करेंगे पेस्ट, लेकिन स्टेटस कोड कर देंगे 401 और यहाँ पर भी कर देंगे 401 और इस एरर को करेंगे कॉपी और यहाँ पर कर देंगे पेस्ट। तो यहाँ पर हम लोगों ने जो यूज़र को गेट करने के लिए जो एपीआई क्रिएट करनी होती है वो एकदम अच्छे से यहाँ पर क्रिएट कर लिया। कुछ नहीं था ये इस एपीआई के अंदर, सिर्फ यहाँ पर एक ही क्वेरी यहाँ पर हम लोगों को ऐड करना था और कुछ नहीं था। तो हम लोग अब जाएंगे हमारे होम डॉट जे एस के पेज पर यहाँ पर, और यहाँ पर भी हम लोग उस एक्सियोस को क्या करेंगे, इंपोर्ट कर लेंगे। तो यहाँ से इसे मैं कर लेता हूँ कॉपी और जाऊँगा यहाँ पर और यहाँ पर इसे कर दूंगा पेस्ट। और सबसे पहले यहाँ पर मैं दो स्टेट को डिफाइन कर लूँगा और यहाँ पर होगा कॉन्स्ट डेटा, यहाँ पर होगा ये सेट डेटा, और यहाँ पर ये मैंने यूज स्टेट का यूज़ क्यों किया वो भी आप लोगों को यहाँ पर ये पता चल जाएगा। और यूज स्टेट के अंदर यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, उसकी जो वैल्यू होगी वो यहाँ पर होगी ये एम्प्टी एरे, तो इसे यहाँ पर मैं कर देता हूँ सेव। फिर उसके बाद यहाँ पर हम लोग क्या करवाएंगे, जैसा हम लोगों ने रजिस्टर के पेज पर ये एक्सियोस को कॉल करवाया, ठीक उसी तरह हम लोग भी यहाँ पर क्या करवाएंगे, एक्सियोस को कॉल करवाएंगे। लेकिन हम लोग यहाँ पर एक्सियोस को कॉल करवाएंगे जब भी हमारा पेज लोड होगा उस टाइम पर। तो यहाँ पर मैं एक फंक्शन सबसे पहले क्रिएट करूँगा, गेट यूज़र डेटा, और ये फंक्शन होगा यहाँ पर ये असिंक, और फिर उसके बाद यहाँ पर हम लोग लिखेंगे const response is equal to, यहाँ पर भी होगा ये अवेट, यहाँ पर हम लोग लिखेंगे एक्सियोस डॉट गेट। और जैसा कि यहाँ पर मैंने आप लोगों को बताया था कि हम लोगों को यहाँ पर तीन काम करने होंगे, यूआरएल सेट करना होगा, फिर डेटा सेंड करना है और हेडर्स को सेट करना है। लेकिन वो हमारी पोस्ट रिक्वेस्ट थी और यहाँ पर हम लोग क्या कर रहे हैं, गेट रिक्वेस्ट को कॉल करेंगे। तो गेट रिक्वेस्ट को कॉल करने के लिए सिर्फ हम लोगों को यहाँ पर एक पाथ ही देना होगा। तो पाथ हम लोग देंगे यहाँ से इस राउटर के पेज से। तो इस गेट डेटा को करेंगे कॉपी और यहाँ पर कर देंगे पेस्ट। और फिर यहाँ पर हम लोगों को हेडर को भी सेट करना होगा, तो हेडर को हम लोग यहाँ पर सेट कर देंगे। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे हेडर्स और उसके अंदर होगा यहाँ पर हमारा कंटेंट टाइप, यहाँ पर लिखेंगे कंटेंट टाइप और कंटेंट टाइप होगा हमारा एप्लीकेशन फॉरवर्ड स्लैश, यहाँ पर होगा ये जेसन। तो इसे यहाँ पर मैं करूँगा सेव और इस रिस्पॉन्स को यहाँ से मैं करूँगा कॉपी और यहाँ पर नीचे मैं क्या करवा दूंगा, कंसोल डॉट लॉग करवाऊंगा यहाँ पर।
कंसोल डॉट लॉग और यहाँ पर इसे कर दूंगा मैं पेस्ट इस रिस्पॉन्स को, और यहाँ पर इस गेट यूज़र डेटा को करूँगा कॉपी, और यहाँ पर यूज़ इफेक्ट के अंदर यहाँ पर इस फंक्शन को क्या करवाएंगे, कॉल करवाएंगे। तो यहाँ पर होगा ये यूज़ इफेक्ट, और यूज़ इफेक्ट के अंदर यहाँ पर होगा ये फंक्शन, और आप लोगों को यूज़ इफेक्ट को इंपोर्ट कर लेना है React के अंदर से। तो यहाँ पर ये अपने आप ही यहाँ पर ही इंपोर्ट हो चुका है ऊपर। तो यहाँ पर अब हम लोग करेंगे क्या, तो यूज़ इफेक्ट के फंक्शन के बाहर यहाँ पर हम लोग करेंगे कॉमा, और अभी के लिए रखेंगे इसे एम्प्टी एरे, जिससे कि क्या होगा कि जब भी हमारा पेज लोड होगा उसी टाइम पर ये वाला फंक्शन कॉल होगा और हम लोगों को आउटपुट मिलेगा। तो एक बार हम लोग हमारे टर्मिनल को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर अभी तो कोई एरर नहीं है। तो एक बार हम लोग क्या करेंगे, जाएंगे हमारे Frontend के पार्ट पर और चेक करेंगे। तो यहाँ पर हम लोगों को एक एरर आ गई और यहाँ पर ये बोल रहा है अनएक्सपेक्टेड असाइनमेंट और फंक्शन कॉल। तो एक बार हम लोग चेक कर लेंगे लाइन नंबर 23। ओके, तो यहाँ पर हम लोगों ने फंक्शन को कॉल ही नहीं किया, तो यहाँ पर हमें देना होगा ये स्मॉल ब्रैकेट और इसे करूँगा मैं सेव। और अब अगर चेक करें तो हाँ, ये एकदम अच्छे से यहाँ पर आ चुका है। तो यहाँ पर मैं करूँगा इसे इंस्पेक्ट और कंसोल में अगर मैं चेक करूँ तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि मुझे एक ऑब्जेक्ट मिल चुका है और उस ऑब्जेक्ट के अंदर यहाँ पर डेटा के अंदर ये जो गेट यूज़र लिखा वहाँ पर हम लोगों को ये तीन आउटपुट मिल चुके हैं। और ये तीनों के तीनों जो हम लोगों ने ऐड किए थे अभी थोड़ी देर पहले वही डेटा है। यहाँ पर होगा ये हर्ष, मीत और किशन। It means कि हम लोगों ने यहाँ पर ये जो गेट यूज़र डेटा वाला जो फंक्शन जो कॉल किया वो एकदम अच्छे से यहाँ पर आ चुका है। तो फिर से एक और बार मैं एक्सप्लेन करता हूँ कि यहाँ पर क्या होगा। जब भी हम लोग हमारे होम पेज पर आएंगे तब यूज़ इफेक्ट के अंदर ये गेट यूज़र डेटा वाला फंक्शन कॉल होगा और उस फंक्शन के अंदर हम लोगों ने क्या किया है, एक्सियोस डॉट गेट और गेट डेटा वाली एपीआई को कॉल किया। तो ये एपीआई यहाँ पर आएगी और यहाँ पर यूज़र्स डॉट फाइंड हमारे कलेक्शन के अंदर जितने भी यूज़र्स होंगे उसको फाइंड करके इस गेट यूज़र डेटा के अंदर सेट कर देगा और फिर Frontend को हम लोगों को क्या होगा, आउटपुट मिल जाएगा। तो यहाँ पर हम लोगों को ये वाला होम पेज पर इस रिस्पॉन्स के अंदर हम लोगों को क्या हुआ, आउटपुट एकदम अच्छे से मिल चुका है। तो यहाँ से इसे हम लोग करेंगे रिमूव और रजिस्टर के पेज पर हम लोगों ने जो किया था वही काम यहाँ से कर लेंगे कॉपी और यहाँ पर करेंगे पेस्ट। तो यहाँ पर response dot data dot status four zero one वो सब कुछ सेट कर दिया। और यहाँ पर ये हिस्ट्री लिखा है तो हम लोगों को हिस्ट्री नहीं चाहिए, तो हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, तो यहाँ पर ये सेट डेटा को करेंगे कॉपी और जो भी डेटा हम लोगों को आउटपुट में मिलता है उसे हम लोग इस सेट डेटा के अंदर क्या करवाएंगे, सेट करवा देंगे। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे रिस्पॉन्स डॉट डेटा डॉट, फिर उसके बाद यहाँ पर था ये गेट यूज़र, तो यहाँ से इसे कर लेंगे कॉपी इस गेट यूज़र को और यहाँ पर करेंगे पेस्ट। तो जब भी यहाँ पर आउटपुट हम लोगों को मिलेगा तब क्या होगा, सेट डेटा के अंदर हम लोगों ने जो भी जो बैकएंड से सेंड करवाया वो इसके अंदर सेट हो जाएगा और इस डेटा के अंदर हम लोगों को आउटपुट एकदम अच्छे से मिल जाएगा। तो यहाँ पर ऊपर मैं इस डेटा को भी कंसोल करवा कर चेक कर लूँगा। कंसोल डॉट लॉग यहाँ पर होगा ये डेटा और इसे करूँगा मैं सेव और इस पेज को मैं करूँगा एक बार रिफ्रेश। तो आप लोग राइट साइड पर देख सकते हैं लाइन नंबर टेन पर हम लोगों को एक आउटपुट एकदम अच्छे से मिल चुका है। तो बस इसी आउटपुट का हम लोग यहाँ पर यूज़ करेंगे। तो इस डेटा को यहाँ से मैं करूँगा कॉपी और यहाँ पर नीचे ये जो लिखा है ना डिस्प्ले फ्लेक्स वाली लाइन, ठीक उसके नीचे यहाँ पर हम लोग जाएंगे और सबसे पहले तो यहाँ पर जो एक्स्ट्रा कार्ड हम लोगों ने क्रिएट किए थे उसे रिमूव करेंगे। तो यहाँ पर इसे मैं रिमूव करूँगा और फिर यहाँ पर भी इसे रिमूव कर दूँगा और एक बार चेक करूँगा। ओके, तो यहाँ पर सिर्फ एक ही कार्ड शो करेगा। तो यहाँ पर ऊपर जाऊँगा मैं और करूँगा यहाँ पर इसे एंटर और यहाँ पर हम लोग लिखेंगे अगर डेटा डॉट लेंथ, यहाँ पर अगर data dot length greater than यहाँ पर अगर ज़ीरो हुई, मतलब कि हमारा जो डेटा जो है उसकी लेंथ अगर यहाँ पर ज़ीरो से ज़्यादा है तो ही हम लोग क्या करवाएंगे, डेटा डॉट मैप करवाएंगे और मैप के अंदर होगा ये एलिमेंट, फिर उसके बाद होगा ये इंडेक्स नंबर और यहाँ पर इसे हम लोग क्या करवाएंगे, रिटर्न करवा देंगे यहाँ से रिटर्न। और फिर यहाँ पर इसके अंदर हम लोग क्या करवाएंगे, हमारे कार्ड को ऐड करवा देंगे। तो यहाँ से इसे मैं करूँगा कट और यहाँ पर इसे मैं कर दूंगा पेस्ट और ये जो कंडीशन जो थी वो यहाँ पर अभी ख़त्म हुई और उसको भी हम लोग क्या करेंगे, क्लोज करेंगे। तो ये वाला होगा हमारा ब्रैकेट, तो यहाँ पर देंगे उसे ये एम्प्टी, तो इसे यहाँ पर मैं कर लूँगा सेव। तो एक बार हम लोग चेक करेंगे तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हम लोगों को ये तीन आउटपुट मिल चुका है, जबकि यहाँ पर सिर्फ एक ही कार्ड हम लोगों को यहाँ पर दिख रहा है और यहाँ पर हम लोगों को ये तीन दिख रहा है। तो एक बार इस पेज को मैं करूँगा रिफ्रेश, तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हम लोगों को हमारा जो आउटपुट जो है वो एकदम अच्छे से मिल चुका है। तो यहाँ पर मैंने क्या किया पता है, जैसे ही इस डेटा के अंदर वैल्यू आ गई तो यहाँ पर मैंने एक कंडीशन सेट करवा दी। अगर डेटा की लेंथ, सबसे पहले क्या होगा कि एक एम्प्टी एरे होगा, अगर एम्प्टी एरे है it means कि हम लोगों को यहाँ पर क्या करना है, कुछ भी शो नहीं करवाना। तो हम लोगों ने यहाँ पर ये एम्प्टी स्ट्रिंग शो करवा दिया। अगर डेटा की लेंथ ज़ीरो से ज़्यादा, it means कि अगर कोई डेटा हुआ तो ही हम लोग यहाँ पर क्या करवाएंगे, मैप करवाएंगे। तो यहाँ पर हम लोगों ने मैप करवा दिया और तीन डेटा था इसलिए हम लोगों को यहाँ पर ये तीन बार कार्ड शो करेगा। तो यहाँ पर एक काम करेंगे, इस एलिमेंट को करेंगे कॉपी और यहाँ पर जो हमारा यूज़र नेम जो था ये हर्ष लिखा है उसको यहाँ से मैं रिमूव करूँगा और अब उसके अंदर यहाँ पर होगा ये एलिमेंट डॉट एफ नेम और करूँगा मैं सेव। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे यहाँ पर तीन डिफरेंट यूज़र नेम आ चुके हैं। सबसे पहले होगा ये हर्ष, फिर उसके बाद था मीत और फिर उसके बाद था किशन। तो ये तीनों नेम यहाँ पर एकदम अच्छे से आ चुके हैं। तो हम लोगों को उसी तरह यहाँ पर ये डेट और ये इमेज को भी सेट करना है। तो सबसे पहले सेट करेंगे हम लोग इमेज को। और यहाँ पर मैंने आप लोगों को बताया था इस ऐप डॉट जे एस के पेज पर कि जब भी हम लोग यहाँ पर इस अपलोड्स वाले रूट पर कॉल करेंगे तब क्या होगा कि डॉट फॉरवर्ड स्लैश के बाहर यहाँ पर ये जो अपलोड का जो फोल्डर है उसके अंदर जितने भी इमेज हैं उससे हम लोग क्या करवाएंगे, गेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर भी हम लोग वही काम करेंगे। तो यहाँ पर हम लोग जाएंगे और यहाँ पर ये जो सोर्स लिखा है man dot P N G इसे करेंगे रिमूव और यहाँ पर होगा ये करली ब्रेसेस और करली ब्रेसेस के अंदर लिखेंगे हम लोग बैक टिक और फिर यहाँ पर लिखेंगे फॉरवर्ड स्लैश और यहाँ पर होगा ये अपलोड्स जो कि हम लोगों ने ऐप डॉट जे एस के पेज पर क्या किया था, क्रिएट किया था। तो यहाँ पर लिखेंगे अपलोड्स फॉरवर्ड स्लैश, फिर यहाँ पर होगा ये करली ब्रेसेस और उसके आगे होगा ये डॉलर और अब इसके अंदर हम लोग लिखेंगे element dot I M G path और इसे यहाँ पर मैं करूँगा सेव। और अगर हम लोग चेक करें तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर जो यूज़र का जो इमेज जो है वो तीनों डिफरेंट यहाँ पर आ चुके हैं। और ये इसलिए हुआ क्योंकि यहाँ पर हम लोगों ने अपलोड्स वाला जो पाथ जो था वो हमारे Backend के अंदर ऐप डॉट जे एस के अंदर सेट किया था और अपलोड्स के अंदर हमारे जितने भी इमेज हैं वो हम लोग यहाँ पर क्या कर पा रहे हैं, एक्सेस कर पा रहे हैं। और यहाँ पर ये इमेज वाला काम एकदम अच्छे से हम लोगों ने देख लिया। यहाँ पर ये यूज़र का नेम और इमेज एकदम अच्छे से यहाँ पर आ चुके हैं। और बस हम लोगों को अब क्या करना है पता है, ये डेट को भी यहाँ पर हम लोगों को गेट करना है। तो डेट को हम लोगों ने मोमेंट्स की हेल्प से क्या किया था, Database के अंदर स्टोर किया था। तो गेट करने के लिए भी हम लोग यहाँ पर यूज़ करेंगे मोमेंट का। तो हम लोग हमारे अब Frontend के पार्ट को करेंगे क्लोज और Frontend के पार्ट पर भी हम लोग क्या करेंगे, इंस्टॉल कर लेंगे मोमेंट को। तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ N P M I moment और इसे क्या कर लूँगा मैं, इंस्टॉल कर लूँगा। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि मोमेंट इंस्टॉल हो चुका है। तो हम लोग फिर से रिस्टार्ट करेंगे हमारी ऐप को। तो हमारी ऐप यहाँ पर फिर से स्टार्ट हो चुके हैं। तो इस React ऐप को करेंगे क्लोज और अब क्या करेंगे, तो मोमेंट को हम लोगों ने इंस्टॉल तो कर लिया, तो यहाँ पर करेंगे इंपोर्ट। यहाँ पर होगा ये मोमेंट फ्रॉम, वो होगा हमारे मोमेंट के अंदर से। तो यहाँ से इस मोमेंट को मैं कर लेता हूँ कॉपी और यहाँ पर जो डेट एडेड लिखा है तो इसे यहाँ से करेंगे रिमूव और यहाँ पर लिखूँगा मोमेंट और फिर उसके अंदर यहाँ पर होगा ये एलिमेंट डॉट डेट और ये वाला काम हम लोगों को करना होगा करली ब्रेसेस के अंदर। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे मोमेंट, फिर उसके बाद होगा एलिमेंट डॉट डेट, और फिर यहाँ पर हम लोग एक फॉर्मेट देंगे और यहाँ पर ये फॉर्मेट होगा सिंपल, हम लोग यहाँ पर लिख लेंगे कैपिटल एल। तो ये वाला फॉर्मेट जो है आप लोग उसके डॉक्यूमेंटेशन पर जाकर रीड कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने डायरेक्टली उसे सेट कर दिया मोमेंट, फिर उसके बाद दे दिया एलिमेंट डॉट डेट और फॉर्मेट ये कैपिटल एल। तो जिससे कि क्या होगा कि हम लोगों को जो फॉर्मेट चाहिए था वही यहाँ पर हम लोगों को आउटपुट में शो करेगा। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो डेट एडेड जो है वो आज का डेट यहाँ पर एकदम अच्छे से आ चुका है। जो हम लोगों ने अभी जो यूज़र ऐड करे वही डेट यहाँ पर एकदम अच्छे से हम लोगों को क्या हुआ मिल चुका है। मतलब कि हम लोगों ने यहाँ पर यूज़र का नेम, फिर यूज़र का इमेज और डेट एडिट करने का जो काम जो है वो एकदम अच्छे से कंप्लीट कर लिया। और एक और बार यहाँ पर मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करता हूँ कि यहाँ पर मैंने क्या किया। राउटर के पेज पर गए और यूज़र को गेट करने के लिए एपीआई कॉल करी और जैसे ही यूज़र मिल जाएगा तो यहाँ से स्टेटस 201 के साथ क्या करवाएंगे, डेटा को Frontend में सेंड करवा देंगे। और फिर होम पेज पर भी हम लोगों ने यूज़ इफेक्ट के अंदर क्या किया, एक फंक्शन को कॉल करवाया और यहाँ पर हम लोगों को डेटा मिल गया। और जैसे ही डेटा मिल जाता है तो उसे एक स्टेट के अंदर स्टोर करवा देंगे और फिर उस स्टेट को यहाँ पर नीचे क्या करवाएंगे, कंडीशन ऐड करेंगे। अगर उसके अंदर डेटा ग्रेटर देन ज़ीरो होगा तो वही यहाँ पर मैप करवाएंगे, अदरवाइज यहाँ पर क्या करेंगे, एम्प्टी स्ट्रिंग रखेंगे। और फिर यहाँ पर ये डेट एडेड सेट कर दिया मोमेंट की हेल्प से और इमेज का पाथ भी सेट कर दिया ये अपलोड्स के अंदर से। तो यहाँ पर ये जो हमारा जो इमेज को ऐड करने वाला जो काम जो है वो एकदम अच्छे से देख लिया और हम लोगों ने हमारा प्रोजेक्ट ऑलमोस्ट कंप्लीट कर लिया है। बस एक ही काम बाकी है कि इस बटन के क्लिक पर यहाँ पर हम लोग कैसे यूज़र को डिलीट कर सकते हैं, तो बस यही काम बाकी है, तो वो भी हम लोग देख लेते हैं। बाकी यहाँ पर ये जो यूज़र को जो ऐड करने वाला काम और गेट करने वाला काम हम लोगों ने एकदम अच्छे से देख लिया। तो यहाँ पर मैं एक काम कर लेता हूँ, एक और यूज़र को ऐड करके आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर इसके ऊपर मैं करूँगा क्लिक, यहाँ पर लिखूँगा मैं टेस्ट और एक फ़ाइल सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पर होगा ये वाला इमेज। और जैसे ही यहाँ पर इस सबमिट बटन के ऊपर मैं करूँगा क्लिक तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हम लोग हमारे होम पेज पर रीडायरेक्ट हो चुके हैं और यहाँ पर एक यूज़र भी एकदम अच्छे से ऐड हो चुका है। तो यहाँ पर ये काम हम लोगों ने एकदम अच्छे से देख लिया। और अब हम लोग जाएंगे फिर से हमारे राउटर डॉट जे एस के पेज पर और राउटर डॉट जे एस के पेज पर यहाँ पर नीचे मैं लिख लेता हूँ, यहाँ पर होगा ये डिलीट यूज़र डेटा। और अब हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, यूज़र को डिलीट करेंगे और यहाँ पर हम लोग लिखेंगे, तो यहाँ पर सबसे पहले होगा ये राउटर डॉट, यहाँ पर होगा ये डिलीट। और अब तक हम लोगों ने क्या किया, राउटर डॉट पोस्ट देख लिया, राउटर डॉट गेट देख लिया और अब यहाँ पर बात करेंगे राउटर डॉट डिलीट की। तो यहाँ पर उसका पाथ होगा ये फॉरवर्ड स्लैश, फिर उसके बाद होगा यहाँ पर ये कॉलन आईडी और यहाँ पर ये आईडी क्यों लिया वो भी आपको यहाँ पर ये पता चल जाएगा। तो यहाँ पर होगा ये असिंक रिक्वेस्ट और रिस्पॉन्स, और यहाँ पर भी होगा ये फैट एरो। तो यहाँ पर ये मैंने आईडी इसलिए लिखा कि जब भी कोई यूज़र फॉरवर्ड स्लैश के बाद अगर यहाँ पर कोई आईडी हम लोगों को मिलती है तो उसी आईडी की हेल्प से हम लोग क्या करवाएंगे, यूज़र को डिलीट करवाएंगे। और ये आईडी हम लोगों को कहाँ से मिलेगी, तो आईडी हम लोग जब डिलीट करेंगे तब उस टाइम पे हम लोग क्या करवाएंगे, सेट करवाएंगे उस एपीआई के अंदर। तो वो सब कुछ कैसे करेंगे Frontend से वो तो आपको पता चल जाएगा, लेकिन अभी Backend से हम लोग कैसे डिलीट करेंगे वो यहाँ पर देख लेते हैं। तो यहाँ पर भी होगा ये ट्राई और कैच ब्लॉक, जिसमें ट्राई ब्लॉक के अंदर मैं सबसे पहले लिखूंगा कॉन्स्ट, यहाँ पर होगा ये कर्ली ब्रेसेस के अंदर आईडी is equal to, यहाँ पर होगा रिक्वेस्ट डॉट। अब तक क्या था कि डेटा हम लोगों को मिल रहा था बॉडी के अंदर, लेकिन यहाँ पर आईडी हम लोगों को मिलेगी परम्स के अंदर से। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे रिक्वेस्ट डॉट परम्स, और अगर आप लोग इस तरह से नहीं लिखना चाहते तो आप लोग यहाँ पर आईडी लिखकर request dot params dot ID भी लिख सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैंने ऑब्जेक्ट डिस्ट्रक्चरिंग करके इस तरह से इसे लिख लिया। और फिर यहाँ पर नीचे हम लोग लिखेंगे कॉन्स्ट, यहाँ पर होगा ये D L T user, it means के डिलीट यूज़र, यहाँ पर होगा ये डिलीट यूज़र, यहाँ पर होगा ये अवेट, और यहाँ पर भी हम लोग लिखेंगे यूज़र्स डॉट। अब हम लोगों को क्या करना है, यूज़र को डिलीट करना है, लेकिन किस तरह से, तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे फाइंड बाय आईडी, मतलब कि हम लोग सबसे पहले तो यूज़र को फाइंड करेंगे उसके आईडी के हेल्प से, एंड यहाँ पर होगा find by ID and delete, मतलब कि हम लोग यूज़र को सबसे पहले फाइंड करेंगे उसकी आईडी के हेल्प से, अगर आईडी मैच होगी तो उससे क्या करवाएंगे, डिलीट करेंगे। तो यहाँ पर होगा ये करली ब्रेसेस, और यहाँ पर मैं लिखूंगा अंडरस्कोर आईडी, क्योंकि हमारे Database के अंदर जो भी आईडी यहाँ पर सेट होती है वो होती है अंडरस्कोर की। अगर आप लोगों को नहीं पता तो यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर ये अंडरस्कोर आईडी लिखा, मैं इसकी बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पर मैंने लिखा अंडरस्कोर आईडी और उसके सामने होगी ये वाली आईडी जो यूज़र सेंड करेगा हम लोगों को Frontend से। तो यहाँ पर ये जो येलो में जो लिखा है वो होगा यूज़र की आईडी, और अंडरस्कोर आईडी जो है वो होगी हमारे Database के आईडी। तो यहाँ पर हम लोगों ने क्या किया, आईडी को गेट किया और फिर यहाँ पर क्वेरी लिखी users dot find by ID and delete. तो इससे क्या होगा कि आईडी के हेल्प से यूज़र डिलीट हो जाएगा। तो यहाँ पर भी हम लोग क्या करेंगे, ऊपर से ही कर लेंगे कॉपी और यहाँ पर इसके अंदर कर देंगे पेस्ट, और स्टेटस कोड यहाँ पर 201, यहाँ पर इसे करेंगे कॉपी और यहाँ पर इसे कर देंगे पेस्ट। तो जैसे ही यूज़र डिलीट हो जाएगा तो यहाँ पर हम लोगों को एक रिस्पॉन्स मिल जाएगा एकदम अच्छे से 201, और ऊपर से ही यहाँ से कर लेंगे कॉपी और यहाँ पर कैच ब्लॉक के अंदर एरर को यहाँ पर कर देंगे पेस्ट।
तो यहाँ पर मैं एक्सप्लेन करता हूँ कि यहाँ पर मैंने क्या किया। हम लोगों ने यहाँ पर एक डिलीट एपीआई को कॉल किया जिसका पाथ था यहाँ पर ये फॉरवर्ड स्लैश के बाद कॉलन आईडी, और कॉलन आईडी में क्या होगा, जो यूज़र हम लोगों को Frontend से सेंड करेगा, तो यहाँ पर हम लोगों ने उसे गेट कर लिया रिक्वेस्ट डॉट पैराम्स की हेल्प से। और फिर उसके बाद यहाँ पर हम लोगों ने एक क्वेरी ऐड कर दी users dot find by ID and delete, मतलब कि आईडी को फाइंड करो और उसके हेल्प से जो डेटा मिलता है उसे क्या करो, डिलीट करो। और यहाँ पर हम लोगों ने स्टेटस वगैरह सेंड कर दिया हमारे Frontend को। तो हम लोग अब जाएंगे हमारे होम पेज पर और यहाँ पर ये जो गेट यूज़र डेटा वाला फंक्शन जो लिखा था, ठीक उसके नीचे यहाँ पर हम लोग क्रिएट करेंगे एक और फंक्शन। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे कॉन्स्ट डिलीट यूज़र और ये भी होगा यहाँ पर ये असिंक फंक्शन। और फिर उसके अंदर यहाँ पर हम लोग एक आर्ग्यूमेंट देंगे उसे एक आईडी, और फिर यहाँ पर होगा ये फैट एरो फंक्शन। तो हम लोगों ने ऊपर जो काम किया वही काम नीचे करेंगे। तो यहीं से पूरा का पूरा कर लेंगे कॉपी, यहाँ पर करेंगे पेस्ट, लेकिन यहाँ पर गेट की जगह पर होगा यहाँ पर ये डिलीट, और यहाँ पर ये जो गेट डेटा पाथ दिया है तो इस पाथ को यहाँ से कर देंगे रिमूव, और यहाँ पर सबसे पहले देंगे बैकटिक, फिर यहाँ पर देंगे एक फॉरवर्ड स्लैश, फिर यहाँ पर होगा ये कर्ली ब्रेसेस के बाहर ये डॉलर और इसके अंदर होगा आईडी। और यहाँ पर ये जो आईडी होगी वो यहाँ पर हम लोगों ने फंक्शन को यहाँ पर जो क्रिएट किया असिंक, तो उसके बाजू में जो दिया वो वाली आईडी यहाँ पर हम लोग सेट करेंगे। फिर हेडर्स को सेट कर दिया और इफ़ के अंदर भी यहाँ पर हम लोगों ने ये एरर वगैरह सब कुछ सेट कर दिया। एंड फाइनली एल्स ब्लॉक के अंदर यहाँ पर सेट डेटा नहीं करना, तो इसे यहाँ से हम लोग हटाएंगे और यहाँ पर अभी के लिए सिर्फ लिख लेंगे कंसोल डॉट लॉग, यहाँ पर होगा यूज़र डिलीट, और इस फंक्शन को यहाँ से करेंगे कॉपी इस डिलीट यूज़र को, और इसे हम लोग करेंगे कब कॉल, तो यहाँ पर नीचे जाएंगे और यहाँ पर ये जो बटन है हमारा डिलीट वाला उसके क्लिक पर, तो यहाँ पर मैं लिखूँगा ऑन क्लिक, ऑन क्लिक पर यहाँ पर होगा ये फैट एरो फंक्शन, यहाँ पर इसे कर दूंगा मैं पेस्ट, और फिर यहाँ पर स्मॉल ब्रैकेट के अंदर हम लोगों को देना होगा ये element dot underscore ID particular उसी यूज़र का जिससे हम लोग क्या करवाना चाहते हैं, डिलीट करवाना चाहते हैं। तो यहाँ पर मैंने दे दिया डिलीट यूज़र के अंदर ये एलिमेंट डॉट अंडरस्कोर आईडी, और जैसे ही यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे डिलीट बटन के ऊपर क्लिक करेंगे तब क्या होगा, यहाँ से ये आईडी यहाँ पर इस फंक्शन के अंदर जाएगी और फिर यहाँ पर इस आर्ग्यूमेंट के अंदर से यहाँ पर ये डिलीट वाली एपीआई कॉल होगी और हमारा जो यूज़र जो है वो डिलीट हो जाएगा। तो एक बार हम लोग टर्मिनल भी चेक कर लेंगे, तो टर्मिनल पर भी कोई एरर नहीं, ओके। और यहाँ से इस डिलीट यूज़र फंक्शन को यहाँ पर मैं करूँगा कॉपी और यहाँ पर यूज इफेक्ट के अंदर ये जो एरे है उसके अंदर कर दूंगा पेस्ट।
और यहाँ पर मैंने उसके अंदर क्यों ऐड कर दिया इस फंक्शन को, तो वो इसलिए क्योंकि जब भी हम लोग डिलीट करेंगे यूज़र को तब क्या होगा कि हमारे पास चार डेटा है तो एक डेटा कम हो जाएगा, it means कि थ्री होगा। लेकिन हम लोगों ने यहाँ पर क्या किया, सिर्फ एरे रखा, तब होगा ये कि हमारा जो गेट यूज़र वाला जो फंक्शन जो है सिर्फ एक ही बार कॉल होगा। मतलब कि अगर यूज़र डिलीट हो जाएगा तो चार की जगह तीन डेटा हमारे पास रहने चाहिए, लेकिन Frontend पर हम लोगों को फिर भी चार डेटा ही शो करेगा। तो इसलिए यहाँ पर मैंने डिलीट यूज़र लिख लिया। इसका मतलब ये है कि जब भी डिलीट यूज़र वाला फंक्शन कॉल हो तो उस टाइम पे फिर से गेट यूज़र डेटा फंक्शन ये क्या होना चाहिए, कॉल होना चाहिए। तो यहाँ पर हम लोग जाएंगे और इसे करेंगे रिफ्रेश और यहाँ पर इंस्पेक्ट कर लेंगे और यहाँ पर कंसोल को भी करेंगे क्लियर। तो यहाँ पर ये जो सबसे पहला वाला जो यूज़र जो है उसे यहाँ पर मैं क्या करूँगा, डिलीट करूँगा। तो जैसे ही यहाँ पर इस बटन के ऊपर मैं करूँगा क्लिक तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि राइट साइड पर हम लोगों को एक मैसेज आ चुका है यूज़र डिलीट, और जो यूज़र जो यहाँ पर मैंने क्लिक किया वो यहाँ से रिमूव भी हो चुका है। अगर यहाँ पर इसे मैं कर देता हूँ फुल स्क्रीन तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि फर्स्ट जो यूज़र जो हम लोगों ने क्या किया, क्लिक किया, वो यहाँ से रिमूव हो चुका है और हम लोगों को कंसोल में आउटपुट भी आ चुका है यूज़र डिलीट। तो यहाँ पर एक काम करते हैं, एक और यूज़र को डिलीट करते हैं, लेकिन उससे पहले एक काम करेंगे, यहाँ पर जाएंगे React Bootstrap पर और यहाँ पर जाएंगे हम लोग अलर्ट्स के अंदर। तो बूटस्ट्रैप के जो अलर्ट्स हैं यहाँ पर, और इसमें से होगा हमारा क्लोजिंग वाला अलर्ट। तो यहाँ पर ये जो अलर्ट लिखा है उसे यहाँ से कर लेंगे कॉपी, यहाँ से इसे करेंगे कॉपी और यहाँ पर कर देंगे पेस्ट, और फिर यहाँ से इस शो और सेट शो को भी करेंगे कॉपी, यहाँ पर इसके नीचे कर देंगे हम लोग पेस्ट, और फिर यहाँ पर ये अलर्ट लिखा है उसे ही कर लेंगे पूरा का पूरा कॉपी। और फिर यहाँ पर ये जो हमारा लिखा है ना mern image upload, ठीक उसके पहले यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, उसे पेस्ट करवा देंगे। तो यहाँ पर मैं लिखूँगा, यहाँ पर अगर ये शो की वैल्यू ट्रू हुई तो ही हम लोग अलर्ट को शो करवाएंगे, अदरवाइज यहाँ पर होगा ये एम्प्टी स्ट्रिंग। तो इस पी को यहाँ से रिमूव करेंगे और फिर यहाँ पर भी ये जो अलर्ट हेडिंग ये सब कुछ लिखा है उसे यहाँ से रिमूव करेंगे और यहाँ पर हम लोग लिख लेंगे यूज़र डिलीट, और इस अलर्ट को हम लोग क्या करेंगे, ठीक कर लेते हैं यहाँ पर। तो यहाँ से एक्स्ट्रा स्पेसिंग को करेंगे रिमूव और एक बार हम लोग चेक करेंगे। तो अगर हम लोग यहाँ पर जाएं तो यहाँ पर ये अभी से ही ये मैसेज शो करेगा यूज़र डिलीट। तो इसे एक बार रिफ्रेश करेंगे तब भी हम लोगों को ये मैसेज शो करेगा। तो वो इसलिए क्योंकि यहाँ पर अभी उसकी वैल्यू ट्रू है, तो इसे यहाँ पर मैं कर देता हूँ ये फॉल्स। तो अब वो यहाँ से जाना चाहिए। तो ओके, यहाँ पर ये गड़बड़ हो गई।
यहाँ पर होगा ये फॉल्स। तो यहाँ से वो अलर्ट जो है वो जा चुका है। तो वो अलर्ट हम लोगों को कब कॉल करना है, तो यहाँ से इस सेट शो को मैं करूँगा कॉपी, और जब भी यहाँ पर यूज़र डिलीट हो जाए तो उस टाइम पे यहाँ पर हम लोग उसकी वैल्यू को क्या करवाएंगे, ट्रू करवाएंगे। तो यहाँ पर उसकी वैल्यू को मैंने करवा दिया ट्रू। तो यहाँ पर एक बार हम लोग उसे चेक करेंगे। तो यहाँ पर ये जो सेंटर वाला जो यूज़र जो है उसे यहाँ पर हम लोग डिलीट करेंगे, और जैसे ही इस बटन के ऊपर करूँगा मैं क्लिक, तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि यूज़र डिलीट हो चुका है और हम लोगों को एक मैसेज भी आ चुका है यहाँ पर यूज़र डिलीट करके। तो यहाँ पर इसे मैं कर दूंगा क्लोज़। तो फाइनली हम लोगों ने हमारा जो प्रोजेक्ट जो है वो एकदम अच्छे से यहाँ पर क्या कर लिया, कंप्लीट कर लिया है। और हम लोगों ने सब कुछ एकदम अच्छे से देख लिया कि कैसे यूज़र को हम लोग यहाँ से ऐड कर सकते हैं और फिर ऐड करने के बाद हम लोग कैसे यूज़र को गेट कर सकते हैं, ये सब कुछ हम लोगों ने एकदम अच्छे से यहाँ पर क्या कर लिया, देख लिया है। और यहाँ पर इस नए बार के ऊपर मैं जैसे ही क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पर क्या हो रहा है पता है, हम लोग हमारे होम पेज पर रीडायरेक्ट नहीं हुए। तो एक काम करेंगे, जाएंगे हेडर डॉट जे एस के पेज पर और यहाँ पर क्या करेंगे, ये जो नेव बार डॉट ब्रांड लिखा है यहाँ पर नेव लिंक को इंपोर्ट कर लेंगे। तो नेव लिंक को इंपोर्ट कर लेंगे, यहाँ से इसे करेंगे कॉपी और जाएंगे यहाँ पर इसे कर देंगे पेस्ट, और इस नेव लिंक को यहाँ पर मैं करूँगा कॉपी, यहाँ पर इसकी जगह पर कर दूंगा मैं पेस्ट, और यहाँ पर भी कर दूंगा मैं पेस्ट, और नीचे रजिस्टर लिखा है वहाँ पर भी हम लोग इसे कर देंगे पेस्ट, और यहाँ पर भी इसे कर दूंगा मैं पेस्ट। और फिर यहाँ पर ये जो एच रेफ लिखा है तो एच रेफ की जगह पर यहाँ पर हम लोग कर देंगे ये टू, और फिर यहाँ पर भी हम लोग कर देंगे इसे टू, और इसका जो पाथ होगा वो था यहाँ पर ये रजिस्टर, और फिर यहाँ पर होम की जगह पर हम लोगों को सिर्फ करना होगा यहाँ पर ये फॉरवर्ड स्लैश, और एक बार हम लोग उसे चेक करेंगे। तो यहाँ पर हम लोगों ने उसे सेव कर दिया, तो ये इस तरह से हम लोगों को शो करेगा। तो दोनों को एक साथ हम लोग क्या करेंगे, क्लास नेम देंगे यहाँ पर। तो यहाँ पर मैं दूंगा इन दोनों को क्लास नेम, और क्लास नेम होगा सबसे पहले तो यहाँ पर ये टेक्स्ट डेकोरेशन, सबसे पहले होगा टेक्स्ट डेकोरेशन नन, और इन दोनों को देंगे टेक्स्ट, यहाँ पर होगा टेक्स्ट लाइट, और यहाँ पर इसे करेंगे सेव। तो हाँ, ये एकदम अच्छे से यहाँ पर आ चुका है, लेकिन यहाँ पर एकदम चिपका हुआ है। तो यहाँ पर देंगे एम एक्स, यहाँ पर देंगे टू। तो हाँ, ये एकदम अच्छे से यहाँ पर आ चुका है। और अब अगर हम लोग नए बार के ऊपर करेंगे क्लिक, तो हम लोग हमारे होम पेज पर रीडायरेक्ट हो चुके हैं, और रजिस्टर के ऊपर क्लिक करने पर हम लोग हमारे रजिस्टर के पेज पर भी यहाँ पर एकदम अच्छे से क्या हुआ, आ चुके हैं।
तो फाइनली हम लोगों ने हमारा जो प्रोजेक्ट जो है वो कंप्लीट कर लिया, यूज़र को डिलीट भी कर लिया और यहाँ पर ऊपर अलर्ट को भी शो करवा दिया है हम लोगों ने। और हम लोगों को यहाँ पर अभी भी एक और काम करना बाकी है और वो काम ये था कि हम लोगों ने जब वीडियो स्टार्ट किया तब हम लोगों ने Backend के पार्ट के अंदर एक पैकेज को भी इंस्टॉल किया था डॉट ई एन वी करके। तो यहाँ पर सर्वर के अंदर मैं एक फ़ाइल क्रिएट कर लूँगा और उस फाइल का नेम होगा यहाँ पर ये डॉट ई एन वी और उसके अंदर यहाँ पर मैं लिख लूँगा ये Database और यहाँ पर हो गया Database. और उसके सामने यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, हमारा जो Database का जो हम लोगों ने कनेक्ट किया था उसे ऐड कर देंगे उस स्ट्रिंग को। तो यहाँ से इसे मैं कर लेता हूँ कट, यहाँ से इसे मैं कर दूँगा कट और उस डॉट ई एन वी फाइल के अंदर यहाँ पर इसे मैं कर दूँगा पेस्ट। और फिर यहाँ पर हम लोग करेंगे क्या हमारे कनेक्शन वाले पेज पर, तो यहाँ पर जाएंगे और यहाँ पर जाने से पहले हम लोग जाएंगे ऐप डॉट जे एस के पेज पर और सबसे ऊपर जाएंगे टॉप पर, एक्सप्रेस से भी ऊपर, और यहाँ पर हम लोग लिखेंगे रिक्वायर, यहाँ पर हम लोग लिखेंगे रिक्वायर और फिर उसके अंदर होगा यहाँ पर ये dot E N V, dot E N V dot यहाँ पर होगा ये कन्फिग और इसे यहाँ पर मैं कर दूंगा सेव। और हम लोगों ने यहाँ पर क्या किया, एक ई एन वी फाइल क्रिएट करी और उसके अंदर हम लोगों ने हमारे Database की जो स्ट्रिंग जो थी उसे ऐड कर दिया। और फिर जाएंगे कनेक्शन वाले पेज पर हम लोग और यहाँ पर हम लोग लिखेंगे डीबी के सामने लिखेंगे प्रोसेस डॉट ई एन वी डॉट जो हम लोगों ने लिखा था ई एन वी के अंदर Database उसे कर लेंगे कॉपी यहाँ से और फिर यहाँ पर करेंगे हमारे उस कनेक्शन वाले पेज पर, यहाँ पर इसे कर देंगे पेस्ट और इसे एक बार सेव करेंगे और हमारे टर्मिनल पर चेक करेंगे तो यहाँ पर लिखा आ चुका है सर्वर स्टार्ट और Database कनेक्टेड भी यहाँ पर एकदम अच्छे से लिखा आ चुका है। तो फाइनली हम लोगों ने यहाँ पर एकदम अच्छे से सब कुछ देख लिया कि कैसे Database क्रिएट करते हैं, फिर यूज़र स्कीमा कैसे क्रिएट करना है, कैसे Frontend और Backend को कनेक्ट करना है। तो सब कुछ हम लोगों ने एक एक चीज़ यहाँ पर एकदम अच्छे से देख ली। और जो मेन काम जो था हमारा इमेज अपलोड वाला कि कैसे यूज़र का इमेज हम लोग अपलोड कर सकते हैं यूजिंग multer, तो ये सब कुछ हम लोगों ने एकदम अच्छे से यहाँ पर देख लिया। तो अगर आप लोगों को आज का हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much guys for watching this video.